एक साधू की तरह सोचो जय शेटी की किताब परिचे यदि आप एक नया विचार चाहते हैं तो एक पुरानी किताब पढ़ें इवान पावलोव दूसरों के बीच कोश्रे दिया जाता है जब मैं 18 वर्ष का था कॉलेज के अपने पहले वर्ष में लंदन के कैस बिजनेस स्कूल में मेरे एक मित्र ने मुझे एक भिक्षू को भाशन देते हुए सुनने के लिए उसके साथ जाने के लिए कहा मैंने विरोध किया मैं किसी साथू को सुनने क्यों जाना चाहूंगा मैं अक्सर मुखे कारेकारी अधिकारियों मशहूर हस्तियों और अन्य सफल लोगों को परिसर में व्याख्यान देखने जाता था लेकिन मुझे एक साथू में कोई दिलचस्पी नहीं थी मैंने उन वक्ताओं को सुनना पसंद किया जिन्होंने वास्तव में जीवन में चीजे हासिल की थी मेरा दोस्त कायम रहा और अन्त में मैंने कहा जब तक हम बाद में एक बार में जाते हैं मैं अंदर हूँ प्यार में पढ़ना एक अभिवेक्ती है जिसका उप्योग लगभग विशेश रूप से रोमांटिक रिष्टों का वर्णन करने के लिए किया जाता है लेकिन उस रात जब मैंने सादू को अपने अनुभव के बारे में बात करते सुना तो मुझे प्यार हो गया मंच पर एक तीस भारती अव्यक्ती की आकरिती थी उसका सिर मुंडा हुआ था और उसने भगवा वस्त्र पहना था वह बुद्धिमान, वाकपटु और करिश्माई था उन्होंने निस्वार्थ बलिदान के सिध्धान्त के बारे में बात की जब उन्होंने कहा कि हमें ऐसे पेड लगाने चाहिए जिनकी छाया में हमने बैठने की योजना नहीं बनाई है तो मुझे अपने शरीर में एक अप्रिचित रोमाँच का अनुभव हुआ मैं विशेश रूप से प्रभावित हुआ जब मुझे पता चला कि वह IIT बॉम्बे में एक छात्र रहा है जो भारत का MIT है और MIT की तरह इसमें प्रवेश करना लगभग असंभव है उन्होंने उस अवसर को एक भिक्षु बनने के लिए व्यापार किया जो कि मेरे दोस्तों और मैं पीछा कर रहे थे या तो वह पागल था या वह किसी चीज पर था मेरा पूरा जीवन मैं ऐसे लोगों पर मोहित रहा हूँ जो कुछ भी नहीं से कुछ कठिन सेधन की कहानियों में चले गए है अब पहली बार मैं किसी ऐसे व्यक्ती की उपस्थिती में था जिसने जानबूज कर इसके विपरीत किया था उसने वह जीवन छोड़ दिया जो दुनिया ने मुझसे कहा था कि हम सभी को चाहिए लेकिन असफल होने के बजाए वह हरशित, आत्म विश्वासी और शांती से दिखाई दिया वास्तव में वह किसी से भी ज़्यादा खुश लग रहा था मैं कभी मिला था 18 साल की उम्र में मैंने बहुत से ऐसे लोगों से मुलाकात की थी जो अमीर थे मैंने बहुत से लोगों की बात सुनी जो प्रसिद्ध, मजबूत, अच्छे दिखने वाले, या तीनों थे लेकिन मुझे नहीं लगता की मैं किसी ऐसे व्यक्ती से मिला हूँ जो वास्तव में खुश था बाद में, मैंने उसे यह बताने के लिए भीड के माध्यम से अपना रास्ता आगे बढ़ाया की वह कितना अद्भूत था और उसने मुझे कितना प्रेरित किया मैं आपके साथ अधिक समय कैसे बिता सकता हूँ मैंने खुद से पूचते हुए सुना मुझे उन लोगों के आसपास रहने की ललक महसूस हुई जिनके पास वे मूले थे जो मैं चाहता था न की वे चीजें जो मैं चाहता था भिक्षु ने मुझे बताया कि वह पूरे सप्ताह यूके में यात्रा कर रहे थे और बोल रहे थे और उनके बाकी कारे क्रमों में आने के लिए मेरा स्वागत है और इसलिए मैंने किया गोरंग दास नाम के साधू के बारे में मेरी पहली धारना यह थी कि वह कुछ सही कर रहे थे और बाद में मुझे पता चला की विग्यान इसका समर्थन करता है 2002 में योंगे मिंग्यूर रिन पोचे नाम के एक तिबबती भिक्षू ने काठमांडू नेपाल के बाहर एक शेत्र से विसकॉन सिन मैडिसन विश्वविद्याले की यात्रा की ताकि शोध करता ध्यान करते समय उनकी मस्तिष्क गतिविधी को देख सकें वैग्यानिकों ने भिक्षू के सिर को शावर के प्क जैसी डिवाइस, एक E.E.G. से ढख दिया था जिसमें 250 से अधिक छोटे तार चिप के हुए थे, प्रतेक में एक सेंसर था जो एक लैब तकनीक से जुडा था अधेयन के समय, भिक्षू ने जीवन भर के ध्यान अभ्यास के 62,000 घंटे संचित कर लिये थे वैग्यानिकों की एक टीम के रूप में, उनमें से कुछ ने स्वेव अनुभवी ध्यानियों को एक नियंतरन कक्ष से देखा भिक्षू ने ध्यान प्रोटोकॉल शुरू किया जिसे शोधकरताओं ने डिजाइन किया था करुना पर ध्यान के एक मिनट और आराम की 32 अवधी के बीच बारी बारी से वह एक अनुवादक द्वारा बताए गए क्रम में लगातार चार बार इस पैटर्न के माध्यम से साइकिल चला रहा था शोधकरताओं ने विसमय में देखा लगभग ठीक उसी क्षन जब भिक्षू ने अपना ध्यान शुरू किया इजी ने गतिविधी में अचानक और बड़े पैमाने पर स्पाइक दर्ज किया वैग्यानिकों ने माना कि इतने बड़े तेज तककर के साथ भिक्षू ने अपनी स्थिती बदल ली होगी या अन्येथा स्थानान तरित हो गया होगा फिर भी वह पूरी तरह से स्थिर रहा जो उलेखनिये था वह केवल भिक्षू की मस्तिष्क गतिविधी की निरंतरता नहीं थी गतिविधी से आराम की अवधी में बार-बार बंद और चालू करना बल्कि यह भी तथे की उसे वार्म अप अवधी की आवशेक्ता नहीं थी यदि आप एक ध्यानी हैं या कम से कम अपने मस्तिष्क कोशांत करने की कोशिश की आप जानते हैं की आमतवर पर आपके दिमाग में चलने वाले विचलित करने वाले विचारों की परेड को शांत करने में कुछ समय लगता है ऐसा प्रतीत होता था कि रिम पोछे को ऐसे किसी संक्रमन काल की आवशेक्ता नहीं थी वास्तव में वह एक शक्तिशाली ध्यान की स्थिती में आसानी से एक स्विच्ट फिलिप करने के रूप में अंदर और बाहर आने में सक्षम लग रहा था इन प्रारमभिक अध्येनों के दस साल से अधिक समय के बाद 41 वर्षिय भिक्षु के मस्तिश्क के स्कैन में उनके साथियों की तुलना में उम्र बढ़ने के कम लक्षन दिखाई दिये शोधकर्ताओं ने कहा कि उसके पास 10 साल छोटे किसी का दिमाग था बोग्ध भिक्षु मैथ्यू रिकार्ड के मस्तिश्क को स्कैन करने वाले शोधकरताओं ने बाद में उन्हें दुनिया का सबसे खुशहाल आदमी करार दिया जब उन्होंने उच्चतम स्तर की गामा तरंगों को पाया जो की विज्ञान द्वारा दर्ज की गई ध्यान, स्मृती, सीखने और खुशी से जुड़ी थी चार्ट से बाहर एक भिक्षु एक विसंगती की तरह लग सकता है लेकिन रिकार्ड अकेला नहीं है इकिस अन्हिख्षु जिन्होंने विभिन प्रकार के ध्यान अव्यासों के दौरान अपने दिमाग को स्कैन किया था ने भी गामा तरंग के स्तर को दिखाया जो गैर ध्यान करताओं की तुलना में उच्च और लंबे समय तक नीन्द के दौरान भी, चले हमें साधूँ की तरह क्यों सोचना चाहिए यदि आप जानना चाहते हैं कि बास्केट बॉल कोर्ट पर कैसे हावी होना है तो आप माइकल जॉर्डन की ओर रुख कर सकते हैं यदि आप कुछ नया करना चाहते हैं तो आप एलुएन मस्क की जांच कर सकते हैं प्रदर्शन करने का तरीका जानने के लिए आप बेयोंसे का अधेयन कर सकते हैं यदि आप अपने मन को शांती, शांती और उद्देशे खोजने के लिए प्रशिक्षित करना चाहते हैं भिख्षु विशेश गहें ब्रदर डेविड स्टीन दलरास्ट, एक बेनिदिक्तिन भिख्षु, जिन्होंने कृत गेता.org की स्थापना की, लिखते हैं एक सामान्य व्यक्ती जो सचेत रूप से अब में लगातार जीवित रहने का लक्षे रखता है, वह एक भिख्षु है भिख्षु प्रलोबनों का सामना कर सकते हैं, आलोचना करने से परहेज कर सकते हैं, दर्द और चिंता से निपट सकते हैं, अहंकार को शांत कर सकते हैं, और उद्देशे और अर्थ के साथ जीवन का निर्मान कर सकते हैं हमें प्रित्वी पर सबसे शान्थ, सबसे खुश, सबसे उद्देशे पूर्ण लोगों से क्यों नहीं सीखना चाहिए हो सकता है कि आप सोच रहे हों कि भिक्षूओं के लिए शान्थ, निर्मल और तनाव मुक्त रहना आसान है वे शान्थ सेटिंग समेचे पे हुए हैं, जहां उन्हें नोकरियों और रोमांटिक भागीदारों से निपटने की जरूरत नहीं है और ठीक है, घंटों के यातायाद हो सकता है कि आप सोच रहे हों कि आदूनिक दुनिया में एक साधू की तरह सोचने से मुझे कैसे मदद मिल सकती है सबसे पहले, साधू पैदा हुए साधू नहीं थे वे हर तरह की प्रिष्ठ भूमी के लोग हैं, जिन्होंने खुद को बदलना चुना है मैथ्यू रिकार्ड, दवर्लद से प्येस्ट मैं, अपने पूर्व जीवन में एक जीव विग्यानी थे एंडी पुद्धी कोमबे, ध्यान एफ हेड़ स्पेस के को फाउंडर, सरकस में रहने के लिए प्रशिक्षित मैं उन भिक्षों को जानता हूँ जो वित्ट और रॉक बैंड में थे वे आपकी तरह ही स्कूलों, कस्बों और शहरों में पलेब्धे हैं आपको अपने घर में मोमबत्तियां जलाने, नंगे पैर घूमने, या पहाड की चोटी पर पेड की मुद्रा करते हुए अपनी तस्वीरे पोस्ट करने की आवशेक्ता नहीं है साधू बनना एक ऐसी मान सिकता है, जिसे कोई भी अपना सकता है आज के अधिकांश भिक्षूओं की तरह, मैं किसी आश्रम में पलाब्धा नहीं हूँ मैंने अपने बच्पन का अधिकांश समय गैर भिक्षू जैसी चीजों में बिताया 14 साल की उम्र तक, मैं एक आग्याकारी बच्चा था मैं उत्तरी लंदन में अपने मातापिता और अपनी छोटी बिहन के साथ पलाब्धा हूँ मैं एक मध्यमवर्गी ये भारतिये परिवार से हूँ बहुत सारे मातापिता की तरह, मैं भी अपनी शिक्षा और मुझे एक अच्छे भविश्य के लिए एक शोट देने के लिए प्रतिबद्ध था मैं मुसीबत से बाहर रहा, स्कूल में अच्छा प्रदर्शन किया और सभी को खुश करने की पूरी कोशिश की लेकिन जब मैंने माध्यमिक विद्याले शुरू किया, तो मैंने बाए मोड लिया मैं एक बच्चे के रूप में भारी था और इसके लिए मुझे तंग किया गया था, लेकिन अब मैंने वह वजन कम कर लिया और फुटबॉल और रगबी खेलना शुरू कर दिया मैंने उन विश्यों की ओर रुख किया, जिन्हें पारंपरिक भारतिय मातापिता आमतोर पर पसंद नहीं करते हैं, जैसे कला, डिजाइन और दर्शन यह सब ठीक होता, लेकिन मैं भी गलत भीड से घुलने मिलने लगा मैं बुरी चीजों के एक समूह में शामिल हो गया दवाओं के साथ प्रयोग, लड़ाई, बहुत ज़्यादा पीना, ये अच्छा नहीं रहा हाई स्कूल में मुझे तीन बार सस्पिंद किया गया था अंत में, स्कूल ने मुझे जाने के लिए कहा मैं बदल दूँगा, मैंने वादा किया था अगर आप मुझे रहने देंगे, तो मैं बदल जाऊंगा स्कूल ने मुझे रहने दिया, और मैंने अपना काम साफ कर दिया अंत में, कॉलेज में, मैंने अपने लक्षियों की खोज में कड़ी मेहनत त्याग, अनुशासन, द्रिर्ता के मूले को नोटिस करना शुरू कर दिया समस्या यह थी कि उस समय, मेरे पास एक अच्छी नौकरी पाने एक दिन शादी करने, शायद एक परिवार होने के अलावा कोई लक्षे नहीं था, हमेशा की तरह मुझे संदेह था कि कुछ गहरा था, लेकिन मुझे नहीं पता था कि यह क्या था जब गोरांग दास मेरे स्कूल में बोलने आये, तब तक मैं नए विचारों जीवन जीने के एक नए मोडल, एक ऐसा रास्ता तलाशने के लिए तैयार हो गया था, जो उस रास्ते से भटक गया था जिसे हर कोई, स्वयम सहिद, मानता था कि मैं इसे अपनाऊंगा मैं एक व्यक्ति के रूप में विक्सित होना चाहता था मैं नम्रता या करुणा और सहानु भूती को केवल अमूर्त अवधारनाओं के रूप में नहीं जानना चाहता था आई, उन्हें जीना चाहता था मैं नहीं चाहता था कि अनुशासन, चरित्र और सत्यनिष्ठा मेरे द्वारा पढ़ी जाने वाली चीजों के रूप में हो मैं उन्हें जीना चाहता था अगले चार वर्षों के लिए, मैंने दो दुनियाओं में बाजी मारी, बार और स्टीक हाउस से ध्यान और फर्ष पर सोने तक लंदन में, मैंने व्यवहार विज्ञान पर जोर देने के साथ प्रबंधन का अध्ययन किया और एक बड़ी परामर्श फर्म में इंटरनशिप की और अपने दोस्तों और परिवार के साथ समय बिताया और मुंबई के एक आश्रम में मैंने प्राचीन ग्रंतों को पढ़ा और उनका अध्ययन किया अपने क्रिसमस और गर्मी की अधिकांश चुट्टियों को भिक्षों के साथ रहने में बिताया मेरे मूले धीरे धीरे स्थानान तरित हो गए मैंने खुद को भिक्षों के आसपास रहना चाहा वास्तव में मैं साधू मानसिक्ता में दूब जाना चाहता था अधिक से अधिक मैं कॉर्पोरेट जगत में जो काम कर रहा था उसमें अर्थ की कमी लग रही थी अगर किसी पर इसका कोई सकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ा तो क्या बात थी जब मैंने कॉलेज से सनातक की उपाधी प्राप्त की तो मैंने वस्तरों के लिए अपने सूट का व्यापार किया और आश्रम में शामिल हो गया जहां हम फर्ष पर सोते थे और जिम के लौकर से बाहर रहते थे मैं भारत, ब्रिटिन और यूरोप में रहा और यात्रा की मैंने हर दिन घंटों ध्यान किया और प्राचीन शास्त्रों का अधेयन किया मुझे अपने साथी भिक्षों के साथ सेवा करने का अवसर मिला मुंबई के बाहर एक गाव में एक आश्रम को पर्यावरन के अनुकूल आध्यात्मिक रिट्रीट गोवर्धन इको विलेज में बदलने के चल रहे काम में मदद करने और दस लाग से अधिक भोजन वित्रित करने वाले खादे कारेकरम के साथ स्वेयन सेवा करने का अवसर मिला अगर मैं एक साधू की तरह सोचना सीख सकता हूँ तो कोई भी कर सकता है जिन हिंदू भिक्षों के साथ मैंने अधेयन किया वे वेदों को उनके मूलभूत ग्रंतों के रूप में उपयोग करते हैं शीरशक संस्कृत शब्द वेद से लिया गया है जिसका अर्थ है ग्यान संस्कृत एक प्राचीन भाषा है जो आज दक्षिन एशिया में बोली जाने वाली अधिकांश भाषाओं की अग्रदूत है आप तर्क दे सकते हैं कि दर्शन शास्त्रों के इस प्राचीन संग्रह से शुरू हुआ जिसकी उत्पत्ती हुई थी वह शेत्र जो अब कम से कम 3000 साल पहले पाकिस्तान और उत्तर पश्चिम भारत के कुछ हिस्सों को कवर करता है वे हिंदू धर्म का आधार बनाते हैं होमर की महाकावे कविताओं की तरह वेदों को पहले मौखिक रूप से प्रेशित किया गया था फिर अंततह लिखा गया था लेकिन सामगरी की नाजुकता ताड के पत्ते और बर्ट छाल सो साल पुराना वेदों में भजन, एतिहासिक कहानिया, कविताए, प्रार्थनाए, मंत्र, अपचारिक अनुष्ठान और दैनिक जीवन के लिए सलाह शामिल है अपने जीवन में और इस पुस्तक में मैं अक्सर भगवद गीता जिसका अर्थ है भगवान का गीत का उलेक करता हूँ यह लगभग 800400 इसा पूर्व के उपनिशदों पर आधारित है भगवद गीता को एक प्रकार का सार्वभौमिक और कालातीत जीवन पुस्तिका माना जाता है कहानी एक साधू के बारे में नहीं बताई गई है या आध्यात्मिक संदर्भ के लिए नहीं है यह एक विवाहित व्यक्ती से बात की जाती है जो एक प्रतिभाशाली धनुर्धर होता है यह केवल एक धर्म या शेत्र पर लागू होने का इरादा नहीं था यह पूरी मानवता के लिए है एकनाथ ईश्वरन आध्यात्मिक लेखक और प्रोफेसर जिन्होंने भगवद गीता सहित भारत के कई पवित्र ग्रंतों का अनुवाद किया है इसे दुनिया के लिए भारत का सबसे महत्वपूर्ण उपहार कहते हैं अपनी 1845 की पत्रिका में राल्फ वाल्डो इमर्सन ने लिखा मेरे पास मेरे दोस्त और मेरे रिनी हैं भगवत गीता सिक के लिए एक शानदार दिन यह किताबों में से पहला था यह ऐसा था जैसे एक सामराजे हमसे बात करता था कुछ भी छोटा या अयोगे नहीं बलकी बड़ा, शान, सुसंग, एक पुरानी बुद्धी की आवाज जिस पर एक और युग और जलवायू ने विचार किया था और इस तरह उन्हीं सवालों का निप्टारा किया था जो हमें परेशान करते हैं ऐसा कहा जाता है कि किसी भी अन्य शास्त्र की तुलना में गीता के बारे में अधिक भाशे लिखे गए हैं इस पुस्तक में मेरा एक लक्षे आपको इसकी कालातीत ग्यान से जुड़ने में मदद करना है अन्य प्राचीन शिक्षाओं के साथ जो एक भीक्षू के रूप में मेरी शिक्षा का आधार थी और जो आज हम सभी के सामने आने वाली चुनोतियों के लिए महत्व पूर्ण प्रासंगिक हैं जब मैंने भीक्षू दर्शन का अधेयन किया तो मुझे सबसे ज़्यादा प्रभावित किया कि पिछले तीन हजार वर्षों में मनुशे वास्तव में नहीं बदला है निश्चित रूप से हम लंबे हैं और उस्तन हम लंबे समय तक जीवित रहते हैं लेकिन मुझे यह जानकर आश्चरे और प्रभावित हुआ कि भीक्षू शिक्षाय क्षमा, उर्जा, इरादे, उद्देशे के साथ जीने और अन्य विश्यों के बारे में बात करती हैं जो आज भी उतनी ही गून जती हैं जितनी उन्हें चाहिए किया गया है जब वे लिखे गए थे इससे भी अधिक प्रभावशाली धंग से भिक्षू ज्यान को बड़े पैमाने पर विज्यान द्वारा समर्थित किया जा सकता है जैसा कि हम इस पूरी पुस्तक में देखेंगे सहसराब्दियों से भिक्षू का मानना है कि ध्यान और दिमागीपन फाइदे मन्द है कृत गेता आपके लिए अच्छी है यह सेवा आपको खुश करती है और इससे भी अधिक आप इस पुस्तक में सीखेंगे आधुनिक विज्ञान उन्हें दिखाने या मानने करने से बहुत पहले ही उन्होंने इन विचारों के इर्दगिर्द अभ्यास विक्सित कर लिया था अलबर्ट आइंस्टीन ने कहा यदि आप किसी चीज को सरलता से नहीं समझा सकते हैं तो आप उसे अच्छी तरह से नहीं समझते हैं जब मैंने देखा कि मैं जो सबक सीख रहा था वह आधुनिक दुनिया के लिए कितना प्रासंगिक था तो मैं उनमें गहराई से उत्रना चाहता था ताकि मैं उन्हें अन्य लोगों के साथ साज़ा कर सकूँ मेरे मुंबई आने के तीन साल बाद मेरे शिक्षक गोरांगदास ने मुझे बताया कि उनका मानना है कि अगर मैं आश्रम छोड़ दू और जो कुछ मैंने सीखा है उसे दुनिया के साथ साज़ा किया तो मैं अधिक मूले और सेवा का होगा एक साथू के रूप में मेरे तीन साल जीवन के एक पाठशाला की तरह थे साथू बनना कठिन था और छोड़ना और भी कठिन लेकिन आश्रम के बाहर जीवन में ग्यान को लागू करना सबसे कठिन हिस्सा अंतिम परीक्षा की तरह लगा हर दिन मैं देख रहा हूँ कि भीक्षू मानसिक्ता काम करती है वह प्राचीन ग्यान आज चौंकाने वाला प्रासंगिक है इसलिए इसे शेयर कर रहा हूँ इन दिनों मैं अभी भी खुद को एक साधू मानता हूँ हालांकि मैं आमत और पर खुद को पूर्व भीक्षू के रूप में संदर्भित करता हूँ क्योंकि मैं शादी शुदा हूँ और भीक्षू को शादी करने की अनुमती नहीं है मैं लोस एंजिल्स में रहता हूँ जो लोग मुझे बताते हैं कि भौतिकवाद, मुखवटा, कल्पना और समगरण हिलाई की दुनिया की राजधानियों में से एक है लेकिन ऐसी जगह पर क्यों रहते हैं जो पहले से ही प्रबुध है अब दुनिया में और इस पुस्तक में मैं अपने जीवन से जो मैंने जिया है और जो मैंने सीखा है उससे अपने टेक अवे साज़ा करता हूँ यह किताब पूरी तरह से गैर सामप्रदायक है यह कुछ गुप्त रूपान तरण रणनीती नहीं है कसम है मैं यह भी वादा कर सकता हूँ कि यदि आप मेरे द्वारा प्रस्तुत सामगरी से जुड़ते हैं और अभ्यास करते हैं तो आप अपने जीवन में वास्तविक अर्थ, जुनून और उद्देशे पाएंगे इतने सारे लोग पहले कभी इतने असंतुष्ट नहीं हुए थे या खुशी का पीछा करने में इतने व्यस्त नहीं थे हमारी संस्कृती और मीडिया हमें उपलब्धियों और सफलता के मोडल को धारन करते हुए हमें कौन और क्या होना चाहिए इसके बारे में छवियों और अवधारनाओं को खिलाते हैं शोहरत, पैसा, ग्लैमर, सेक्स आखिर इनमें से कोई भी चीज हमें संतुष्ट नहीं कर सकती हम बस अधिक से अधिक की तलाश करेंगे एक ऐसा सरकिट जो निराशा, मुह भंग, असंतोष, नाखुशी और थकावट की ओर ले जाता है मैं भिक्षू मान सकता और जिसे अकसर बंदर दिमाग के रूप में जाना जाता है के बीच एक अंतर बनाना पसंद करता हूँ हमारा दिमाग या तो हमें उपर उठा सकता है या हमें नीचे खीन सकता है वानर मन में लिप्थ होने के कारण आज हम सब अतिविचार, लिलाई और चिंता से जूज रहे हैं बंदर का दिमाग बिना सोचे समझे विचार से विचार, चुनोती से चुनोती, वास्तव में कुछ भी हल किये बिना स्विच करता है. लेकिन हम जो चाहते हैं, उसकी जड़ तक खुदाई करके हम साधू मानसिक्ता को उपर उठा सकते हैं. विकास के लिए कारवाई योगे कदम बनाना. भिक्षु मानसिक्ता हमें भर्म और व्याकुलता से बाहर निकालती है, और हमें स्पष्टता, अर्थ और दिशा खोजने में मदद करती है. बंदर मन कई शाखाओं से अभिभूत यात्री सीट में तट शिकायत करता है, तुलना करता है, आलोचना करता है, और छोटी चीजों से विचलित होता है, अल्पकालिक संतुष्टी की मांग और हकदार परिवर्तन एक लिहर पर नकारात्मक और भय को बढ़ाता है, आत्मक सुधारों की तलाश करता है, मन्क माइंड मुद्दे की जड़ पर केंद्रित है, जानबूज कर और सचेत रूप से रहता है, अनुकमपा, देखभाल, सहयोगी विशलेशन और सपष्ट अनुशासित दीर घकालिक लाब उतसाही, द्रेल संकल्प, रोगी एक मिशन, द्रि नियंतरन और महारत की तलाश करता है, अर्थ की तलाश करता है, वास्तविक समाधान की तलाश करता है, एक साधू की तरह सोचना, जीवन को देखने और उससे संपर्ट करने का एक और तरीका है, विद्रोह, अलगाव, पुन, खोज, उद्देशे, ध्यान, अनुशासन और सेवा का एक तरीका साधू चिंतन का लक्षे अहंकार, इर्ष्या, काम, चिंता, क्रोध, कटुता, बोज से मुक्त जीवन है मेरे विचार से साधू मानसिक्ता को अपनाना संभव नहीं है यह आवशेक है हमारे पास और कोई चारा नहीं है हमें शांती, स्थिर्ता और शांती खोजने की जरूरत है मुझे भिक्षु विद्याले का अपना पहला दिन स्पष्ट रूप से याद है मैंने अभी अभी अपना सिर मुन्डाया था, लेकिन मैंने अभी तक वस्त्र नहीं पहने थे और मैं अभी भी ऐसा लग रहा था जैसे मैं लंदन से हूँ मैंने देखा कि एक बालक भिक्षु वह दस वर्ष से अधिक का नहीं हो सकता है पांच वर्ष के बच्चों के एक समूह को पढ़ा रहा है उनके बारे में एक महान आभा थी, एक वयस्क की शिष्टता और आत्म विश्वास आप क्या कर रहे हो? मैंने पूछ लिया हमने अभी अभी उनकी पहली कक्षा को पढ़ाया उन्होंने कहा, फिर मुझसे पूछा आपने अपने स्कूल के पहले दिन में क्या सीखा? मैंने अक्षर और अंक सीखना शुरू किया उन्होंने क्या सीखा? पहली चीज जो हम उन्हें सिखाते हैं वह यह है कि संस कैसे ली जाती है? क्यों? मैंने पूछ लिया क्योंकि केवल एक चीज जो आपके जन्म से लेकर मरने के क्षण तक आपके साथ रहती है वह है आपकी संस आपके सभी दोस्त, आपका परिवार, आप जिस देश में रहते हैं वह सब बदल सकता है एक चीज जो आपके साथ रहती है, वह है आपकी संस दस साल के इस साधू ने आगे कहा, जब आप तनावगरस्थ हो जाते हैं, तो क्या बदलाव आते हैं? तुम्हाला सास जब आप क्रोधित होते हैं, क्या परिवर्तन होता है? तुम्हाला सास हम श्वास के परिवर्तन के साथ प्रतेक भावना का अनुभव करते हैं जब आप अपनी सांसों को नेविगेट करना और प्रबंधित करना सीखते हैं तो आप जीवन में किसी भी स्थिती को नेविगेट कर सकते हैं पहले से ही मुझे सबसे महत्वपूर्ण सबक सिखाया जा रहा था चीजों की जड़ पर ध्यान के इंद्रित करना न कीपेड के पत्ते या समस्या के लक्षनों पर और मैं प्रतेक्ष अवलोकन के माध्यम से सीख रहा था कि कोई भी भिक्षु हो सकता है भले ही वे केवल पांच या दस वर्ष के हूँ जब हम पैदा होते हैं तो सबसे पहले हमें जो करना चाहिए वह है सांस लेना लेकिन जिस तरह उस नवजात शिशु के लिए जीवन अधिक जटिल हो जाता है वैसे ही स्थिर बैठना और संस लेना बहुत चुनोती पूर्ण हो सकता है मैं इस पुस्तक में जो करने की आशा करता हूँ वह आपको साधू मार्ग दिखाने के लिए है हम चीजों की जड़ तक जाते हैं आत्म प्रीक्षा में गहराई तक जाते हैं इस जिग्यासा, विचार, प्रयास और रहस्योद घातन के माध्यम से ही हम शान्ती, शान्त और उद्देशे के लिए अपना रास्ता खोजते हैं मुझे आशा है कि आश्रम में मेरे शिक्षकों द्वारा मुझे दी गई बुद्धी का उप्योग करके मैं आपका मार्ग दर्शन करूँगा आगे के पन्नों में मैं आपको भिक्षु मानसिक्ता के अनुकूल होने के तीन चर्णों के बारे में बताऊंगा सबसे पहले हम अपने आपको बाहरी प्रभावों, आंतरिक बाधाओं और भय से अलग करते हुए जाने देंगे जो हमें पीछे छोड़ते हैं आप इसे एक सफाई के रूप में सोच सकते हैं जो विकास के लिए जगह बनाएगी दूसरा हम बढ़ेंगे मैं आपके जीवन को फिर से आकार देने में आपकी मदद करूँगा ताकि आप इरादे, उद्देशे और आत्म विश्वास के साथ निर्ने ले सकें अंत में हम दे देंगे अपने से परे की दुनिया को देखते हुए कृत गेता की भावना का विस्तार और साज़ा करना और हमारे संबंधों को गहरा करना हम दूसरों के साथ अपने उभार और प्यार साज़ा करेंगे और सेवा के सच्चे आनंद और आश्चरेजनक लाभों की खोज करेंगे रास्ते में मैं आपको तीन अलग अलग प्रकार के ध्यान से परिचित कराऊंगा जिनकी मैं आपके अभ्यास में अनुशनसा करता हूँ श्वास ख्रिया, द्रिश और ध्वनी तीनों के लाभ हैं लेकिन उनमें अंतर करने का सबसे सरल तरीका यह जानना है कि आप शारीरिक लाभों के लिए श्वास प्रश्वास करते हैं शान्ती और संतुलन पाने के लिए अपने आपको शान्त करने के लिए मनोवै ज्यानिक लाभों के लिए द्रिश अतीत को ठीक करने और भविशे के लिए तयार करने के लिए और मानसिक लाभों के लिए जब करना, वास्तविक शुद्धी के लिए अपने गहनतम आत्म और ब्रहमान्द से जुड़ने के लिए इस पुस्तक का लाभ उठाने के लिए आपको ध्यान करने की आवश्यक्ता नहीं है लेकिन यदि आप ऐसा करते हैं, तो मैं आपको जो उपकरन देता हूँ, वे अधिक तीक्षन होंगे मैं यहां तक कहूंगा कि यह पूरी किताब एक ध्यान है, हमारे विश्वासों और मूलियों और इरादों पर एक प्रतिबिम्ब हम खुद को कैसे देखते हैं, हम कैसे निर्ने लेते हैं, अपने दिमाग को कैसे प्रशिक्षित करें और चुनने और बात चीत करने के हमारे तरीके लोग ऐसी गहरी आत्म जाग्रूकता प्राप्त करना ही ध्यान का उद्देशे और प्रतिफल है एक सादू इस बारे में कैसे सोचेगा हो सकता है कि यह ऐसा प्रश्न नहों जो आप अभी स्वयन से पूछते हैं, शायद बिलकुल भी निकट नहीं है, लेकिन यह पुस्तक के अंत तक होगा भाग एक, जाने दो एक, पहचान मैं वही हूँ जो मुझे लगता है, कि मैं हूँ किसी और के जीवन की नकल को पूर्णता के साथ जीने की तुलना में अपने भागे को अपूर्ण रूप से जीना बेहतर है भगवद गीता 3.35 1902 में, समाज शास्त्री चार्ल सहोर्टन कूली ने लिखा मैं वह नहीं हूँ जो मुझे लगता है, कि मैं हूँ और मैं वह नहीं हूँ जो आप सोचते हैं, कि मैं हूँ मैं वही हूँ जो मुझे लगता है, कि आप सोचते हैं, कि मैं हूँ इसे एक पल के लिए अपने दिमाग को उड़ा दें हमारी पहचान इस बात में लिप्ती हुई है कि दूसरे हमारे बारे में क्या सोचते हैं या अधिक सटीक रूप से हम क्या सोचते हैं कि दूसरे हमारे बारे में क्या सोचते हैं न केवल हमारी आत्मच्वी इस बात से बंधी है कि हम कैसे सोचते हैं कि दूसरे हमें देखते हैं, बलकि आत्म सुधार के हमारे अधिकांश प्रयास वास्तव में हम उस कल्पित आदर्श को पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर हम सोचते हैं कि जिस व्यक्ति की हम प्रशंसा करते हैं, वह धन को सफलता के रूप में देखता है, तो हम उस व्यक्ति को प्रभावित करने के लिए धन का पीछा करते हैं। यदि हम कलपना करते हैं कि कोई मित्र हमारे रूपरंग को आंक रहा है तो हम प्रतिक्रिया में अपना रूपरंग तयार करते हैं वेस्ट साइड स्टोरी में मारिया एक लड़के से मिलती है जो उसके अंदर है उसका अगला गाना क्या है? मुझे बहुत अच्छा लग रहा है इस लेखन के समय दुनिया के एक मात्र ट्रिपल सर्वश्रेष्ट अभिनेता ओसकर विजेता डेनियल डे लुईस ने वन नाइन नाइनेट से अब तक केवल छह फिल्मों में अभिने किया है वह प्रतेक भूमिका के लिए बड़े पैमाने पर तैयारी करते हैं अपने चरित्र में पूरी तरह से ढूब जाते हैं मार्टिन स्कॉर्सेज के गैंगस ओफ न्यू योर्क में बिल धबुचर की भूमिका के लिए उन्होंने कसाई के रूप में प्रशिक्षन लिया सेट पर और बाहर एक मोटी आईरिश उच्चारन के साथ बात की और सरकस के कलाकारों को उन्हें चाकू फेंकने का तरीका सिखाने के लिए काम पर रखा और यह केवल शुरुआत है उन्होंने केवल प्रामानिक उन्नीसवी सदी के कपडे पहने और चरित्र में रोम के चारों और घूमते रहे शुरुआत अजनभियों के साथ बहस और लड़ाई शायद उन्हीं कपडों की बदोलत उसे निमोनिया हो गया डेलुई स्मित्ड एक्टिंग नामक एक तक्नीक को नियोजित कर रहा था जिसके लिए अभिनेता को अपने चरित्र की तरह जितना संभव हो उतना जीने की आवशेक्ता होती है ताकि वह जो भूमिका निभा रहा है वह बन जाए यह एक अविश्वसनिय कोशल और कला है लेकिन अक्सर विधी अभिनेता अपने चरित्र में इतने लीन हो जाते हैं कि भूमिका मंच या स्क्रीन से परे जीवन ले लेती है मैं स्वीकार करूंगा कि मैं पागल हो गया था पूरी तरह से पागल डेलुईस ने स्वतंत्र वर्षों बाद कहा भूमिका को स्वीकार करना मेरे शारीरिक या मानसिक स्वास्थे के लिए इतना अच्छा नहीं था अनजाने में हम सब कुछ हद तक अभिने करने का तरीका है हमारे पास ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें हम ओनलाइन खेलते हैं काम पर, दोस्तों के साथ और घर पर इन विभिन व्यक्तियों के अपने लाब हैं वे हमें पैसे कमाने में सक्षम बनाते हैं जो हमारे बिलों का भुगतान करते हैं वे हमें ऐसे कार्यस्थल में काम करने में मदद करते हैं जहां हम हमेशा सहज महसूस नहीं करते हैं, वे हमें उन लोगों के साथ संबंध बनाए रखने देते हैं, जिन्हें हम वास्तव में पसंद नहीं करते हैं, लेकिन उनके साथ बात चीत करने की आवशेक्ता है. लेकिन अक्सर हमारी पहचान में इतनी परते होती हैं, कि हम अपने असली से नजरें हटा लेते हैं, अगर हमें कभी पता चले कि वह कौन या क्या था, हम अपनी कारे भूमिका को अपने साथ घर लाते हैं, और हम अपने दोस्तों के साथ जो भूमिका निभाते हैं, उसे हम अ अपनी भूमिकाय सफलता पूर्वक निभाते हैं, हम असंतुष्ट, उदास, अयोगे और दुखी महसूस करते हैं, मैं और मैं छोटे और शुरू में कमजोर, विक्रित हो जाते हैं, हम उस पर खरा उत्रने की कोशिश करते हैं, जो हम सोचते हैं, कि दूसरे हमारे बारे में स करते हैं, हम वास्तव में इसके बारे में सोचने के बिना, हम कौन हो सकते हैं, इस दो बार प्रतिबिम्बित छवी का उपयोग करके जीवन के विकल्प बनाते हैं, कूली ने इस घटना को, लुकिंग ग्लास सेल्फ, कहा, हम अपने बारे में एक धारना की धारना में रहते हैं, और इसके परिणामस्वरूप हमने अपना वास्तविक स्वयम को दिया है, जब हम किसी और के सपनों के विक्रित प्रतिबिम्ब का पीछा कर रहे होते हैं, तो हम कैसे पहचान सकते हैं, कि हम कौन हैं, और हमें क्या खुशी मिलती है, आप सोच सकते हैं, कि एक भिक्ष बनने का कठिन हिस्सा मजेदार चीजों को छोड़ना है, पार्टी करना, सेक्स करना, टीवी देखना, चीजों का मालिक होना, वास्तविक बिस्तर पर सोना, ठीक है, बिस्तर का हिस्सा बहुत मोटा था, लेकिन इससे पहले कि मैं यह कदम उठाता, एक बड़ी बाधा थी जिसे मुझे पार करना था, अपने मातापिता के लिए अपने करियर, विकल्प को तोड़ना, जब मैं कॉलेज के अपने अंतिम वर्ष को पूरा कर रहा था, तब तक मैंने तय कर लिया था कि मुझे कौन सा रास्ता अपनाना है, मैंने अपने मातापिता से कहा कि मैं नोकर के तीन विकल्प थे, डॉक्तर, वकील या अस्फल्ता. अपने मातापिता को यह बताने का कोई बेहतर तरीका नहीं है, कि उन्होंने आपके लिए जो कुछ भी किया वह एक भिक्षु बनने की तुलना में वेर्थ था. सभी मातापिता की तरह मेरे पास मेरे लिए सपने थे, लेकिन कम से कम मैंने उन्हें इस विचार में ध्हील दी थी कि मैं एक भिक्षु बन सकता हूँ, हर साल जब मैं 18 वर्ष का था तब से मैं लंदन में एक वित्त नौकरी में ग्रीश मकालीन इंटर्निंग का हिस्सा बिता और भाग मुंबई के आश्रम में वर्ष का प्रशिक्षन, जब तक मैंने अपना निर्ने लिया, तब तक मेरी मा की पहली चिंता वही थी जो किसी भी मा की थी, मेरी भलाई, क्या मेरे पास स्वास्थे देख भाल होगी, क्या ग्यान प्राप्त करना, केवल पूरे दिन बै जिन्होंने सफलता की डॉक्टर वकील असफलता की परिभाशा साझा की थी, यह बात फैल गई कि मैं यह कट्टरपंथी कदम उठा रहा हूं, और उसके दोस्त कहने लगे, लेकिन आपने उसकी शिक्षा में इतना निवेश किया है, और उसका ब्रेनवोश किया गया है, औ और वह अपना जीवन बरबाद करने जा रहा है, मेरे दोस्तों को भी लगा कि मैं जीवन में असफल हो रहा हूं, मैंने सुना, आपको फिर कभी नौकरी नहीं मिलेगी, और आप जीवी को पारजन की किसी भी आशा को दूर कर रहे हैं, जब आप अपना सबसे प्रामानिक जीवन जीने की कोशिश करेंगे, तो आपके कुछ रिष्टे खत्रे में पढ़ जाएंगे, उन्हें खोना एक जोखिम उठाने लायक जोखिम है, उन्हें अपने जीवन में बनाए रखने का एक तरीका कोज़ना एक चुनौती है, जिसे लेने लायक है, सभाग्य से, मेरे विकासशील भिक्षुमन के लिए मेरे मातापिता और उनके दोस्तों की आवाजें सबसे महत्व पूर्ण दिशा निर्देश नहीं थे जिनका मैंने यह निर्ने लेते समय उप्योग किया था इसके बजाए मैंने अपने अनुभव पर भरोसा किया हर साल जब मैं 18 साल का था तब से मैंने दोनों के जीवन की परेक्षा ली थी मैं अपनी ग्रीश मकालीन वित्त नौकरियों से घर नहीं आया लेकिन कुछ भी महसूस कर रहा था लेकिन रात के खाने के लिए भूख लगी थी लेकिन जब भी मैं आश्रम से निकला मैंने सोचा यह अद्भूत है मेरे पास बस अपने जीवन का सबसे अच्छा समय था इन व्यापक रूप से विविध अनुभवों, मूलियों और विश्वास प्रनालियों के साथ प्रयोग करने से मुझे अपना खुद का समझने में मदद मिली एक भिक्षू बनने के लिए मेरी पसंद की प्रतिक्रियाय बाहरी दबावों के उदाहरण हैं, जिनका हम सभी जीवन भर सामना करते हैं हमारे परिवार, हमारे मित्र, समाज, मीडिया हम छवियों और आवाजों से गिरे हुए हैं जो हमें बता रहे हैं कि हमें कौन होना चाहिए और हमें क्या करना चाहिए वे राय और अपेक्षाओं और दायत्वों के साथ संघर्ष करते हैं हाई स्कूल से सीधे सबसे अच्छे कॉलेज में जाओ, एक आकरशक नौकरी ढूंड़ो, शादी करो, घर खरीदो, बच्चे पैदा करो, पदोन्नत हो जाओ. सांस्कृतिक मानदंड एक कारण से मौजूद हैं, एक ऐसे समाज में कुछ भी गलत नहीं है, जो एक पूर्ण जीवन कैसा दिख सकता है, के मोडल पेश करता है. लेकिन अगर हम बिना सोचे समझे इन लक्षियों को हासिल कर लेते हैं, तो हम कभी नहीं समझ पाएंगे कि हमारे पास घर क्यों नहीं है, या हम जहां रहते हैं, वहां खुश नहीं है, हमारी नौकरी क्यों खोकली लगती है, चाहे हम जीवन साथी चाहते हों या कोई लक् से आश्रम में मेरे अनुभवों ने मुझे उस शोर को चानने के लिए आवशेक उपकरण भी दिये थे कारण और समाधान एक ही थे मैं अपने आसपास के शोर के प्रतीकम समवेदनशील था मुझे बता रहा था कि सामाने, सुरक्षित, व्यावारिक, सर्वोत्तम क्या था मैंने उन लोगों को बंद नहीं किया जो मुझे से प्यार करते थे मुझे उनकी परवाह थी और मैं नहीं चाहता था कि वे चिंता करें लेकिन नहीं मैंने उनकी सफलता और खुशी की परिभाशाओं को अपनी पसंद तै करने दिया यह उस समय का सबसे कठिन निर्ने था जो मैंने कभी किया था और यह सही था माता पिता, दोस्तों, शिक्षा और मीडिया की आवाजें सभी एक युवा व्यक्ति के दिमाग में विश्वासों और मूलियों को जन्म देती है सुखी जीवन की समाज की परिभाशा सब की है और किसी की नहीं एक सार्थक जीवन का निर्मान करने का एक मात्र तरीका है कि उस शोर को छान कर भीतर देखें अपने भिक्षु मन के निर्मान के लिए यह पहला कदम है हम इस यात्रा को भिक्षुओं की तरह विकर्शनों को दूर करके शुरू करेंगे सबसे पहले हम बाहरी ताक्तों को देखेंगे जो हमें आकार देती हैं और हमें हमारे मूलियों से विचलित करती हैं फिर हम उन मूलियों का जायजा लेंगे जो वर्तमान में हमारे जीवन को आकार देते हैं और इस पर विचार करेंगे कि क्या वे हमारे अनुरूप हैं और हम कैसे जीना चाहते हैं क्या यह धूल है या यह मैं हूँ गौरांग दास ने मुझे बाहरी प्रभावों को चित्रित करने के लिए एक सुन्दर रूपक की पेशकश की जो हमारे वास्तविक स्वयम को असपश्ट करते हैं हम एक स्टोर रूम में हैं जो अप्रयुक्त पुस्तकों और कलाकृतियों से भरे बकसे से अटे पड़े हैं आश्रम के बाकी हिस्सों के विप्रीत जो हमेशा साफसुत्रा और अच्छी तरह से बहता है यह स्थान धूल से भरा है और जालों में लिप्टा हुआ है वरिष्ट भिक्षु मुझे एक आईने तक ले जाते हैं और कहते हैं आप क्या देख सकते हैं धूल की मोटी परत के बीच मैं अपना प्रतिबिम्भी नहीं देख सकता मैं उतना ही कहता हूँ और साधूसिर हिलाता है फिर वह गिलास के पार अपने बागे की बाह पोंचता है मेरे चहरे पर धूल का एक बादल छा जाता है मेरी आखों को चुबता है और मेरा गला भरता है वे कहते हैं आपकी पहचान धूल से धका एक दरपन है जब आप पहली बार आईने में देखते हैं तो आप कौन हैं और आप क्या मिहत्व रखते हैं, इसकी सच्चाई अस्पष्ट है। इसे साफ करना सुख्द नहीं हो सकता है, लेकिन जब वह धूल चली जाती है, तब ही आप अपना असली प्रतिबिम्ब देख सकते हैं। यह सोलहवी शताबदी के बंगाली हिंदू संत चैतने के शब्दों का एक व्यावहारिक प्रदर्शन था। परंपराय बोलना छोड़ देती हैं, कुछ सेक्स छोड़ देती हैं, कुछ सांसारिक संपत्ती छोड़ देती हैं, और कुछ तीनों को छोड़ देती हैं। आश्रम में हम बस उसी के साथ रहते थे जिसकी हमें जरूरत थी और कुछ नहीं। मैंने पहली बार जाने देने के ज्ञान का अनुभव किया जब हम गैर जरूरी चीजों में दबे होते हैं तो हम इस बात पर ध्यान नहीं देते कि वास्तव में क्या महत्वपूर्ण है मैं आपको इन में से किसी भी चीज को छोड़ने के लिए नहीं कह रहा हूं लेकिन मैं बाहरी प्रभावों के शोर को पहचानने और छानने में आपकी मदद करना चाहता हूं इस तरह हम धूल साफ करते हैं और देखते हैं कि क्या वे मूले वास्तव में आपको प्रतिबिम्बित करते हैं मार्गदर्शक मूले वे सिध्धान्त हैं जो हमारे लिए सबसे महत्व पूर्ण हैं और हमें लगता है कि हमें मार्गदर्शन करना चाहिए हम कौन बनना चाहते हैं हम अपने और दूसरों के साथ कैसा व्यवहार करते हैं मूल्य स्वतंत्रता, समानता, करुना, इमानदारी जैसी एक लशब्द अवधारनाय है यह थोड़ा अमूर्त और आदर्शवादी लग सकता है लेकिन मूल्य वास्तव में व्यावहारिक है वे एक प्रकार के नैतिक GPS हैं, जिनका उप्योग हम जीवन में नेविगेट करने के लिए कर सकते हैं यदि आप अपने मूल्यों को जानते हैं, तो आपके पास ऐसे दिशानिर देश हैं, जो आपको लोगों और कारियों और आदितों की ओर इशारा करते हैं, जो आपके लिए सर्वोत्तम हैं जैसे जब हम एक नए शेत्र से गुजरते हैं, तो हम बिना मूल्यों के लक्षेहीन होकर भटकते हैं, हम गलत मोड लेते हैं, हम खो जाते हैं, हम अनिरने में वंस जाते हैं मूल्य आपके लिए अपने आपको सही लोगों के साथ गेरना, कठिन करियर विकल्प बनाना, अपने समय का अधिक बुद्धिमानी से उप्योग करना और अपना ध्यान उस स्थान पर केंद्रित करना आसान बनाते हैं, जहां यह मायने रखता है उनके बिना हम विकर्शनों में बह जाते हैं मूल्य कहां से आते हैं हमारी नींद में हमारे मूल्य हमारे पास नहीं आते हैं हम उन्हें होशपूर्वक नहीं सोचते हैं शायद ही हम उन्हें शब्दों में बया करते हैं लेकिन फिर भी वे मौजूद हैं हर कोई परिस्थितियों के एक निश्चित सेट में पैदा होता है, और हमारे मूलियों को हम जो अनुभव करते हैं, उससे परिभाशित होते हैं। क्या हम कठिनाई या विलासिता में पैदा हुए थे? हमें प्रशंसा कहां मिली? मातापिता और देखभाल करने वाले अकसर हमारे सबसे बड़े प्रशंसक और आलोचक होते हैं। यद्यपी हम अपनी किशोरावस्था में विद्रोह कर सकते हैं, हम आम तोर पर उन आधिकारिक आंकड़ों को खुश करने और उनका अनुकरन करने के लिए मजबूर होते हैं। पीछे मुड कर देखें, तो सोचें कि आपने अपने माता पिता के साथ कैसा समय बिताया। खेलना, बातचीत का आनंद लेना, परियोजनाओं पर एक साथ काम करना। उन्होंने आपको जो बताया वह सबसे महत्वपूर्ण था और क्या यह उनके लिए सबसे महत्वपूर्ण बात से मिल खाता था। वे आपको कौन बनना चाहते थे। वे आपसे क्या हासिल करना चाहते थे। उन्होंने आपसे कैसे विवहार करने की अपेक्षा की? क्या आपने इन आदर्शों को आत्म साथ किया और क्या उन्होंने आपके लिए काम किया? शुरू से हमारी शिक्षा एक और शक्तिशाली प्रभाव है जो विशय पढ़ाये जाते हैं जिस सांस्कृतिक कोम से उन्हें पढ़ाया जाता है जिस तरह से हमसे सीखने की उम्मीद की जाती है एक तथ्य संचालित पाठेकरम रचनात मत्ता को प्रोथ साहित नहीं करता है एक संकीर्न संस्कृतिक द्रिष्टिकोम विभिन प्रिष्ठ भूमी और स्थानों के लोगों के लिए सहिश्नुता को बढ़ावा नहीं देता है और हमारे जुनून में खुद को विसरजित करन जिनमें से कुछ कम प्रतिबंधात्मक हैं लेकिन यह विचार करने के लिए एक कदम पीछे हटने लायक है कि क्या आपने स्कूल से जो मूल्यों को महसूस किया है आप पर अधिकार मीडिया मायंड गेम एक भिक्षू के रूप में मैंने बहुत पहले ही जान लिया था कि हमारे मूल्य हमारे दिमाग में जो कुछ भी अवशोशित करते हैं उससे प्रभावित होते हैं हम अपने दिमाग नहीं है लेकिन मन वह वाहन है जिसके द्वारा हम तै करते हैं कि हमारे दिल में क्या महत्व पूर्ण है हम जो फिल्में देखते हैं, जो संगीत हम सुनते हैं, जो किताबें हम पढ़ते हैं, तीवी शो हम दुई घातु मान करते हैं, जिन लोगों का हम ओनलाइन और ओफलाइन अनुसरन करते हैं आपके न्यूज फीड में जो है, वह आपके दिमाग को खिला रहा है जितना अधिक हम से लिब्रिटी गपशप, सफलता की छवियों, हिंसत वेडियो गेम और परेशान करने वाली खबरों में लीन होते हैं, उतना ही हमारे मूले इरश्या, निर्ने, प्रतिसपर्धा और असंतोश से दूशित होते हैं इसे आज माई, आपके मूले कहां से आए? इन आकस्मिक प्रभावों का हम पर पढ़ने वाले प्रभाव को समझना कठिन हो सकता है मूले अमूर्थ, मायावी हैं, और जिस दुनिया में हम रहते हैं, वह लगातार स्पष्ट और अचेतन को धक्का देती है हमें क्या चाहिए, और हमें कैसे जीना चाहिए, और हम कौन हैं, इस बारे में अपने विचार कैसे बनाते हैं, इस बारे में सुझाव कुछ ऐसे मूले लिखिए जो आपके जीवन को आकार देते हैं प्रतेक के आगे मूल लिखें प्रतेक मान के आगे एक चेक मार्क लगाएं जिसे आप वास्तव में साज़ा करते हैं उदाहरण मूल ये दयालुता दिखावट धन अच्छा ग्रेड ग्यान परिवार मूल अभिभावक मीडिया अभिभावक स्कूल स्कूल परमपरा क्या यह मेरे लिए सठ है उसी तरह नहीं वास्तविक शिक्षा में कोई हस्तक शेप नहीं परिवार हाँ लेकिन पारमपरिक नहीं अवलोकन और मूल यांकन एक साधू की तरह सोचने की कुंजी है और वे अंतरिक्ष और शांती से शुरू होते हैं भिक्षूओं के लिए बाहरी प्रभावों के शोर को चानने में पहला कदम एक सामगरी को छोड़ना है मैंने तीन बार आश्रम का दोरा किया सनातक की उपाधी प्राप्त की फिर आधिकारिक तोर पर एक भिक्षू बन गया लंदन के उत्तर में ग्रामीन इलाकों में एक मंदिर भक्ति वेदान्त मनोर में कुछ महीनों के प्रशिक्षन के बाद मैं सितंबर 2010 की शुरूआत में गाव के आश्रम में पहुँचने के लिए भारत चला गया मैंने अपने अपेक्षाकरित स्टाइलिश कपडों को दो वस्तरों के लिए बदल दिया एक पहनने के लिए और एक धोने के लिए मैंने अपने काफी स्लीक हें रकट को जब्त कर लिया कोई बाल नहीं हमारे सिर मुंडा दिये गए और मुझे खुद को पर्खने के लगभग सभी अवसरों से वंचित कर दिया गया था अश्रम में कोई दरपन नहीं था सिवाए इसके की मुझे बाद में स्टोर रूम में दिखाया जाएगा इसलिए हम भिक्षों को अपनी उपस्थिती पर ध्यान देने से रोका गया एक साधारन आहार खाया जो शायद ही कभी बदलता था फर्श पर बिचाई गई पतली चटाई पर सोता था और एक मात्र संगीत जो हमने सुना वह था मंत्र और घंटिया जो हमारे ध्यान और अनुष्ठानों को विराम देती थी हमने फिल्मे या टीवी शो नहीं देखे और हमें एक सामप्रदाइक शेत्र में साज़ा डेस्क टॉक कम्प्यूटर पर सीमित समाचार और इमेल प्राप्त हुए अंतरिक्ष, शान्ती और मौन के अलावा इन विकर्शनों की जगह कुछ भी नहीं लिया जब हम अपने आसपास की दुनिया की राय, उम्मीदों और दायत्वों को देखते हैं तो हम खुद को सुनना शुरू कर देते हैं उस सन्नाटे में मैं बाहर के शोर और अपनी आवाज में फर्क पहचानने लगा मैं अपने मूल विश्वासों को देखने के लिए दूसरों की धूल जाड सकता था मैंने आपसे वादा किया था कि मैं आपसे अपना सिर मुंदवाने और कपड़े पहनने के लिए नहीं कहूंगा लेकिन आधुनिक दुनिया में हम जागरूकता पैदा करने के लिए खुद को जगह, मौन और शान्ती कैसे दे सकते हैं हम मेंसे अधिकांश लोग बैठकर अपने मूलियों के बारे में नहीं सोचते हैं हम अपने विचारों के साथ अकेले रहना पसंद नहीं करते हमारा जुकाव मौन से बचना है, अपने सिर को भरने की कोशिश करना है, चलते रहना है अधेनों की एक श्रिंखला में वरजीनिया विश्व विद्याले और हारवर्ड के शोधकरताओं ने प्रतिभागियों को केवल 6-15 मिनट अकेले कमरे में बिताने के लिए कहा जिसमें कोई स्मार्ट फोन नहीं, कोई लेखन उपकरण नहीं था, और पढ़ने के लिए कुछ भी नहीं था फिर शोधकरताओं ने उन्हें संगीत सुनने या अपने फोन का उप्योग करने दिया प्रतिभागियों ने नकेवल अपने फोन और संगीत को प्रात्मिक तादी, उनमें से कई ने अपने विचारों के साथ अकेले रहने के बजाए खुद को बिजली के जटके से जपकाने का विकल्प चुना यदि आप हर दिन किसी नेटवर्किंग इविंट में जाते हैं और लोगों को यह बताना होता है कि आप जीवने अपन के लिए क्या करते हैं, तो आप कौन हैं, इस कमी से दूर होना मुश्किल है यदि आप हर रात रियल हाउस वाइवस देखते हैं, तो आप यह सोचने लगते हैं, कि अपने दोस्तों के चहरे पर शराब के गिलास फेंकना नियमित व्यवहार है जब हम अपने जीवन को भर देते हैं, और अपने आपको प्रतिबिम्बित करने के लिए कोई जगह नहीं छोड़ते हैं, तो वे विकर्षन डिफॉल्ट रूप से हमारे मूले बन जाते हैं जब हम वेस्थ होते हैं, तो हम अपने विचारों को सम्बोधित नहीं कर सकते हैं, और अपने दिमाग का पता नहीं लगा सकते हैं नहीं सिर्फ अपने घर में बैठे रहने से कुछ सिखलाँते हैं मैं आपको तीन तरीकों से सुझाव देता हूँ कि आप सक्री रूप से प्रतिबिम्प के लिए जगह बनाएं सबसे पहले दैनिक आधार पर मैं आपको यह सोचने के लिए बैठने की सलाह देता हूँ कि दिन कैसा गुजरा और आप किन भावनाओं को महसूस कर रहे हैं दूसरा महीने में एक बार आप उस बदलाव का अनुमान लगा सकते हैं जो मैंने आश्रम में पाया था किसी ऐसे स्थान पर जाकर आप खुद को एक अलग वातावरन में तलाशने के लिए पहले कभी नहीं गए थे यह किसी पार्क या पुस्तकाले में जाने से लेकर यात्रा करने तक कुछ भी हो सकता है अन्त में किसी ऐसी चीज में शामिल हों जो आपके लिए सार्थक हो एक शोक, एक दान, एक राजनीतिक कारण जगह बनाने का एक और तरीका यह है कि हम इस बात का जाय जा लें कि हमारे पास जो जगह है उसे हम कैसे भर रहे हैं और क्या ये विकल्प हमारे वास्तविक मूल्यों को दर्शाते हैं अपने जीवन का ओडिट करें कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप क्या सोचते हैं कि आपके मूल्य क्या हैं आपके कारे वास्तविक कहानी बताते हैं हम अपने खाली समय के साथ क्या करते हैं यह दर्शाता है कि हम क्या मिहत्व रखते हैं उदाहरण के लिए आप अपने परिवार के साथ समय बिताने को अपने मूलियों की सूची में सबसे उपर रख सकते हैं, लेकिन यदि आप खर्च करते हैं आपका सारा खाली समय गोल्फ खेलना, आपके कारे आपके मूलियों से मिल नहीं खाते और आपको कुछ आत्म प्रेक्षा करने की आवशेक्ता है समय सबसे पहले आई ये आकलन करें कि जब आप सो नहीं रहे हैं या काम नहीं कर रहे हैं तो आप समय कैसे व्यतीत करते हैं शोधकरताओं ने पाया है कि हमारे जीवन के अंत तक हम में से प्रतेक उस्तन 33 साल 20 तर पर जिसमें से 7 साल सोने की कोशिश में बिताए जाएंगे एक साल और चार महीने व्यायाम करने और तीन साल से अधिक समय बिताएंगे चुटी पर अगर आप एक महिला हैं तो आपको तैयार होने में 136 दिन लगेंगे यदि आप पुरुष हैं तो यह संख्या घटकर 46 दिन रह जाती है यह निश्चित रूप से केवल अनुमान हैं लेकिन हमारे दैनिक विकल्प जुड़ते हैं इसे आजमाई अपना समय और इट करें आप निमनलिखित के लिए कितना समय देते हैं इस पर नजर रखने में एक सप्ताह व्यतीत करें परिवार, मित्र, स्वास्थे और स्वयें ध्यान दे की हम सोना, खाना और काम करना छोड़ रहे हैं काम अपने सभी रूपों में सीमाओं के बिना फैल सकता है अगर यह आपके लिए मामला है तो अपनी खुद की परिभाशा निर्धारित करें कि आप कब काम पर आधिकारिक तोर पर हैं और अतिरिक्त कारे को अपनी श्रेनियों में से एक बनाई जिन क्षेत्रों में आप सबसे अधिक समय बिताते हैं वे आपके लिए सबसे अधिक मूलेवान होने चाहिए कहें कि आपकी नौकरी के लिए जितना समय आपके लिए महत्वपूर्ण है, उससे अधिक समय की आवश्यकता है यह एक संकित है कि आपको उस निर्णे को बहुत बारेकी से देखने की जरूरत है आप किसी ऐसी चीज पर समय बिताने का निर्णे ले रहे हैं जो आपको महत्व पूर्ण नहीं लगती उस निर्णे के पीछे क्या मूल्य हैं? क्या आपकी नौकरी से आपकी कमाई अंततह आपके मूल्यों की सेवा कर रही है? मीडिया जब आपने अपना ओडिट किया, तो निस्संदिह आपका काफी समय मीडिया पढ़ने या देखने में व्यतीत हुआ शोधकर्ताओं का अनुमान है, कि ओस्तन हम में से प्रतेक अपने जीवन के 11 वर्ष से अधिक समय टीवी और सोशल मीडिया को देखने में व्यतीत करेगा शायद आपकी मीडिया पसंद आकस्मिक लगती है, लेकिन समय मूल्यों को दर्शाता है मीडिया के कई रूप हैं, लेकिन हम में से ज़्यादातर लोग फिल्मों, टीवी या पत्रिकाओं पर इसे ज़्यादा नहीं कर रहे हैं यह सब उपकर्णों के बारे में है आसानी से आपका आइफोन आपको बताएगा कि आप इसका उप्योग कैसे कर रहे हैं सेटिंग्स के तहट, पिछले सप्ताह के लिए स्क्रीन टाइम रिपोर्ट देखे और आप देखेंगे कि आप सोशल मीडिया, गेम्स, मिल और वेब ब्राउज करने में कितना समय बिताते हैं यदि आप जो देखते हैं, वह आपको पसंद नहीं है, तो आप अपने लिए सीमाय भी निर्धारित कर सकते हैं एंड्रोइड पर आप सेटिंग्स के तहट अपने बैटरी उप्योग को देख सकते हैं फिर मेनों से पूर्ण डिवाइस उप्योग दिखाएं, चुने या फिर आप सोशिल हल फीवर या एम वाई डी डी आई सी टी ओ एमी टी ए आर जैसे एप को डाउनलोड कर सकते हैं पैसे समय की तरह आप उन मूलियों को देखने के लिए खर्च किये गए पैसे को देख सकते हैं, जिनके द्वारा आप जीते हैं घर, आश्रितों, कार, बिल, भोजन और कर्च जैसी आवश्यक्ताओं को छोड़ दें अब अपने विवेकाधीन खर्च को देखें इस महीने आपका सबसे बड़ा निवेश क्या था? कौन से विवेकाधीन शेत्र आपको सबसे अधिक खर्च कर रहे हैं? क्या आपका खर्च आपके लिए सबसे ज्यादा मायने रखता है? हमारे पास अक्सर इसके लायक के बारे में एक अजीब द्रिश्टी कोन होता है जिसका कोई मतलब नहीं है यदि आप एक बार में अपने सभी खर्चों को देखते हैं मैं किसी ऐसे व्यक्ती को सलाह दे रहा था जिसने शिकायत की थीक की परिवार बच्चों के लिए कि हम अपना समय और पैसा कैसे खर्च करते हैं यह कैसे प्रकट होता है कि हम क्या मिहत्व देते हैं 60 मिनट का टीवी शो उडान भर परिवार के साथ 60 मिनट का दो भर का भूजन क्या यह कभी खत्म होगा हर दिन कॉफी की आदद $4 दिन लगभग $1500 वर्ष इसे चाहिए ताजा स्वस्थ भोजन विकल्प अतिरिक्त एक पचास दिन लगभग 5-50 वर्ष इसकी कीमत नहीं है 15 मिनट सोशल मीडिया मी टाइम स्क्रॉल करते हुए 15 मिनट ध्यान कोई समय नहीं आप इसे कैसे देखते हैं यह सब है जब आप एक महीने के खर्च को देखते हैं तो इस बारे में सोचें कि क्या विवेकाधीन खरीदारी लंबी या अल्पकालिक निवेश थी एक बढ़िया डिनर आउट या डांस क्लास वे मनोरंजन के लिए थे या ग्यानोदे के लिए अपने लिए या किसी और के लिए यदि आपके पास जिम की सदसेता है लेकिन इस महीने केवल एक बार गए और शराब पर अधिक खर्च किया तो आपको कुछ पुनर्विचार करना होगा अपने मूलियों को क्योरेट करें सेल्फ ओर्डिट करना आपको उन मूलियों के बारे में बताता है जो डिफॉल्ट रूप से आपके जीवन में आ गए हैं अगला कदम यह तै करना है कि आपके मूले क्या हैं और क्या आपके विकल्प उनके अनुरूप हैं भिक्षु मूल्यों पर विचार करने से आपको अपनी पहचान बनाने में मदद मिल सकती है आश्रम में हमारे शिक्षकों ने समझाया कि उच्च और निम्न मूल्य है उच्च मूल्य हमें खुशी, त्रिप्ती और अर्थ की ओर ले जाते हैं और बढ़ाते हैं निम्न मूल्य हमें चिंता, अवसाद और पीडा की ओर ले जाते हैं गीता के अनुसार ये उच्च मूल्य और गुन हैं निर्भैता, मन की पवित्रता, कृत गेता, सेवा और दान, स्वीकृती, येगे करना, ग्यहन अधेयन, तपस्या, सीधापन, अहिंसा, सत्यता, क्रोध का अभाव, त्याग, द्रिष्टिकुम, संयम दोश खोजने से, सभी जीवित प्रानियों के प्रती करुना, संतुष् ध्यान देर की खुशी और सफलता इन मूल्यों में से नहीं हैं, ये मूल्य नहीं हैं, वे पुरसकार हैं, अंतिम खेल, और हम उन्हें अध्याय चार में आगे संबोधित करेंगे लोब, काम, कुरोध, अहंकार, मोह और एरश्या ये छह निम्न मूल्य हैं निचले मूल्यों का नकारात्मक पक्ष यह है, कि जब हम उन्हें ऐसा करने के लिए जगह देते हैं, तो वे इतनी आसानी से हमें संभाल लेते हैं, लेकिन उल्टा यह है, कि उन्में से बहुत कम हैं या, जैसा कि मेरे शिक्षक गौरांग दास ने हमें याद दिलाया है, खींचने के बजाए हमेशा उपर खींचने के और भी तरीके होते हैं हम मूल्यों के एक समूह को पतली हवा से बाहर नहीं निकाल सकते हैं, और रातों रात व्यापक परिवर्तन नहीं कर सकते हैं इसके बजाए, हम उन जूठे मूल्यों को छोड़ना चाहते हैं, जो हमारे जीवन में जगह भरते हैं आश्रम ने हमें भीक्षों को प्रकृती का निरेक्षन करने का अवसर दिया, और हमारे शिक्षकों ने सभी जीवित चीजों के चक्रों पर हमारा ध्यान आकरशित किया पत्तिया अंकुरित होती हैं, रूपान्तरित होती हैं, और गिरती हैं सरी सरिप, पक्षी और स्तंधारी अपनी खाल, पंक, फर छोड़ देते हैं जाने देना प्रकृती की ले का एक बड़ा हिस्सा है, जैसा की पुनर्जन्म है हम इंसान सामान से चिपके रहते हैं, लोग, विचार, भौतिक संपत्ती, मेरी कांडो की पुस्तक की प्रतिया, यह सोचकर कि इसे शुद्ध करना अप्राकृतिक है लेकिन जाने देना अंतरिक्ष, शाब्धिक रूप से और शान्ती का एक सीधा मार्ग है हम शारीरिक रूप से नहीं तो भावनात्मक रूप से उन लोगों और विचारों से अलग हो जाते हैं, जो हमारे जीवन को भर देते हैं और फिर हम उन प्राकृतिक जुकावों का निरेक्षन करने के लिए समय निकालते हैं, जो हमें मजबूर करते हैं विकल्प हर दिन साथ आते हैं और हम उनमें मूल्यों को बुन्ना शुरू कर सकते हैं जब भी हम कोई चुनाव करते हैं, चाहे वह शादी करने जितना बढ़ा हो या दोस्त के साथ बहस जितना चोटा हो हम अपने मूल्यों से प्रेरित होते हैं चाहे वे उच्चहों या निम्न यदि ये विकल्प हमारे लिए अच्छा काम करते हैं तो हमारे मूल्य हमारे कारियों के अनुरूप है लेकिन जब चीजें काम नहीं करती हैं तो यह फिर से देखने लायक है कि आपने जो निर्ने लिया है उसके कारण क्या हुआ इसे आजमाई पिछले मूल्य आपके द्वारा चुने गए तीन सबसे अच्छे और तीन सबसे खराब विकल्पों पर विचार करें आपने उन्हें क्यों बनाया आपने क्या सीखा आपने इसे अलग तरीके से कैसे किया होगा उपर दिये गए इसे आजमाई के अपने उत्तरों पर करीब से नजर डाले उनमें आपके मूले दबे हुए है आपने चुनाव क्यों किया हो सकता है कि आप सही या गलत व्यक्ति के साथ इसी कारण से रहे हो क्योंकि आप प्यार को मिहत्व देते हैं या हो सकता है कि आप देश भर में चले गए क्योंकि आप एक बदलाव चाहते थे अंतरनिहित मूले साहसिक हो सकता है अब भविषय के लिए भी यही काम करें देखने के लिए अपने सबसे बड़े लक्षे देखें अगर वे अने लोगों, परमपरा या मीडिया द्वारा संचालित विचारों से प्रेरित हैं कि हमें कैसे जीना चाहिए इसे आजमाए मूल्य चालित निर्ने अगले सप्ताह के लिए जब भी आप किसी गैर जरूरी पर पैसा खर्च करते हैं या योजना बनाते हैं कि आप अपना खाली समय कैसे व्यतीत करेंगे रुके और सोचें इस विकल्प के पीछे क्या मूल्य है यह केवल एक सेकंड लेता है, विचार का एक फ्लेश आदर्श रूप से यह क्षणिक विराम सहज हो जाता है जिससे आप इस बारे में सचेत चुनाव कर रहे हैं कि आपके लिए क्या मायने रखता है और आप इसे कितनी उर्जा देते हैं फिल्टर O.E.O.S. उन्हें ब्लॉक न करें एक बार जब आप विचारों, अपेक्षाओं और दायत्वों O.E.O. के शोर को छान लेते हैं तो आप दुनिया को अलग नजरों से देखेंगे अगला कदम दुनिया को वापस अंदर बुला रहा है जब मैं आपसे बाहरी प्रभावों को दूर करने के लिए कहता हूं तो मैं नहीं चाहता कि आप पूरी दुनिया को अनिश्चित काल के लिए ट्यून करें आपका भिक्षु मन अन्य लोगों से सीख सकता है और सीखना चाहिए चुनोती यह है कि अपने आपसे सरल प्रशन पूछ कर ऐसा होश पूर्वक किया जाए मैं परिवार, दोस्तों या सहकर्मियों में किन गुनों की तलाश प्रशन सा करता हूँ क्या वे विश्वास, आत्म विश्वास, द्रेल संकल्प, इमानदारी हैं वे जो भी हों, ये गुन, वास्तव में, हमारे अपने मूले हैं उनहीं स्थलों का उप्योग करना चाहिए, जिनका उप्योग हमें अपने जीवन के माध्यम से मार्गदर्शन करने के लिए करना चाहिए जब आप अकेले नहीं होते हैं, तो अपने आपको ऐसे लोगों से घेर लें, जो आपके मूलियों के अनुकूल हों यह एक ऐसे समुदाय को खोजने में मदद करता है जो दर्शाता है कि आप कौन बनना चाहते हैं एक ऐसा समुदाय जो आपके इच्छित भविशे की तरह दिखता है याद रखें कि कौलेज के अपने अंतिम वर्ष के दोरान मेरे लिए एक साधू की तरह रहना कितना कठिन था और अब मेरे लिए लंदन में रहना मुश्किल है जिन लोगों के साथ मैं बड़ा हुआ और उनके जीने के तरीके से गिरे हुए मैं सोने, गपशप करने, दूसरों का न्याय करने के लिए ललचाता हूँ एक नई संस्कृती ने मुझे खुद कोफेर से परिभाशित करने में मदद की और एक और नई संस्कृती ने मुझे अपने रास्ते पर चलते रहने में मदद की हर बार जब आप घर जाते हैं या कोई अलग काम करते हैं या नए रिष्टे की शुरुआत करते हैं तो आपके पास खुद को फिर से स्थापित करने का एक सुनहरा अवसर होता है कई अधेयनों से पता चलता है कि जिस तरह से हम अपने आसपास की दुनिया से संबंधित हैं वह संक्रामक है मैसाचुसेट्स शहर में रहने वाले लोगों के 20 साल के एक अधेयन से पता चला है कि खुशी और अवसाद दोनों सामाजिक दाइरे में फैल गए हैं अगर कोई दोस्त जो आपसे एक मील के दाइरे में रहता है खुश हो जाता है तो आपके भी खुश होने की संभावना 25 प्रतिशत बढ़ जाती है अगले दरवाजे वाले पडोसियों के साथ प्रभाव अधिक बढ़ जाता है आप अपने आपको किसके साथ गेरते हैं? आपको अपने मूलियों पर ठिके रहने और अपने लक्षियों को प्राप्त करने में मदद करता है आप एक साथ बढ़ते हैं यदि आप 2,45 मेराथन दोड़ना चाहते हैं तो आप 4,45 दोडने वाले लोगों के साथ प्रशिक्षन नहीं लेते हैं यदि आप अधिक आध्यात्मिक बनना चाहते हैं तो अन्य आध्यात्मिक लोगों के साथ अपने अभ्यास का विस्तार करें यदि आप अपना व्यवसाय बढ़ाना चाहते हैं तो स्थानिय चैंबर ओफ कॉमर्स या व्यापार मालिकों के एक ओनलाइन समूह में शामिल हों जो इसी तरह की सफलता की ओर प्रेरिथ होते हैं यदि आप एक अधिक काम करने वाले मातापिता हैं जो अपने बच्चों को अपनी प्रात्मिक्ता बनाना चाहते हैं तो अन्य मातापिता के साथ संबंध विक्सित करें जो अपने बच्चों को प्रात्मिक्ता देते हैं, ताकि आप समर्थन और सलाह का आदान प्रदान कर सकें बेहतर अभी तक, जहां संभव हो, समूहों को पार करें, परिवार उन्मुख आध्यात्मिक उद्यमियों के साथ संबंधों को बढ़ावा दें जो मैं राथन दोड़ते हैं ठीक है, मैं मजाक कर रहा हूँ, फिर भी आज की दुनिया में जहां हमारे पास पहले से कहीं ज्यादा कनेक्ट होने के तरीके हैं LinkedIn और Meetup जैसे प्लेटफोर्म और Facebook ड्रूप जैसे टूल आपके जनजाती को ढूंधना पहले से कहीं ज्यादा आसान बनाते हैं यदि आप प्यार की तलाश में हैं, तो ऐसे स्थानों की तलाश करें जो मूल्य चालित हों, जैसे सेवा के अवसर, फिटनेस या खेल गती विधिया, किसी ऐसे विशे पर व्याख्यान की एक श्रिंखला जिसमें आपकी रुची हो यदि आप सुनिश्चित नहीं हैं, कि आपके मूल्यों के संबंध में अने लोग कहां फिट होते हैं, तो अपने आप से एक प्रशन पूछें, जब मैं इस व्यक्ती या समूह के साथ समय बिताता हूं, तो क्या मुझे ऐसा लगता है, कि मैं जो बनना चाहता हूं, उसके क नहीं है, कि मैंने कभी ऐसा किया है, बनाम सार्थक बातचीत में संगलगन होना जो आपके जीवन की गुनवत्ता में सुधार करता है, या उत्तर अधिक असपश्ट हो सकता है, उनके साथ समय बिताने के बाद चिडचिडापन या मानसिक फजीहत जैसी भावना, उन लोग के आसपास रहना अच्छा नहीं लगता जो हमारा समर्थन नहीं करते या हमारी बुरी आदतों को सामने नहीं लाते, इसे आजमाए, सहयोगी लेखा परीक्षा, एक सप्ताह के दोरान, उन लोगों की सूची बनाए जिनके साथ आप सबसे अधिक समय बिताते हैं, उन मूल मूलियों के साथ सबसे अधिक निक्टता से जुड़े हुए हैं, आप किस से बात करते हैं, आप क्या देखते हैं, आप अपने समय के साथ क्या करते हैं, ये सभी सरोत मूलियों और विश्वासों को आगे बढ़ाते हैं, यदि आप अपने मूलियों पर सवाल किये बिना सि अगले दिन जा रहे हैं, तो आप हर उस चीज से प्रभावित होंगे, जो आपके परिवार से लेकर मार्केटिंग पेशेवरों की भीड तक आपको सोचना चाहती है। मैं खुद को हर समय स्टोर रूम में उस पल की याद दिलाता हूं। मेरे दिमाग में एक विचार आता है, और मैं खुद से पूछता हूं, क्या यह मेरे चुने हुए मूलियों या दूसरों ने मेरे लिए चुने गए मूलियों पर फिट बैठता है। यह धूले या मैं हूं। जब आप अपने आपको जगह और शान्ती देते हैं, तो आप धूल साफ कर सकते हैं, और खुद को दूसरों की आँखों से नहीं, बलकि भीतर से देख सकते हैं। अपने मूलियों की पहचान करना और उन्हें मार्गदर्शन देना आपको बाहरी प्रभावों को फिल्टर करने में मदद करेगा। अगले अध्याय में ये कौशल आपको अवांचित मनोवरित्तियों और भावनाओं को चानने में मदद करेंगे। दो, नकारात मक्ता, दुष्ट राजा भूखा चला जाता है। दूसरों के दुख पर अपनी खुशी का निर्मान करना असंभव है। दैसाकू इकेदा, मेरे कॉलेज के तीसरे वर्ष के बाद की गर्मी है। मैं आश्रम में एक महीना बिता कर लोटा हूँ और अब एक फाइनेंस फर्म के लिए इंटरनशिप कर रहा हूँ। मैं अपने कुछ सहयोगियों के साथ दो भर का भोजन कर रहा हूँ। हमने सेंदविच पकड़ लिये हैं और उन्हें इमारत के सामने कंक्रीट के आंगन में ले आए हैं। जहां निचली दीवारे कड़ी मेहनत से पार करती हैं और सूट में युवा लोग तेजी से दो भर का भोजन करते हैं। गर्मी की धूप में डीफ्रोस्टिंग करते हैं अतिवातानु कूलित भवन में लोटने से पहले। मैं पानी से बाहर एक साधु हूँ। क्या आपने गेबे के बारे में सुना। मेरा एक दोस्त जोर से कानाफूसी में कहता है। साजेदारों ने उसकी प्रस्तुती को तोड़ दिया। वह यार एक और दोस्त सिर हिलाते हुए कहता है। वह तेजी से डूब रहा है। मैं गौरांगदास की कक्षा में वापस आता हूँ जिसे मन का कैंसर, तुलना करना, शिकायत करना, आलोचना करना कहा जाता है। कक्षा में हमने गपशप सहित नकारात्मक विचारों की आदतों के बारे में बात की। हमने जो अभ्यास किया उनमें से एक यह था कि हमने जो भी आलोचना की या सोचा था, उसका मिलान कर रहे थे। प्रतेक के लिए हमें उस व्यक्ति के बारे में दस अच्छी बातें लिखनी थी। यह कठिन था। हम एक साथ रह रहे थे, करीब त्वार्टर में। मुद्दे सामने आए, उनमें से ज़्यादातर छोटे थे। एक साधू के स्नान का उसत समय चार मिनट था। जब बारिश के समय एक लाइन होती थी, तो हम इस पर दाम लगाते थे कि कौन ज्यादा समय ले रहा है। यह था। एक मात्र सट्टा हमने किया। क्योंकि भिक्षू और हालांकी खराटे लेने वालों को उनके अपने कमरे में भेज दिया गया था। कभी कभी नए चिकित सक उभरे और हमने उनके खराटों को मोटर साइकल के पैमाने पर रेट किया। यह भिक्षू एक वेस्पा है। वह हारले डेविडसन है। मैं अभ्यास के माध्यम से चला गया। कर्तवे प्रायनता से हर आलोचना को ध्यान में रखते हुए मैंने परची दी। प्रतेक के आगे मैंने दस सकारात्मक गुन लिखे। अभ्यास के बिंदू को समझना मुश्किल नहीं था हर व्यक्ती बुरे से ज़्यादा अच्छा था लेकिन इसे प्रिष्ट पर देखकर अनुपात कम हो गया। इससे मुझे अपनी कमजोरियों को अलग तरह से देखने में मदद मिली। मैंने अपनी गलतियों को अपनी ताकत के खिलाफ संतुलित किये बिना उन पर ध्यान के इंदृत करने की कोशिश की। जब मैंने खुद को आत्म आलोचनात्मक पाया, तो मैंने खुद को याद दिलाया कि मुझे में भी सकारात्मक गुन हैं। अपने नकारात्मक गुनों को संदर्ब में रखने से मुझे अपने आप में उसी अनुपात को पहचानने में मदद मिली, कि मैं बुरे से ज्यादा अच्छा हूँ। हमने कक्षा में इस फीडबैक लूप के बारे में बात की, जब हम दूसरों की आलोचना करते हैं, तो हम मदद नहीं कर सकते, लेकिन अपने आप में बुराई को नोटिस कर सकते हैं। लेकिन जब हम दूसरों में अच्छाई तलाशते हैं, तो हमें खुद में भी अच्छाई नजर आने लगती है। दीवार पर मेरे बगल में बैठा आदमी मुझे मेरी श्रद्धा से बाहर निकालता है। तो आपको लगता है कि वह ठिकेगा। हम जिस बारे में बात कर रहे हैं, उसका ट्रेक्ट खो दिया है। कौन? मैं पूछता हूँ। गेबे उसे पहली जगह में काम पर नहीं रखा जाना चाहिए था। ओह, मुझे नहीं पता, मैं कहता हूँ। एक बार जब मैंने आश्रम में समय बिताया, तो मैं गपशप के प्रती बहुत समवेदनशील हो गया। मुझे मुखे रूप से सकारात्मक उर्जा के साथ बात चीत करने की आदत हो गई थी। जब मैं पहली बार दुनिया में वापस आया, तो मैं अजीब तरह से चुप था। मैं नैतिकता पुलिस नहीं बनना चाहता था, लेकिन मैं भी भाग नहीं लेना चाहता था। जैसा कि बुद्ध ने सलाह दी थी, अपना ध्यान इस बात पर न दे कि दूसरे क्या करते हैं, या क्या करने में अस्फल होते हैं, आप जो करते हैं, या करने में अस्फल होते हैं, उसे दें। मैंने जल्दी से, ओह, मुझे यकीन नहीं है। या मैंने कुछ नहीं सुना जैसी बातें कहने लगी फिर मैं बातचीत को कुछ और सकारात्मक में बदल दूंगा क्या आपने सुना है कि उन्होंने मैक्स को रुकने के लिए कहा है मैं उसके लिए स्थितियों में गपशप का मिहत्व है यह समाज को स्वीकारे व्यवहार को विनियमित करने में मदद करता है और हम अक्सर इसका उपयोग यह देखने के लिए करते हैं कि क्या अन्य लोग अन्य लोगों के व्यवहार और इसलिए हमारे मूलियों के बारे में हमारे निर्नेयों से सहमत हैं लेकिन इन सवालों पर बात चीत करने के बेहतर तरीके हैं अधिक अक्सर हम दूसरों को नीचा दिखाने के लिए गपशप का उपयोग करते हैं जो हमें उनसे श्रेश्ट महसूस करा सकता है और या समूह में हमारी स्थिती को मजबूत कर सकता है मेरे कुछ दोस्तों और सहकर्मियों ने मेरे साथ गपशप करना बंद कर दिया इसके बजाए हमारे बीच वास्तविक बात चीत हुई कुछ ने मुझ पर अधिक भरोसा किया यह महसूस करते हुए कि चुनकि मैंने उनके साथ गपशप नहीं की इसलिए मैं उनके बारे में गपशप नहीं करूंगा अगर ऐसे लोग थे जो सोचते थे कि मैं सिर्फ सादा उबाऊं था ठीक है मुझे उनके बारे में कहने के लिए कुछ भी बुरा नहीं है नकारात मक्ता हर जगह है तुम उठे आपके बाल भयानक लग रहे है आपका साथी शिकायत करता है कि आप कौफी से बाहर है काम करने के रास्ते में कुछ ग्राइवर जो टेक्स्टिंग कर रहे हैं आपको प्रकाश की याद आती है रेडियू पर खबर कल से भी बदतर है आपका सहकर्मी आपको फुसफुसाता है कि कैंडेस फिर से बीमार होने का नाटक कर रहा है हर दिन हम पर नकारात मत्ता का हमला होता है कोई आश्चरे नहीं कि हम मदद नहीं कर सकते लेकिन इसे बाहर निकालने के साथ साथ इसे प्राप्त भी कर सकते हैं हम छोटी छोटी खुशियों के बजाए दिन के दर्द और दर्द की रिपोर्ट करते हैं। हम अपने पड़ोसियों से अपनी तुलना करते हैं, अपने साथियों के बारे में शिकायत करते हैं, पीट पीछे अपने दोस्तों के बारे में ऐसी बातें कहते हैं जो हम उनके चेहरे से कभी नहीं कहेंगे सोशल मीडिया पर लोगों की आलोचना करते हैं, बहस करते हैं, धोखा देते हैं, यहां तक की गुस्से में भी फूट पड़ते हैं यह नकारात्मक बक्तवास उस दोरान भी होती है, जिसे हम अच्छे दिन मान सकते हैं, और यह किसी की योजना का हिस्सा नहीं है मेरे अनुभव में कोई भी नहीं उठता और सोचता है, आज मैं अन्य लोगों के लिए या उनके बारे में कैसे मतलबी हो सकता हूँ या मैं आज दूसरों को बुरा महसूस करा कर खुद को बेहतर कैसे महसूस करा सकता हूँ फिर भी नकारात्मक अक्सर भीतर से आती है हमारे पास तीन मुखे भावनात्मक जरूरते हैं, जिन्हें मैं शान्ती, प्रेम और समझ के रूप में सोचना पसंद करता हूँ धन्यवाद निकलोव और एल्विस कॉस्टेलो नकारात्मक्ता, बातचीत, भावनाओं और कारियों में अकसर तीन जरूरतों में से एक के लिए खत्रे से उत्पन्न होती है एक डर्ग की बुरी चीजे होने वाली है शान्ती की हानी, प्यार नहोने का डर, प्यार की हानी या अनादर होने का डर, समझ का नुकसान इन आशंकाओं से सभी प्रकार की अन्य भावनाए उत्पन्न होती हैं अभिभूत, असुरक्षिद, आहर, प्रतिस्पर्धी, जरूर्तमंद और इसी तरह की भावनाए ये नकारात्मक भावनाए शिकायतों, तुलनाओं और आलोचनाओं और अन्य नकारात्मक व्यवहारों के रूप में हमारे अंदर से निकलती हैं उन ट्रोल्स के बारे में सोचिये जो सोशल मीडिया पर अपने निशाने पर गलत इच्छा रखते हुए गोता लगाते हैं शायद उनका डर यह है कि उनका सम्मान नहीं किया जाता है और वे महत्वपूर्ण महसूस करने के लिए ट्रोलिंग की ओर रुख करते हैं या शायद उनकी राजनीतिक माननेताएं पैदा कर रही हैं दर है कि उनकी दुनिया असुरक्षित है या हो सकता है कि वे सिर्फ निमनलिखित बनाने की कोशिश कर रहे हो निश्चित रूप से दुनिया में हर ट्रोल को प्रेरित नहीं करता है एक अन्य उदाहरन के लिए हम सभी के मित्र हैं जो एक कैच अप फोन कॉल को अपनी नौकरी अपने साथी अपने परिवार का वर्णन करते हुए एक अन्तहीन वेंट सत्र में बदल देते हैं क्या गलत है? क्या अनुचित है? क्या कभी नहीं बदलने वाला है? इन लोगों के लिए कुछ भी कभी भी सही नहीं होता है यह व्यक्ति अपने डर को व्यक्त कर रहा होगा कि बुरी चीजें होने जा रही हैं उनकी शान्ती और सुरक्षा की मुख्य आवशेक्ता को खत रहे बुरी चीजें होती हैं हमारे जीवन में हम सभी किसी न किसी समय पीडित होते हैं चाहे हम नसलिय रूप से प्रोफाइल किये जा रहे हो या ट्रैफिक में कटे हुए हो लेकिन अगर हम पीडित मानसिक्ता को अपनाते हैं तो हम हकदार होने और स्वार्थी विवहार करने की अधिक संभावना रखते हैं स्टैनफोर्ड मनोवै ग्यानिकों ने एक 104 विश्यों को लिया और उन्हें दो समूहों में से एक को सौंप दिया एक ने उस समय के बारे में एक छोटा निबंद लिखने के लिए कहा जब वे उब गए थे और दूसरे ने उस समय के बारे में लिखने के लिए कहा था जब जीवन अनुचित लग रहा था या जब उन्होंने महसूस किया था कि गलत या किसी के द्वारा अपमानित किया गया बाद में प्रतिभागियों से पूछा गया कि क्या वे शोधकर्ताओं को एक आसान काम में मदद करना चाहते हैं जिन लोगों ने उस समय के बारे में लिखा था जब उनके साथ अन्याय हुआ था शोधकर्ताओं की मदद करने की संभावना 26 प्रतिशत कम थी इसी तरह के एक अधेयन में पीडित मानसिक्ता के साथ पहचाने जाने वाले प्रतिभागियों में नकेवल बाद में स्वार्थी द्रिष्टी कों व्यक्त करने की अधिक संभावना थी बलकि उनके पीछे कच्रा छोड़ने और यहां तक की प्रयोग करने वालों की कलम लेने की भी अधिक संभावना थी नकारात मक्ता संक्रामक है हम सामाजिक प्राणी हैं, जो जीवन में हम जो कुछ भी चाहते हैं, शान्ती, प्रेम और समझ उस समूह से प्राप्त करते हैं, जो हम अपने आसपास इकटखा करते हैं हमारा दिमाग सद्भाव और असहमती दोनों के लिए स्वचालित रूप से समायोजित हो जाता है हम पहले ही बात कर चुके हैं, कि कैसे हम अनजाने में दूसरों को खुश करने की कोशिश करते हैं कैर, हम भी दूसरों से सहमत होना चाहते हैं अनुसंधान ने साबित कर दिया है कि अधिकांश मनुष्य सामाजिक अनुरूपता को इतना मिहत्व देते हैं कि वे अपनी प्रतिक्रियाओं को बदल देंगे यहां तक कि उनकी धारनाई समूह के साथ संग्रेखित करने के लिए तब भी जब समूह सपष्ट रूप से गलत हो. 1950 के दशक में सोलोमन एश ने कॉलेज के छात्रों के समूहों को इकठा किया और उन्हें बताया कि वे एक द्रिष्टी परीक्षन कर रहे हैं. पकड यह थीक की प्रतेक समूह में एक व्यक्ती को छोड़ कर हर कोई एक अभिनेता था, परीक्षन का विशय. एश ने प्र पश्ट रूप से लक्षे रेखा के समान लंबाई की थी. छात्रों से पूछा गया कि कौन सी रेखा लक्षे रेखा की लंबाई से मिल खाती है. कभी अभिनेताओं ने सही जवाब दिया तो कभी जानबूज कर गलत जवाब दिया. प्रतेक मामले में वास्तविक अधेयन प्रतिभागी ने अंतिम उत्तर दिया. सही उत्तर स्पष्ट होना चाहिए था. लेकिन अभिनेताओं से प्रभावित होकर लगभग 75 प्रतिशत विश्यों ने कम से कम एक बार गलत प्रतिक्रिया देने के लिए भीड का अनुसरन किया. इस घटना को ग्रूप थिंक पूर के आराम में मौज करना ज्यादा पसंद करेगा. यह कोई बुरी बात नहीं है, यदि हम भिक्षों से गिरे हुए हैं, कहते हैं. लेकिन अगर हम गपशप, संघर्ष और नकारातमक्ता से गिरे हुए हैं, तो हम दुनिया को उन शब्दों में देखना शुरू कर देते हैं, जैसे कि एश के लाइन प्रयोग में अपनी आंखों के खिलाफ जाने वाले लोग, समझोते की प्रवृत्ती का हमारे जीवन पर बहुत बड़ा प्रभाव पढ़ता है. यह एक कारण है कि शिकायत की संस्कृती में हम मैदान में शामिल हो जाते हैं, और जितनी अधिक नका नकारात्मकता हमें गेरती है, हम उतने ही नकारात्मक होते जाते हैं. हमें लगता है कि शिकायत करने से हमें अपने क्रोध को संसाधित करने में मदद मिलेगी, लेकिन शोध इस बात की पुष्टी करता है कि जो लोग वेंटिंग के बाद बेहतर महसूस करने की रिपोर्ट करते हैं वे अभी भी उन लोगों की तुलना में अधिक आकरामक पोस्ट ग्रिप हैं जो वेंटिंग में संगलगन नहीं थे मंदिर की लंदन चौकी भक्ति वेदान्त मनोर में एक साधू था जिसने मुझे पागल कर दिया अगर मैंने उस से पूछा कि वह सुबह कैसा है तो वह मुझे बताएगा कि वह कितनी बुरी तरह सोया था और किसकी गलती थी उन्होंने शिकायत की की खाना खराब था और फिर भी परियाप्त नहीं था यह अथक मोखिक दस्त था इतना नकारातमक की मैं उसके आसपास कभी नहीं रहना चाहता था तब मैंने स्वयम को अनभिक्षों से उसकी शिकायत करते हुए पाया और इसलिए मैं वही बन गया जिसकी मैं आलोचना कर रहा था शिकायत संक्रामक है और उसने इसे मुझे पास कर दिया अधेनों से पता चलता है कि मेरी जैसी नकारातमक ता या दरिच्छिक असंबद लोगों के प्रती आकराम कता बढ़ा सकती है और यह कि आपका दृष्टिकों जितना अधिक नकारातमक होगा भविशे में आपके नकारातमक रविये की संभावना उतनी ही अधिक होगी अधेनों से यह भी पता चलता है कि लंबे समय तक तनाव जैसे कि शिकायत से उत्पन्न वास्तव में आपके हिप्पो केमपस को सिकोड़ता है यह आपके मस्तिष्क का वह शेत्र है जो तर्क और स्मृती को प्रभावित करता है कोर्टिसोल वही तनाव हार्मोन जो हिप्पो केमपस पर एक टोल लेता है आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को भी खराब करता है और इसके कई हानिकारक प्रभाव होते है मैं हर किसी को दोश नहीं दे रहा हूँ नकारात्मकता पर बीमारी लेकिन अगर सकारात्मक बने रहना मेरी सर्दी जुकाम में से एक को भी रोक सकता है तो मैं इसके लिए तैयार हूँ नकारात्मक लोगों के प्रकार नकारात्मक व्यवहार हमें इतने लगातार गेरे रहते हैं कि हम उनके अभ्यस्त हो जाते हैं इस बारे में सोचें कि क्या आपके जीवन में निम्नलिखित में से कोई है शिकायत करता फोन पर दोस्त की तरह जो समाधान की तलाश किये बिना अंतहीन शिकायत करते हैं जीवन एक ऐसी समस्या है जिसे सुलजाना नामुम्किन नहीं तो मुश्किल जरूर होगा रद्द करने वाले जो तारीफ लेते हैं और उसे स्पिन करते हैं आप आज अच्छे दिखते हैं बन जाता है आपका मतलब है कि मैं कल बुरा लग रहा था हता है जो सोचते हैं कि दुनिया उनके खिलाफ है और अपनी समस्याओं को दूसरों पर दोश देते हैं आलोचक, जो दूसरों को या तो एक अलग राय रखने या एक नहीं होने के लिए आंकते हैं, उनके द्वारा किये गए किसी भी विकल्प के लिए जो आलोचक ने किया होगा उससे अलग है कमांडर, जो अपनी सीमा का एहसास करते हैं, लेकिन सफल होने के लिए दूसरों पर दबाव डालते हैं वे कहेंगे, आपके पास मेरे लिए कभी समय नहीं है, भले ही वे वेस्थ हों प्रतियोगी, जो खुद की तुलना दूसरों से करते हैं, खुद को या अपनी पसंद को बेहतर बनाने के लिए नियंत्रित और हेरफेर करते हैं वे इतने दर्द में हैं, कि दूसरों को नीचे गिराना चाहते हैं अक्सर हमें इन लोगों के इर्दगिर्द अपनी सफलताओं को कम करना पड़ता है, क्योंकि हम जानते हैं, कि वे उनकी सराहना नहीं कर सकते नियंत्रिक, जो निग्रानी करते हैं, और यह निर्देशित करने का प्रयास करते हैं, कि उनके मित्र या साथी कैसे समय व्यतीत करते हैं, और किसके साथ, और वे क्या विकल्प चुनते हैं आप इस सूची के साथ मजे कर सकते हैं, यह देखते हुए कि क्या आप किसी को प्रतेक प्रकार के फिट होने के बारे में सोच सकते हैं लेकिन इसका असली मुद्दा यह है, कि जब वे आप पर आते हैं, तो इन विवहारों को नोटिस और फ्रेम करने में आपकी सहायता करें यदि आप सभी को नकारातमत्ता के एक ही बॉक्स में डालते हैं, वे बहुत परेशान हैं, तो आप यह तै करने के करीब नहीं हैं, कि प्रतेक रिष्टे को कैसे प्रबंधित किया जाए जिस दिन मैं इंग्लेंड से यात्रा कर रहे छह अन्ग नए भिक्षों के साथ आश्रम गया, उन्होंने हमें अपने नए घर को एक अस्पताल के रूप में सोचने के लिए कहा, जहां हम सभी रोगी थे साधू बनना, भौतिक जीवन से विरक्त होना, अपने आप में एक उपलब्धी के रूप में नहीं देखा गया था इसका सीधा सा मतलब था कि हम उपचार के एक ऐसे स्थान पर भरती होने के लिए तयार थे जहां हम आत्मा की बीमारियों को दूर करने के लिए काम कर सकते थे जिसने हमें संक्रमित किया और हमें कमजोर किया जैसा कि हम सभी जानते हैं, कि अस्पताल में दॉक्टर भी बीमार हो जाते हैं, कोई भी प्रतिरक्षा नहीं है वरिष्ट भिक्षों ने हमें याद दिलाया कि हर किसी की अलग अलग बीमारिया थी, हर कोई अभी भी सीख रहा था और जिस तरह हम किसी और की स्वास्थे समस्याओं का न्याय नहीं करेंगे उसी तरह हमें किसी ऐसे व्यक्ती का न्याय नहीं करना चाहिए जिसने अलग तरह से पाप किया हो गौरांग दास ने इस सलाह को संक्षिप्त रूपक रूप में दोहराया कि हम अक्सर खुद को याद दिलाते थे कि दूसरों के प्रती नकारात्मक विचार न रखें, किसी को अलग बीमारी से न आंकें किसी से भी परफेक्ट होने की उम्मीद न करें यह मत सोचो कि तुम परिपूर्ण हो नकारात्मक विवहार को आंकने के बजाए हम आरोप को बेहसर करने की कोशिश करते हैं या इसे सकारात्मक पर भी उलट देते हैं एक बार जब आप पहचान लेते हैं कि शिकायत करता समाधान की तलाश में नहीं है तो आप महसूस करते हैं कि आपको उन्हें प्रदान करने की आवश्यक्ता नहीं है यदि कोई कमांदर कहता है आप मेरे लिए बहुत वेस्ट हैं तो आप कह सकते हैं क्या हमें ऐसा समय निकालना चाहिए जो हम दोनों के लिए काम करें रिवर्स बाहरी नकारात्मकता स्थिती में हमारी भूमिका के बारे में स्पष्ट निर्ने लेने के लिए उपरोक्त श्रेनिया हमें नकारात्मक व्यक्ती से दूर जाने में मदद करती है भिक्षू का तरीका है जड़ तक खोदना, निदान करना और स्थिती को स्पष्ट करना ताकि आप इसे केवल अपने आपको समझा सकें आईए इस द्रिष्टिकों का उप्योग नकारात्मक लोगों से निपटने के लिए रननीतियों को परिभाशित करने के लिए करें वास्तव में पल के भावनात्मक प्रभार से खुद को दूर करने के लिए एक कदम पीछे हट कर कैथोलिक भिक्षु फादर थौमस कीटिंग ने कहा ऐसा कोई आदेश नहीं है जो कहता है कि जिस तरह से दूसरे लोग हमारे साथ विवहार करते हैं उससे हमें परेशान होना पड़ता है हमारे परेशान होने का कारण यह है कि हमारे पास एक भावनात्मक कारेकरम है जो कहता है यदि कोई मेरे लिए बुरा है तो मैं खुश नहीं हो सकता या अपने बारे में अच्छा महसूस नहीं कर सकता और परेशान होने से इनकार करते हैं हम शाब्दिक रूप से नहीं बलकि भावनात्मक रूप से दूर हो जाते हैं और स्थिती को ऐसे देखते हैं जैसे हम इसके बीच में नहीं है हम इस दूरी के बारे में और बात करेंगे जिसे टुकडी कहा जाता है अगले अध्याय में अभी के लिए मैं कहूंगा कि यह हमें बिना निर्ने के समझने में मदद करता है नकारात्मक्ता एक विशेश्टा है किसी की पहचान नहीं किसी व्यक्ति का वास्तविक स्वरूप बादलों द्वारा छिपाया जा सकता है लेकिन सूरे की तरह वह हमेशा मौजूद रहता है और बादल हम मेंसे किसी को भी मात दे सकते हैं हमें इसे समझना होगा जब हम उन लोगों के साथ विवहार करते हैं जो नकारात्मक उर्जा को बाहर निकालते हैं जैसे हम नहीं चाहते कि कोई हमारे सबसे बुरे पलों से हमें आंकें, हमें सावधान रहना चाहिए कि हम दूसरों के साथ ऐसा न करें। जब कोई आपको चोट पहुचाता है, तो ऐसा इसलिए होता है, क्योंकि वे आहत होते हैं, उनकी चोट बस छलक रही है, उन्हें सहायता चाहिए। और जैसा कि दलाई लामा कहते हैं, यदि आप कर सकते हैं, तो दूसरों की मदद करें, यदि आप ऐसा नहीं कर सकते हैं, तो कम से कम उन्हें नुकसान न पहुंचाएं। वापस धीरे धीरे दूर, समझ की स्थिती से, हम नकारात्मक उर्जा को दूर करने के लिए बेहतर धंग से सुसजजित हैं, सबसे सरल प्रतिक्रिया धीरे धीरे पीछे हटना है। The Heart of the Buddhaj Teaching में, थिच नठान, एक बौध्ध भिक्षु, जिसे Mindfulness का जनक कहा जाता है, लिखते हैं, जाने देना हमें स्वतंत्रता देता है, और स्वतंत्रता खुशी के लिए एक मात्र शर्थ है। अगर हमारे दिल में हम अभी भी किसी भी चीज से चिपके रहते हैं, क्रोल्द, चिंता या संपत्ती हम स्वतंत्र नहीं हो सकते। मैं आपको नकारात्मक विचारों और भावनाओं के भौतिक ट्रिगर्स को शुद्ध करने या उनसे बचने के लिए प्रोचसाहित करता हूं, जैसे कि स्वेट शर्थ आपके पूर्व ने आपको दिया था या कॉफी शॉप जहां आप हमेशा एक पूर्व मित्र से मिलते हैं, यदि आप शारीरिक रूप से जाने नहीं देते हैं, तो आप भावनात्मक रूप से जाने नहीं देंगे, लेकिन जब परिवार का कोई सदसे, कोई मित्र या सहकर्मी शामिल होता है, तो खुद को दूर करना अकसर कोई विकल्प नहीं होता है, या पहली प्रतिक्रि नहीं होती है, जिसे हम देना चाहते हैं। हमें अनिरनीतियों का उप्योग करने की आवशेक्ता है। 25-75 सिध्धान, अपने जीवन में हर नकारात्मक व्यक्ति के लिए तीन उत्थान करने वाले लोग हैं। मैं अपने आपको ऐसे लोगों से गेरने की कोशिश करता हूँ जो किसी तरह से मुझसे बेहतर हैं, खुश, अधिक आधियात्मिक, जीवन में, खेलों की तरह, बेहतर खिलाडियों के आसपास रहना आपको आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करता है। मेरा मतलब यह नहीं है कि आप इसे इतना शाब्धिक रूप से लें कि आप अपने प्रतेक मित्र को नकारात्मक या उत्थानशील करार दें, बलकि इस भावना का लक्षे रखें कि आपका कम से कम 75 प्रतिशत समय ऐसे लोगों के साथ व्यतीत हो जो आपको नीचे लाने के बजाए आपको प्रेरित करते हैं, दोस्ती को एक उत्थानशील आदान प्रदान बनाने में अपनी भूमी का निभाएं, केवल उन लोगों के साथ समय न बिताएं जिन्हें आप प्यार करते हैं, उनके साथ आगे बढ़ें, क्लास लें, किताब पढ़ें, वरकशोप करें संग समुदाय के लिए संस्कृत शब्द है, और यह एक शरण का सुझाव देता है, जहां लोग एक दूसरे की सेवा करते हैं, और प्रेरित करते हैं समय आवंटित करें यदि आप इसे दूर नहीं कर सकते हैं, तो नकारात्मक्ता को कम करने का एक और तरीका यह है, कि आप किसी व्यक्ति को उसकी उर्जा के आधार पर कितना समय व्यतीत करने की अनुमती देते हैं कुछ चुनोतिया हम केवल इसलिए सामना करते हैं, क्योंकि हम उन्हें हमें चुनोती देने की अनुमती देते हैं कुछ लोग ऐसे भी हो सकते हैं, जिनहें आप महीने में केवल एक घंटे के लिए सहन कर सकते हैं, कुछ एक दिन के लिए, कुछ एक सप्ता के लिए हो सकता है कि आप एक मिनट के व्यक्ति को भी जानते हो इस बात पर विचार करें कि उनके साथ बिताने के लिए आपके लिए कितना समय सबसे अच्छा है और इसे पार्ण करें एक उद्धार करता मत बनो अगर किसी को सिर्फ एक कान की जरूरत है तो आप बिना ज्यादा उर्जा खर्च किये सुन सकते हैं अगर हम समस्या समाधान करता बनने की कोशिश करते हैं तो जब लोग हमारी शांदार सलाह नहीं लेते हैं तो हम निराश हो जाते हैं दूसरों को बचाने की इच्छा अहंकार से प्रेरित हैं अपनी जरूरतों को अपनी प्रतिक्रिया को आकार न देने दें पिताओं की बातों में शिक्षाओं का संकलन और यहुदी रब्भी परंपरा से कहावत है यह सलाह दी जाती है किसी और के मुन हमें दांत मत गिनो व्यक्ति के रूप में सोचें. यदि आप एक उत्कृिष्ट तैराक हैं, एक प्रशिक्षित लाइफ गार्ड हैं, तो आपके पास मुसीबत में तैराक की मदद करने की ताकत और साधन है. इसी तरह अगर आपके पास किसी अन्य व्यक्ति की मदद करने के लिए समय और दिमाग है तो इसके लिए जाएं लेकिन अगर आप केवल एक निश्पक्ष तैराख हैं और आप एक धूबते हुए व्यक्ति को बचाने की कोशिश करते हैं तो वे आपको अपने साथ नीचे खीन सकते हैं इसके बजाए आप लाइफगार्ड को बुलाते हैं इसी तरह यदि आपके पास किसी मित्र की मदद करने के लिए उर्जा और अनुभव नहीं है तो आप उन्हें ऐसे लोगों या विचारों से परिचित करा सकते हैं जो उनकी मदद कर सकते हैं शायद कोई और उनका बचाव करता है रिवर्स आन्तरिक नकारात मक्ता करना शुरू कर देते हैं तो हम अपनी खुद की नकारात मक्त प्रवरित्तियों को बेहतर धंग से देख पाते हैं और उन्हें उल्टना शुरू कर देते हैं कभी कभी हम उस नकारात मक्ता के लिए जिम्मेदारी से इनकार करते हैं जो हम खुद दुनिया में डालते हैं, लेकिन नकारात्मक्ता हमेशा दूसरे लोगों से नहीं आती है, और यह हमेशा जोर से नहीं बोली जाती है। इर्षया, शिकाया, क्रोध, नकारात्मक्ता की संस्कृती के लिए अपने आसपास के लोगों को दोश देना आसान है, लेकिन अपने विचारों को शुद्ध करना हमें दूसरों के प्रभाव से बचाएगा। अगर ध्यान के अंत में उसके पास आखिरी विचार है, मुझे देखो। मैंने उन सभी को पचार दिया। अगर वह वहीं पहुंचे, तो ध्यान का क्या मतलब था। आगे निकल जाएं। प्रतियोगिता एरश्या को जन्म देती है। उसकी एरश्या उसे अपना शत्रू बनाती है। एरश्या का चचेरा भाइस कैडे नफरूड है, जिसका अर्थ है दूसरों के दुख में आनंद लेना। जब हम दूसरे लोगों की असफलताओं से खुशी प्राप्त करते हैं, तो हम अपना घर बना रहे होते हैं, और किसी और की अपरिपूर्णता या दुर्भागय की चट्टानी नीम पर गर्व करते हैं। वह स्थिर जमीन नहीं है। वास्तव में, जब हम खुद को दूसरों का न्याय करते हुए पाते हैं, तो हमें ध्यान देना चाहिए। यह एक संकित है, कि हमारा दिमाग हमें यह सोचकर धोखा दे रहा है, कि हम आगे बढ़ रहे हैं, जब सच में हम फंस गए हैं। अगर मैंने कल की तुलना में अधिक सेव बेचे, लेकिन आपने आज अधिक बेचा, तो यह इस बारे में कुछ नहीं कहता है, कि मैं एक सेव विक्रेता के रूप में सुधार कर रहा हूँ या नहीं। जितना अधिक हम अपने आसपास के लोगों के संबंध में खुद को परिभाशित करते हैं, हम उतने ही अधिक खो जाते हैं। हम कभी भी इरश्या, इरश्या, लालच, काम, क्रोध, अहंकार और भ्रम से खुद को पूरी तरह से शुद्ध नहीं कर सकते हैं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है, कि हमें कोशिश करना बंद कर देना चाहिए। संस्कृत में अनर्थ शब्द का अर्थाम तौर पर चीजे नहीं चाहिए और अनात्निवरिती का अभ्यास करने के लिए जो अवांचित है, उसे हटा देना है। हमें लगता है कि आजादी का मतलब है कि हम जो चाहें कहने में सक्षम हैं। हमें लगता है कि आजादी का मतलब है कि हम अपनी सभी इच्छाओं का पीछा कर सकते हैं। वास्तविक स्वतंत्रता उन चीजों को जाने देना है जो नहीं चाहते थे अनियंत्रित इच्छाएं जो हमें अवांचित अंत की ओर ले जाती हैं। जाने देने का मतलब नकारात्मक विचारों, भावनाओं और विचारों को पूरी तरह से मिटा देना नहीं है। सच तो यह है कि ये विचार हमेशा उठते रहेंगे हम उनके साथ यही करते हैं, जिससे फर्क पड़ता है। पड़ोसी का भौंकने वाला कुत्ता एक जुनजलाहट है। यह आपको हमेशा बाधित करेगा। सवाल यह है कि आप उस प्रतिक्रिया का मार्गदर्शन कैसे करते हैं। वास्तविक स्वतन्त्रता की कुंजी आत्म जागरूकता है। अपने स्वयम के नकारात्मकता के मूल ल्यांकन में ध्यान रखे की छोटे कारियों के भी परिणाम होते हैं। यहां तक कि जब हम दूसरों की नकारात्मकता के बारे में अधिक जागरूक हो जाते हैं और कहते हैं, वह हमेशा शिकायत करती हैं, हम स्वयन नकारात्मक हो रहे हैं। आश्रम में हम मच्छरदानी के नीचे सोते थे। हर रात हम अपने जाल बंद कर देते थे और यह पुष्टी करने के लिए फ्लेशलाइट का उप्योग करते थे कि वे बगस से मुक्त थे। एक सुबह मुझे पता चला कि मेरे जाल में एक भी मच्छर था और मुझे कम से कम दस काटने पड़े थे। मैंने कुछ ऐसा सोचा जो दलाई लामा ने कहा था, अगर आपको लगता है कि आप बहुत छोटे हैं, तो कुछ बदलाव नहीं कर सकते, तो मच्छर के साथ सोने की कोशिश करें। क्षुद्र, नकारात्मक विचार और शब्द मच्छरों की तरह हैं, सबसे छोटा भी हमारी शान्ती को छीन सकता है। हम मेंसे अधिकांश लोग अपने नकारात्मक विचारों को दर्ज नहीं करते हैं, जितना कि मैंने उस एक मात्र मच्छर को पंजीकृत नहीं किया है। हमारे विचारों को शुद्ध करने के लिए भिक्षु जागरूकता, संबोधित और संशोधन की प्रक्रिया के बारे में बात करते हैं। मैं इसे स्पोट, स्टॉप, स्वैप के रूप में याद रखना पसंद करता हूँ। सबसे पहले हम किसी भावना या मुद्दे के बारे में जागरूक हो जाते हैं, हम उसे पहचान लेते हैं। फिर हम यह पता लगाने के लिए रुखते हैं कि भावना क्या है और यह कहा से आती है, हम इस पर विचार करना बंद कर देते हैं। और अंत में, हम अपने व्यवहार में संशोधन करते हैं, हम पल को संसाधित करने के एक नए तरीके से अदलाब्दली करते हैं। स्पोट, स्टॉक, स्वेव, स्थान नकारातमक्ता के प्रती जागरूख होने का अर्थ है, अपने आसपास के विशैले आवेगों को पहचानना सीखना। अपनी स्वेव की नकारातमक्ता का सामना करने में हमारी मदद करने के लिए, हमारे भिक्षु शिक्षकों ने हमें एक सप्ताह तक शिकायत न करने, तुलना करने या आलोचना न करने का प्रयास करने के लिए कहा, और हम कितनी बार असफल हुए, इसका हिसाब रखें। लक्षे दैनिक तैली में कमी देखना था हम इन प्रवरित्तियों के बारे में जितना अधिक जागरूख होंगे उतना ही हम स्वयम को इन से मुक्त कर पाएंगे अपने नकारात्मक विचारों और टिपपनियों को सूची बद्ध करने से आपको उनकी उत्पत्ती पर विचार करने में मदद मिलेगी क्या आप किसी मित्र की शकल को आंक रहे हैं और क्या आप अपने पर उतना ही कठोर हैं अपना क्या आप अपने योगदान पर विचार किये बिना काम के बारे में बड़बडा रहे हैं क्या आप अपनी करुणा की ओर ध्यान आकर्शित करने के लिए किसी मित्र की बीमारी के बारे में रिपोर्ट कर रहे हैं या आप उस मित्र के लिए अधिक समर्थन की याचना करने की आशा कर रहे हैं इसे आज माई अपनी नकारात्मक टिपपनियों का ओर्डिट करें कभी कभी जो है उस पर नकारात्मक प्रतिक्रिया करने के बज़ाए हम नकारात्मक रूपसे अनुमान लगाते हैं कि क्या हो सकता है यह संदे है एक दुष्ट राजा के बारे में एक दृष्टांत है जो एक अच्छे राजा से मिलने गया जब रात के खाने के लिए रहने के लिए आमंतरित किया गया तो दुष्ट राजा ने अपनी थाली को अच्छे राजा की थाली के साथ बदलने के लिए कहा जब अच्छे राजा ने पूछा क्यों तो दुष्ट राजा ने उत्तर दिया हो सकता है कि आपने इस भोजन को जहर दिया हो अच्छा राजा हसा इसने दुष्ट राजा को और भी अधिक परेशान कर दिया और उसने यह सोच कर फिर से प्लेटे बदल दी कि शायद उसे डबल जांसा दिया जा रहा है अच्छे राजा ने सिर्फ अपना सिर हिलाया और उसके सामने भोजन का तुपडा लिया दुष्ट राजा ने उस रात खाना नहीं खाया हम जो न्याय करते हैं या इरश्या करते हैं या किसी और पर संदेह करते हैं वह हमें उस अंधेरे की ओर ले जा सकता है जो हमारे भीतर है दुष्ट राजा अपने ही अपमान को अच्छे राजा पर थोपता है उसी तरह किसी और के प्रती हमारी इरश्या या अधीरता या संदेह हमें अपने बारे में कुछ बताता है नकारात्मक अनुमान और संदेह हमारी अपनी असुरक्षा को दर्शाते हैं और हमारे रास्ते में आ जाते हैं यदि आप तै करते हैं कि आपका बॉस आपके खिलाफ है तो यह आपको भावनात्मक रूप से प्रभावित कर सकता है आप इतने निराश हो सकते हैं, कि आप काम पर अच्छा प्रदर्शन नहीं करते हैं, या व्यावहारिक रूप से आप उस वेतन वृद्धी के लिए नहीं पूछेंगे जिसके आप हकदार हैं। किसी भी तरह, दुष्ट राजा की तरह, आप ही भूखे रहेंगे। विराम, जब आप अपनी नकारात्मक्ता की जड़ों को बेहतर धंग से समझते हैं, तो अगला कदम इसे दूर करना है। उन विचारों और कारियों के लिए जगह बनाने के लिए अपनी नकारात्मक्ता को शांत करें जो आपके जीवन को इससे दूर करने के बजाय जोडते हैं। अपनी सांस से शुरू करें। जब हम तनाव में होते हैं, तो हम अपनी सांस रोप कर रखते हैं, या अपने जबडे बंद कर लेते हैं। हम हार में फिसल जाते हैं, या अपने कंदों को कस लेते हैं। पूरे दिन अपनी शारीरिक उपस्थिती का निरेक्षन करें। क्या आपका जबडा टाइट है? क्या आपकी भौंहें टेड़ी हैं? ये संकित हैं कि हमें शारीरिक और भावनात्मक रूप से आराम करने के लिए सांस लेने के लिए याद रखने की आवशेक्ता है भगवद गीता वानी की तपस्या को संदर्भित करती है, जिसमें कहा गया है कि हमें केवल ऐसे शब्द बोलने चाहिए जो सत्य हों, सभी के लिए लाबकारी हों, प्रसन्न हों और जो दूसरों के मन को उत्तेजित न करें प्रारंभिक बौध धर्म ग्रंतों से वाका सुत्त, समान ग्यान प्रदान करता है, एक अच्छी तरह से बोली जाने वाली कथन को परिभाशित करता है, जो सही समय पर बोली जाती है सच बोलती है प्यार से बोली जाती है यह लाबकारी रूप से बोली जाती है यह सदभावना के दिमाग से बोला जाता है याद रखें, हम जो चाहें, जब चाहें, जब चाहें, जैसा चाहें कहना, स्वतंत्रता नहीं है वास्तविक स्वतंत्रता इन बातों को कहने की आवश्यक्ता महसूस नहीं कर रही है जब हम अपने नकारात्मक भाशन को सीमित करते हैं तो हम पास सकते हैं कि हमारे पास कहने के लिए बहुत कम है हम शायद हिच की चाहट भी महसूस कर सकते हैं किसी को भी अजीब सी खामोशी पसंद नहीं है लेकिन खुद को नकारात्मक्ता से मुक्त करना इसके लायक है किसी और की कारे नीती की आलोचना करने से आप अधिक मेहनत नहीं कर सकते अपनी शादी की तुलना किसी और से करने से आपकी शादी तब तक बेहतर नहीं हो जाती जब तक कि आप इसे सोच समझ कर और उत्पादक तरीके से नहीं करते निरने एक भरम पैदा करता है कि यदि आप नयाय करने के लिए परियाप्त रूप से देखते हैं तो आपको बेहतर होना चाहिए कि यदि कोई और अस्फल हो रहा है तो आपको आगे बढ़ना चाहिए वास्तव में यह सावधान विचारशील अवलोकन है जो हमें आगे बढ़ातते हैं रुकने का मतलब केवल नकारात्मक प्रवृत्ती से बचना नहीं है इसके करीब पहुँचें आस्ट्रेलियाई समुदाय के कारे करता नील बरिंगम ने कहा जहां आप इसे पानी देते हैं घास हरी होती है ध्यान दे की बाढ़ के अपने उनमादी पक्ष पर आपकी नकारात्मकता क्या पैदा कर रही है क्या उनके पास अधिक समय, बेहतर नौकरी, अधिक सक्री सामाजिक जीवन लगता है क्योंकि तीसरे चरण में अदलाबदली करते हुए आप अपने तर्फ पर उसी के बीज देखना चाहेंगे और उनकी खेती करेंगे उदाहरन के लिए किसी और के सामाजिक बवंदर से अपनी इरश्या को ले और उसमें किसी पार्टी की मेजबानी करने या पुराने दोस्तों के संपर्क में आने या काम के बाद मिलने जुलने का आयोजन करने की प्रेर ना पाएं यह महत्व पूर्ण है कि हमारा महत्व यह सोचने से नहीं है कि अन्य लोगों के पास यह बेहतर है बलकि वह व्यक्ति है जो हम बनना चाहते हैं विनिमय अपने दिल, दिमाग और वानी में नकारातमत्ता को पहचानने और रोकने के बाद आप उसमें संशोधन करना शुरू कर सकते हैं हम मेंसे अधिकांश भिक्षु पूरी तरह से बचने में असमर्थ थे शिकायत करना, तुलना करना और आलोचना करना और आप यह उम्मीद नहीं कर सकते कि आप उस आदत से पूरी तरह से ठीक हो जाएंगे लेकिन शोध करताओं ने पाया है कि खुश लोग शिकायत करते हैं इसके लिए प्रतीक्षा करें ध्यान से जबकि बिना सोचे समझे शिकायते करने से आपका दिन खराब हो जाता है यह दिखाया गया है कि परेशान करने वाली घटनाओं के बारे में एक पत्रिका में लिखना अपने विचारों और भावनाओं पर ध्यान देना न केवल मानसिक रूप से बलकि शारीरिक रूप से भी विकास और उपचार को बढ़ावा दे सकता है हम विशिष्ट होकर अपनी नकारात्मक्ता के प्रती सचेत हो सकते हैं जब कोई पूछता है कि हम कैसे हैं तो हम आमतोर पर जवाब देते हैं अच्छा, ठीक है, ठीक है या बुरा कभी कभी ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम जानते हैं कि एक सच्चा, विस्तृत, उत्तर, अपेक्षित या वांचित नहीं है लेकिन जब हम शिकायत करते हैं तो हम समान रूप से असपश्ट होते हैं जब हम नाराज या निराश होते हैं तो हम कह सकते हैं कि हम क्रोधित या दुखी हैं इसके बज़ाए हम अपने शब्दों को ध्यान से चुनकर अपनी भावनाओं को बेहतर धंग से प्रबंधित कर सकते हैं खुद को क्रोधित, उदास, चिंतित, आह, शर्मिंदा और खुश महसूस करने के रूप में वर्नित करने के बज़ाए हारवर्ड बिजनेस रिव्यू में नौ और विशिष्ट शब्दों की सूची है, जिनका उप्योग हम इन भावनाओं में से प्रतेक के लिए कर सकते हैं क्रोधित होने के बज़ाए, हम बेहतर तरीके से खुद को नाराज, रक्षात्मक या द्वेशपूर्ण के रूप में वर्नित कर सकते हैं भिक्षों को शांत माना जाता है, क्योंकि उन्हें अपने शब्दों को इतनी सावधानी से चुनने के लिए प्रशिक्षित किया जाता है, कि इसमें कुछ समय लगता है हम शब्दों का चैन सावधानी से करते हैं, और उद्देशे के साथ उनका उप्योग करते हैं खराब संचार में बहुत कुछ खो जाता है उदाहरन के लिए एक दोस्त से शिकायत करने के बजाए जो इसके बारे में कुछ नहीं कर सकता कि आपका साथी हमेशा देर से घर आता है अपने साथी के साथ सीधे और दिमाग से समवाद करें आप कह सकते हैं मैं सराहना करता हूँ कि आप कड़ी मेहनत करते हैं और आपके पास संतुलन के लिए बहुत कुछ है जब आप अपने वादे के बाद घर आते हैं तो यह मुझे पागल कर देता है जैसे ही आप जानते हैं कि आप देर से चल रहे हैं आप मुझे संदेश भेज कर मेरा समर्थन कर सकते हैं जब हमारी शिकायतों को समझा जाता है स्वय और दूसरों द्वारा तो वे अधिक उत्पादक हो सकते हैं अपनी नकारात्मक्ता को और अधिक उत्पादक बनाने के अलावा हम जानबूज कर सकारात्मक्ता में अदलाबदली भी कर सकते हैं ऐसा करने का एक तरीका जैसा कि मैंने उलेक किया है हमारी नकारात्मक्ता का उप्योग करना है जैसे एरशिया हमें जो हम चाहते हैं उसका मार्गदर्शन करने के लिए लेकिन हम नई भावनाओं में भी अदलाबदली कर सकते हैं अंग्रेजी में हमारे पास सहानुभूती और करुणा शब्द हैं जो दूसरों के दर्द को महसूस करने की हमारी क्षमता को व्यक्त करने के लिए हैं लेकिन हमारे पास अन्य लोगों की और से खुशी-खुशी का अनुभव करने के लिए एक शब्द नहीं है शायद यह एक संकित है कि हम सभी को इस पर काम करने की जरूरत है मुदिता दूसरों के सवभागे में सहानु भूतिपूर्ण या निहस्वार्थ आनंद लेने का सिध्धान्त है अगर मुझे केवल अपनी सफलताओं में ही खुशी मिलती है तो मैं अपनी खुशी को सीमित कर रहा हूँ लेकिन अगर मैं अपने दोस्तों और परिवार की सफलताओं का आनंद ले सकता हूँ 10, 20, 50 लोग मुझे खुशी और खुशी का 50 गुना अनुभव मिलता है ऐसा कौन नहीं चाहता भौतिक दुनिया ने हमें आश्वस्त किया है कि केवल सीमित संख्या में कॉलेज जाने लायक है सीमित संख्या में अच्छी नौकरिया उपलब्ध है सीमित संख्या में लोग भागयशाली है इतनी सीमित दुनिया में घूमने के लिए केवल इतनी ही सफलता और खुशी है और जब भी अन्य लोग उन्हें अनुभव करते हैं तो आपके ऐसा करने की संभावना कम हो जाती है लेकिन भिक्षों का मानना है कि जब सुख और आनंद की बात आती है तो हमेशा आपके नाम के साथ एक आसन होता है दूसरे शब्दों में आपको अपनी जगह लेने वाले किसी व्यक्ति के बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है खुशी के रंगमंच में कोई सीमा नहीं है हर कोई जो मुदिता में हिस्सा लेना चाहता है वह शो देख सकता है असीमित सीटों के साथ चूटने का कोई डर नहीं है राधानात स्वामी मेरे आध्यात्मिक शिक्षक हैं और दजर्नी होम सहित कई पुस्तकों के लेखक हैं मैंने उनसे पूछा कि ऐसी दुनिया में जहां इतनी नकारात्मक ता है शान्तिपूर्ण कैसे रहे और एक सकारात्मक शक्ती बने उन्होंने कहा हमारे चारों और हर जगह विशाक्तता है परिवेश में राजनीतिक माहौल में लेकिन मूल लोगों के दिलों में है प्रदूशित करने के साधन बन जाएंगे लेकिन अगर हम अपने दिल में पवित्रता पैदा करते हैं तो हम अपने आसपास की दुनिया में बड़ी पवित्रता का योगदान कर सकते हैं इसे आजमाई विप्रीत इरश्या उन पांच लोगों की सूची बनाएं जिनकी आप परवाह करते हैं लेकिन साथ ही साथ प्रतिसपर्धी भी महसूस करते हैं कम से कम एक कारण बताएं कि आप हर एक से इरश्या कर रहे हैं कुछ ऐसा जो उन्होंने हासिल किया है कुछ ऐसा जो वे बेहतर कर रहे हैं कुछ ऐसा जो उनके लिए अच्छा रहा है क्या उस उपलब्धी ने वास्तव में आपसे कुछ छीन लिया अब सोचें कि इस से आपके मित्र को क्या लाब हुआ इस उपलब्धी से उन्हें जो कुछ भी अच्छा मिला है उसकी कलपना करें यदि आप यह जानते हुए भी कि वे आपके पास नहीं आएंगे क्या आप इनमें से किसी भी वस्तु को ले जाना चाहेंगे यदि हाँ, तो यह एरश्या आपका आनंद लूट रही है आपके मित्र ने जो कुछ भी किया है उससे एरश्या आपके लिए अधिक विनाशकारी है इसे बदलने में अपनी उर्जा खर्च करें कामी, गुस्से में संशोधन हमने आपके जीवन में दैनिक नकारात्मक्ता को प्रबंधित करने और कम करने के लिए रणनीतियों के बारे में बात की है लेकिन शिकायत करने, तुलना करने और गपशप करने जैसी परेशानी प्रबंधनिये हो सकती है दर्द और क्रोध जैसी बड़ी नकारात्मक भावनाओं के बगल में हम सभी किसी न किसी रूप में क्रोध को धारन करते हैं अतीच से क्रोध या उन लोगों पर क्रोध जो हमारे जीवन में एक बड़ी भूमिका निभाते हैं दुर्भाग्ये पर क्रोध, जीवित और मृत पर क्रोध, क्रोध भीतर की ओर हो गया जब हम गहराई से घायल होते हैं, तो क्रोध अक्सर प्रतिक्रिया का हिस्सा होता है क्रोध नकारात्मक भावनाओं की एक महान ज्वलंत गेंड है और जब हम इसे जाने नहीं दे सकते, चाहे हम कितनी भी कोशिश कर लें क्रोध अपने आप में एक जीवन ले लेता है टोल बहुत बड़ा है मैं विशेश रूप से इस बारे में बात करना चाहता हूँ कि हम अन्य लोगों के प्रती जो क्रोध महसूस करते हैं, उससे कैसे निप्टें क्षमा के लिए क्रिश्न संस्कृत है यह सुझाव देता है कि आप दूसरों के साथ अपने व्यवहार में दैरे और सहनशीलता लाएं कभी-कभी हमें इतनी गहरी चोट लगी है कि हम सोच भी नहीं सकते कि हम उस व्यक्ति को कैसे माफ कर सकते हैं जिसने हमें चोट पहुँचाई है लेकिन हम में से अधिकांश जो मानते हैं उसके विपरीद क्षमा मुखे रूप से एक ऐसा कार्य है जिसे हम अपने भीतर करते हैं कभी-कभी यह बेहतर और सुरक्षित और स्वस्त होता है कि व्यक्ति के साथ बिलकुल भी सीधा संपर्क नहो दूसरी बार जिस व्यक्ति ने हमें चोट पहुचाई है वह अब सीधे तोर पर क्षमा करने के लिए नहीं है लेकिन वे कारक क्षमा में बाधा नहीं डालते क्योंकि यह सबसे पहले और सबसे महत्वपूर्ण आंतरिक है यह आपको क्रोध से मुक्त करता है मेरे ग्राहकों में से एक ने मुझसे कहा मुझे अपने बच्पन में वापस पहुचना पड़ा ताकि यह पता चल सके कि मुझे प्यार और अयोगे क्यों महसूस हुआ मेरी नानी ने इस भावना के लिए स्वर निर्धारित किया मुझे एहसास हुआ कि उसने मेरे साथ अलग व्यवहार किया क्योंकि वह मेरी मा को पसंद नहीं करती थी मुझे उसे माफ करना पड़ा भले ही वह पहले ही गुजर गई हो मुझे एहसास हुआ कि मैं हमेशा योगे और हमेशा प्यारा था वह तूट गई थी मैं नहीं भगवद गीता तीन गुनों या जीवन के तरीकों का वर्णन करती है तमस, रजस और सत्व जो अग्यानता, आवेग और अच्छाई का प्रतिनिधित्व करते हैं मैंने पाया है कि इन तीन विधियों को किसी भी गति विधी पर लागू किया जा सकता है उदाहरन के लिए जब आप किसी संघर्ष से पीछे हटते हैं और समझ की तलाश करते हैं तो रजस आवेग और जुनून से सत्व अच्छाई, सकारात मक्ता में स्थानान तरित करने का प्रयास करना बहुत उपयोगी होता है और शान्ती, ये तरीके क्षमा के मेरे द्रिष्टी कों की नीम है परिवर्तनकारी क्षमा इससे पहले कि हम क्षमा का रास्ता खोजें, हम क्रोध में फंस जाते हैं हम बदला भी ले सकते हैं, उस दर्द को वापस करने के लिए जो एक व्यक्ती ने हमें दिया है एक आंख के लिए एक आंख बदला अज्यानता का तरीका है, यह अक्सर कहा जाता है, कि आप स्वयम को ठीक नहीं कर सकते किसी और को तोड़ना भिक्षु अपनी पसंद और भावनाओं को दूसरों के व्यवहार पर निर्भर नहीं करते हैं आप मानते हैं, कि बदला लेने से आप बेहतर महसूस करेंगे क्योंकि दूसरा व्यक्ती कैसे प्रतिक्रिया देगा लेकिन जब आप अपना प्रतिशोधी नाटक करते हैं और उस व्यक्ती के पास वह प्रतिक्रिया नहीं होती है जिसके बारे में आपने कलपना की थी, तो क्या? आप केवल अधिक दर्द महसूस करते हैं बदला उल्टा जब आप प्रतिशोध से उपर उठ जाते हैं तो आप क्षमा की प्रक्रिया शुरू कर सकते हैं लोग दोयाधारी शब्दों में सोचते हैं आप या तो किसी को क्षमा करते हैं या आप किसी को क्षमा नहीं करते हैं लेकिन जैसा कि मैं इस पुस्तक में एक से अधिक बार सुझाव दूंगा अकसर कई स्तर होते हैं ये स्तर हमें जहां हैं, वहां रहने के लिए अपने समय में प्रक्ती करने के लिए और जहां तक हम कर सकते हैं, केवल चड़ाई करने के लिए छूट देते हैं क्षमा के पैमाने पर तल ये देपी यह प्रतिशोध से उचा है, शूनिक्षमा है मैं उस व्यक्ति को माफ नहीं करने जा रहा हूं, चाहे कुछ भी हो मैं उन्हें चोट नहीं पहुंचाना चाहता, लेकिन मैं उन्हें कभी माफ नहीं करने वाला हूं इस कदम पर हम अभी भी गुस्से मेफन से हुए हैं, और कोई समाधान नहीं है जैसा कि आप कलपना कर सकते हैं, यह रहने के लिए एक असहज जगह है अगला कदम सशर्थ माफी है, अगर वे माफी मांगते हैं, तो मैं माफी मांगूंगा अगर वे इसे फिर कभी नहीं करने का वादा करते हैं, तो मैं उन्हें माफ कर दूंगा यह लेंदेन की क्षमा आवेग के तरीके से आती है, अपनी भावनाओं को खिलाने की आवशेक्ता से प्रेरित लूथर कॉलेज के शोध से पता चलता है कि जब हम माफी मांगते हैं या देते हैं, क्षमा करना आसान लगता है, लेकिन मैं नहीं चाहता कि हम सशर्थ क्षमा पर ध्यान के इंद्रित करें मैं चाहता हूँ कि तुम और उंचे उठू अगला कदम कुछ ऐसा है, जिसे परिवर्तनकारी क्षमा कहा जाता है यह अच्छाई के मोड में क्षमा है परिवर्तनकारी क्षमा में हम क्षमा या चना या बदले में किसी और चीज की अपेक्षा किये बिना क्षमा करने की शक्ति और शान्ती पाते हैं क्षमा की सीड़ी पर एक स्तर उचा है बिना शर्थ क्षमा यह क्षमा का वह स्तर है जो एक मातापिता के पास अक्सर बच्चे के लिए होता है कोई फर्क नहीं पढ़ता कि बच्चा क्या करता है या क्या करेगा मातापिता ने उन्हें पहले ही माफ कर दिया है अच्छी खबर यह है, मैं आपको इसके लिए लक्षे बनाने का सुझाव नहीं दे रहा हूँ मैं चाहता हूँ कि आप जो हासिल करे वह परिवर्तनकारी क्षमा है मन की शांती क्षमा हमारे मन में शांती लाने के लिए दिखाया गया है क्षमा वास्तव में उर्जा की बचत करती है परिवर्तनकारी क्षमा कई स्वास्थे सुधारों से जोड़ी हुई है जिन में शामिल हैं कम दवाए, बेहतर नींद की गुनवत्ता और पीठ दर्द, सिर्दर्द, मतली और थकान सहित दैहिक लक्षनों में कमी क्षमा करने से तनाव कम होता है क्योंकि अब हम सचेत और अव्चेतन दोनों तरह के क्रोधित विचारों को पुन चक्रित नहीं करते हैं जो हमें सबसे पहले तनाव में डालते हैं वास्तव में विज्ञान से पता चलता है कि घनिष्ट संबंदों में भागीदारों के बीच भावनात्मक तनाव कम होता है जब वे एक दूसरे को क्षमा करने में सक्षम होते हैं और यह शारीरिक कल्यान को बढ़ावा देता है जर्नल पर्सनल रिलेशनशिप के 2011 संसकरण में प्रकाशित एक अधेयन में 68 विवाहित जोड़े हाल की एक घटना के बारे में 8 मिनट की बात करने के लिए सहमत हुए जहां एक पती या पतनी ने शादी के नियमों को तोड़ा इसके बाद जोडों ने अलग-अलग साक्षातकारों के रिपले देखे और शोध करताओं ने उनके रक्तचाप को मापा उन जोडों में जहां पीडिद अपने जीवन साथी को माफ करने में सक्षम था दोनों भागीदारों का रक्तचाप कम हो गया यह सिर्फ यह दिखाने के लिए जाता है कि क्षमा करना सभी के लिए अच्छा है क्षमा देने और प्राप्त करने दोनों के स्वास्ते लाब है जब हम क्षमा को अपनी साधना का नियमित हिस्सा बना लेते हैं तो हम अपने सभी संबंधों को खिलते हुए देखना शुरू कर देते हैं। हमें अब कोई शिकायत नहीं है। निपटने के लिए नाटक कम है। इसे आजमाई, क्षमा मांगे और प्राप्त करें। इस अभ्यास में हम संघर्ष से उत्पन दर्द और या क्रोध की गांठ को खोलने का प्रयास करते हैं। यहां तक कि अगर रिष्टा वह नहीं है, जिसे आप बचाना चाहते हैं, या पुनर निर्मान का विकल्प है, तो यह अभ्यास आपको क्रोध को दूर करने और शांती पाने में मदद करेगा। शुरू करने से पहले, अपने आपको दूसरे व्यक्ति के स्थान पर देखें। उनके दर्द को स्वीकार करें और समझें कि यही कारण है, कि वे आपको दर्द दे रहे हैं। फिर, क्षमा का पत्र लिखें। वन उन सभी तरीकों की सूची बनाएं जिनसे आपको लगता है, कि दूसरे व्यक्ति ने आपके साथ गलत किया। किसी अन्य व्यक्ति को इमानदारी से और विशेश रूप से क्षमा करना रिष्टे को ठीक करने की दिशा में एक लंबा रास्ता तै करता है। प्रतेक आइटम को मैं आपको क्षमा करता हूँ। के साथ शुरू करें जब तक आप सब कुछ प्राप्त नहीं कर लेते, हम यह पत्र नहीं भेज रहे हैं, इसलिए यदि यही बात आपके दिमाग में आती रहती है, तो आप खुद को दोहरा सकते हैं। वह सब कुछ लिखें जो आप कहना चाहते थे लेकिन कभी मौका नहीं मिला, आपको क्षमा का अनुभव करने की आवश्यक्ता नहीं है। अभी तक, जब आप इसे लिखते हैं, तो आप जो कर रहे हैं, वह दर्द को और अधिक विशेश रूप से समझना शुरू कर देता है, ताकि आप इसे धीरे-धीरे जाने दे सकें। टू अपनी कमियों को स्विकार करें। स्थिती या संघर्ष में आपकी भूमिका, यदि कोई हो, क्या थी। उन तरीकों की सूची बनाएं जिनसे आपको लगता है, कि आपने गलत किया है, प्रतेक वाक्यांश, कृपया मुझे क्षमा करें। के साथ शुरू करें, याद रखें कि आप अतीत को पूर्ववत नहीं कर सकते हैं, लेकिन अपनी भूमिका की जिम्मेदारी लेने से आपको समझने में मदद मिलेगी और अपने और अपने प्रती अपने क्रोध को छोड़ दें। अन्य व्यक्ति, त्री जब आप इस पत्र को पूरा कर लें, तो इसे पढ़ते हुए खुद को रिकॉर्ड करें। ज्यादातर फोन ऐसा कर सकते हैं, खुद को अबजेक्टिव औबजर्वर की स्थिती में रखते हुए इसे वापस चलाएं। याद रखें कि जो दर्द आपको दिया गया है, वह आपका नहीं है। यह दूसरे व्यक्ति का दर्द है। जब आप एक संतरे को निचोडते हैं, तो आपको संतरे का रस मिलता है। जब आप किसी दर्द से भरे हुए को निचोड़ते हैं, तो दर्द बाहर आता है इसे अवशोशित करने या वापस देने के बजाए, यदि आप क्षमा करते हैं, तो आप दर्द को दूर करने में मदद करते हैं क्षमा एक दोत्रफा रास्ता है क्षमा का प्रवाह दोनों दिशाओं में होना चाहिए हम में से कोई भी पूर्ण नहीं है और यद्यप्वी ऐसी परिस्थितिया होंगी जहां आप निर्दोश है ऐसे समय भी होते हैं जब संगर्ष के दोनों और गलत कदम होते है जब आप दर्द देते हैं और दूसरे आपको दर्द देते हैं तो ऐसा लगता है जैसे आपके दिल एक साथ एक असहज गाठ में बदल जाते हैं जब हम क्षमा करते हैं, तो हम अपने दर्द को उनके दर्द से अलग करना शुरू कर देते हैं और भावनात्मक रूप से खुद को ठीक कर लेते हैं। लेकिन जब हम एक ही समय में क्षमा मांगते हैं, तो हम एक साथ मुर जाते हैं। यह थोड़ा पेचीदा है, क्योंकि हम दूसरे लोगों में दोश ढूंधने और फिर उसे क्षमा करने में अधिक सहज होते हैं। हम गलती स्वीकार करने और अपने जीवन में जो कुछ भी बनाते हैं, उसकी जिम्मेदारी लेने के अभ्यस्त नहीं है। स्वयं को क्षमा करना कभी कभी जब हम अतीत में किये गए कारियों के लिए शर्म या अपरादबोध महसूस करते हैं, तो ऐसा इसलिए होता है, क्योंकि वेकारे अब हमारे मूलियों को प्रतिबिम्बित नहीं करते हैं। अब जब हम अपने पूर्व स्वयं को देखते हैं, तो हम उनके निर्नेयों से संबंधित नहीं होते हैं। इसे आज माई अपने आपको क्षमा करें、 उपरोक्त अभयास का उप्योग स्वयं को क्षमा करने के लिए भी किया जा सकता है। प्रतेक पंक्ती को मैं अपने आपको क्षमा करता हूं। के साथ शुरू करते हुए उन कारणों की सूची बनाए जिन पर आप गुस्सा या निराश महसूस करते हैं फिर इसे जोर से पढ़ें या इसे रिकॉर्ड करें और इसे अपने लिए बजाएं अबजेक्टिव अबजर्वर को बाहर लाएं और दर्द को दूर करते हुए अपने लिए समझ पाएं जब हम अपने सिर को इस तथे के इर्दगिर्द लपेटते हैं कि हम अतीत को पूर्ववत नहीं कर सकते हैं तो हम अपनी खामियों और गलतियों को स्वीकार करना शुरू कर देते हैं, खुद को माफ कर देते हैं और ऐसा करते हुए हम अपने आपको भावनात्मक उपचार के लिए खोलते हैं, जिसके लिए हम सभी तरसते हैं उपर उठाना क्षमा का शिखर, सच्चा सथ्व, उस व्यक्ती की कामना करना है, जिसने आपको अच्छी तरह से दर्द दिया है मैं बौध बन गई क्योंकि मैं अपने पती से नफरत करती थी ऐसा कुछ नहीं है, जो आप हर दिन सुनते हैं, लेकिन बौध नन और वहें थिंग सफ वल अपार्ट पेमा चोडरोन के लेखक केवल मजाग कर रहे हैं अपने तलाग के बाद, वह एक नकारात्मक सरपिल में चली गई जहां उसने अपने पती के संबंध के कारण बदला लेने की कलपनाओं का मनोरंजन किया आखिरकार, उन्हें चोग्यामत रूंग पारिन पोछे, एक ध्यान गुरू, जिन्होंने बोलडर, कोलो राडो में नरोपा विश्व विद्याले की स्थापना की, के लेखन के बारे में पता चला उसके काम को पढ़ने में, उसने महसूस किया कि रिष्टा एक घातक कोशिका की तरह हो गया था, मरने के बज़ाए, उसका गुस्सा और दोश ब्रेक अप की नकारात मक्ता को फैलाने का कारण बन रहा था एक बार जब चोडरोन ने खुद को चटान की तुलना में नदी की तरह बनने की अनुम्ती दी, तो वह अपने पती को माफ करने और आगे बढ़ने में सक्षम थी वह अब अपने पूर्व पती को अपने सबसे महान शिक्षकों में से एक के रूप में संदर्भित करती है यदि आप चाहते हैं कि आपके और दूसरे व्यक्ती के बीच की नकारात मक्ता समाप्त हो जाए, तो आपको यह आशा करनी होगी कि आप दोनों ठीक हो जाए आपको उन्हें सीधे बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन शुब कामना की उर्जा को हवा में भेजें यह तब होता है, जब आप सबसे अधिक स्वतंत्र और शान्ती महसूस करते हैं, क्योंकि आप वास्तव में जाने देने में सक्षम है नकारात्मक्ता जीवन का एक स्वाभाविक हिस्सा है हम चिढ़ाते और उकसाते हैं, भेद्देता व्यक्त करते हैं, साज्जा मूलियों और भय से जुड़ते हैं ऐसा कॉमेडी शोखोजना मुश्किल है, जो नकारात्मक्त पणियों पर आधारित नहो लेकिन नकारात्मक्ता के बीच एक रेखा है, जो हमें जीवन और नकारात्मक्ता को नेविगेट करने में मदद करती है, जो दुनिया में अधिक दर्द को दूर करती है आप किसी के बच्चे को नशे की लट से होने वाली समस्याओं के बारे में बात कर सकते हैं क्योंकि आप डरते हैं कि यह आपके परिवार के साथ होगा और इससे बचने की उम्मीद है लेकिन आप परिवार को आंकने और अपने बारे में बेहतर महसूस करने के लिए उसी मुद्दे के बारे में गपशप भी कर सकते हैं एलेन डी जेनरेस लाइन को सपश्ट रूप से देखती हैं परेड पत्रिका के साथ एक साक्षातकार में उन्होंने कहा कि उन्हें नहीं लगता कि लोगों का मजाक बनाना मजेदार है दुनिया नकारात मकता से भरी है मैं चाहता हूँ कि लोग मुझे देखे और सोचें मुझे अच्छा लग रहा है और मैं आज किसी और को अच्छा महसूस कराने जा रहा हूँ यह वह भावना है जिसमें भिक्षू मोजमस्ती करते हैं हम चंचल हैं और आसानी से हंस्ते हैं जब नए भिक्षू आते थे तो वे अकसर खुद को बहुत कमभीरता से लेते थे मुझे पता है कि मैंने किया था और वरिष्ट भिक्षूं की आंखों में एक चमक आ जाती थी जब वे कहते थे अब स्थिर रहो अपने पहले दिन अपनी सारी उर्जा बरबाद मत करो जब भी पुजारी सबसे विशेश पवित्र भोजन लाता जो की हमारे द्वारा खाये जाने वाले साधारन भोजन से अधिक मीठा और स्वादिष्ट था छोटे भिक्षु पहले इसे प्राप्त करने के लिए मजाक मल्ले उद्ध करते थे और ध्यान के दोरान अगर कोई सोजाता और खराटे लेता तो हम सब एक दूसरे को देखते अपनी व्याकुलता को छिपाने की कोशिश भी नहीं करते हमें अपने विचारों और शब्दों को 100 प्रतिशत धूप और सकारातमत्ता तक कम करने की आवश्यक्ता नहीं है लेकिन हमें खुद को चुनोती देनी चाहिए कि हम नकारातमत्ता की जड़ को खोदे अपने और अपने आसपास के लोगों में इसकी उत्पत्ती को समझें और इस बात पर ध्यान दे कि हम उस उर्जा का प्रबंधन कैसे करते हैं जिसे हम अवशोशित करते हैं हम मानेता और क्षमा के माध्यम से जाने देना शुरू करते हैं हम अपने जीवन में नकारातमत्ता को बदलने के लिए नए व्यवहारों को देखते हैं, रोकते हैं और अदलाब्दली करते हैं, हमेशा आत्म अनुशासन और आनंद की ओर प्रयास करते हैं जब आप दूसरों के दुरभागे के बारे में इतना उत्सुक महसूस करना बंद कर देते हैं और इसके बजाए उनकी सफलताओं का आनंद लेते हैं, तो आप ठीक हो जाते हैं जितना कम समय आप दूसरों पर फिक्स करते हैं, उतना ही अधिक समय आपको खुद पर फोकस करना होता है नकारात मक्ता, जैसा की हमने चर्चा की है, अक्सर भय से उत्पन्न होती है इसके बाद हम स्वय भय का पता लगाएंगे यह हमारे रास्ते में कैसे आता है और हम इसे जीवन का एक उत्पादक हिस्सा कैसे बना सकते हैं तीन, डर, होटल अर्थ में आपका स्वागत है भय मृत्यू को नहीं रोकता, यह जीवन को रोकता है बुदद, महा भारत का महा कावे युद्ध शुरू होने वाला है हवा प्रत्याशा के साथ मोटी है हजारों योद्धा अपनी तलवारों के मूठों पर उंगली उठाते हैं जैसे उनके घोडे जमीन पर खराटे लेते हैं और पंजा मारते हैं लेकिन हमारा हीरो अर्जुन डरा हुआ है इस लड़ाई के दोनों और उसके परिवार और दोस्त हैं और उनमें से कई मरने वाले हैं भूमी के भयंकर योद्धाओं में से अर्जुन अपना धनुष गिरातता है भगवद गीता एक योद्धा के आतंक के साथ युद्ध के मैदान में खुलती है अर्जुन देश का सबसे प्रतिभाशाली धनुर्धर है फिर भी डर ने उसे अपनी क्षमताओं से पूरी तरह से संबंध खो दिया है हम में से प्रतेक के साथ ऐसा ही होता है हमारे पास दुनिया को देने के लिए बहुत कुछ है लेकिन दर और चिंता हमें अपनी क्षमताओं से अलग कर देते हैं ऐसा इसलिए है क्योंकि बड़े होकर हमें प्रतेक्ष या अप्रतेक्ष रूप से सिखाया गया था कि दर नकारात्मक है दरुम हमारे मातापिता ने हमें बताया दरावनी बिल्ली हमारे दोस्तों ने चिढ़ाया दर एक शर्मनाग अपमानजनक प्रतिक्रिया थी जिसे अंदेखा या छिपाया जाना था लेकिन दर का एक दूसरा पहलू भी है जिसका जिक्र टौम है अंक्स ने येल विश्व विद्याले में अपने आरंविक भाशन में किया था दर उन्होंने सनातकों से कहा हम मेंसे सबसे अच्छे से सबसे खराब मिलेगा सच तो यह है हम कभी भी पूरी तरह से भय और चिंता के बिना नहीं रहेंगे हम अपने आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक माहल को पूरी तरह से संघर्ष और अनिश्चित्ता को खत्म करने के लिए ठीक नहीं कर पाएंगे न की हमारी रोजमर्रा की पारसपरिक चुनोतियों का उलेख करने के लिए और यह ठीक है, क्योंकि डर बुरा नहीं है, यह केवल एक चेतावनी ध्वज है आपका मन कह रहा है, यह अच्छा नहीं लग रहा है कुछ गलत हो सकता है हम उस सिगनल के साथ यही करते हैं वो मायने रखता है हम जलवायू परिवर्तन के प्रभावों के अपने डर का उप्योग हमें समाधान विक्सित करने के लिए प्रेरित करने के लिए कर सकते हैं या हम इसे हमें अभिभूत और निराश महसूस करने की अनुमती दे सकते हैं और परिणामस्वरूप कुछ भी नहीं कर सकते हैं कभी कभी डर हमें वास्तविक खत्रे से बचने में मदद करने के लिए एक महत्व पूर्ण चेतावनी है लेकिन ज्यादातर समय हम जो महसूस करते हैं वह पैसे, नौकरी और रिष्टों के बारे में रोजमर्रा की चिन्ताओं से संबंधित चिन्ता है हम चिन्तारोजमर्रा के डर को हमें अपनी सच्ची भावनाओं से अवरुद्ध करके हमें वापस पकड़ने की अनुमती देते हैं जितना अधिक समय तक हम भय को पकड़ते हैं, उतना ही वे तब तक किन्वन करते हैं, जब तक कि वे अंततह विशाक्त नहीं हो जाते मैं मठ में एक ठंडे तहखाने के कमरे के फर्ष पर बीस या अन भिक्षों के साथ क्रॉस लेगड बैठा हूँ मुझे आश्रम में आए अभी कुछ ही महीने हुए है गौरांग दास ने अभी अभी गीता के उस द्रिश्य की चर्चा की है, जब नायक अरजुन भय से ग्रसित हो जाता है यह पता चलता है कि अरजुन का डर सीधे युद्ध में शामिल होने के बजाई उसे रोक देता है वह तबाह हो गया है कि उस दिन इतने सारे लोग मर जाएंगे जिससे वह प्यार करता है भय और पीडा ने उसे पहली बार अपने कारियों पर सवाल उठाने के लिए प्रेरित किया ऐसा करने से वह मानव नैतिक्ता, आध्यात्मिक्ता और क्रिश्न के अनुसार जीवन कैसे काम करता है जो उनके सार्थी हैं के बारे में एक लंबी बातचीत के लिए उकसाता है जब गोरांगदास अपना व्याख्यान समाप्त करते हैं तो वे हमें अपनी आखे बंद करने के लिए कहते हैं फिर हमें अपने अतीत के डर को दूर करने के लिए निर्देशित करते हैं नकेवल इसकी कलपना करें बल्कि इसे अपने शरीर में महसूस करें उस अनुभव के सभी द्रेशे, द्वनिया और गंथ वह हमें बताता है कि यह महत्वपूर्ण है कि हम कुछ मामूली न चुने जैसे कि स्कूल में पहला दिन या तैरना सीखना जब तक कि वे अनुभव वास्तव में भयानक न हो लेकिन कुछ महत्वपूर्ण वह चाहता है कि हम अपने गहरे डर के साथ एक नया रिष्टा उजागर करें, स्वीकार करें और एक नया रिष्टा बनाएं हम चारों और मजाग करना शुरू कर देते हैं, कोई मेरी सैर पर मेरे सामने आय साम्प की खाल पर मेरी अतिरंजना का मजाग उडाता है गौरंग दास हमारी हरकतों को जानते हुए भी स्वीकार करते हैं, यदि आप इस गतिविधी को ठीक से करना चाहते हैं, वे कहते हैं, आपको अपने दिमाग के उस हिससे से आगे बढ़ना होगा जो इसका मजाग उडा रहा है यह एक रक्षा तंत्र है, जो आपको वास्तव में इस मुद्दे से निपटने से रोकता है, और यही हम डर के साथ करते हैं हम इस से खुद को विचलित करते हैं, गौरंग दास कहते हैं, आपको उस जगह से आगे जाने की जरूरत है हसी फीकी पड़ जाती है, और मैं लगभग सभी की रिव्ड को अपनी रिव्ड की हड़ी के साथ साथ सीधा महसूस कर सकता हूँ मैं अपनी आँखे बंद करता हूँ और मेरा दिमाग शान्थ हो जाता है, लेकिन मुझे अभी भी ज़्यादा उम्मीद नहीं है मैं किसी चीज से नहीं डरता, वास्तव में नहीं, मुझे लगता है फिर, जैसे जैसे मैं आगे और आगे जाता हूँ ध्यान, मेरे दिमाग के शोर और बकबक के बाद, मैं खुद से पूछता हूँ, मैं वास्तव में किस से डरता हूँ सच्चाई की जिल मिलाहट दिखाई देने लगती है मैं एक बच्चे के रूप में परीक्षा के अपने डर को देखता हूँ मुझे पता है, यह शायद तुच लगता है किसी को परीक्षा पसंद नहीं है, एहना लेकिन परीक्षाय मेरी कुछ सबसे बड़ी चिंताए थी ध्यान में बैठकर, मैं खुद को यह पता लगाने की अनुमती देता हूँ कि उस डर के पीछे क्या था मैं वास्तव में किस से डरता हूँ मैं फिर से खुद से पूछता हूँ धीरे धीरे, मैं मानता हूँ कि मेरा डर इस बात पर केंदरित था कि मेरे माता पिता और मेरे दोस्त मेरे स्कोर के बारे में क्या सोचेंगे और इसके परिणाम स्वरूप मेरे बारे में क्या सोचेंगे इस बारे में कि मेरा विस्तरित परिवार क्या कहेगा और मेरी तुलना मेरे चचेरे भायों और मेरे आसपास के अन्य सभी लोगों से कैसे की जाएगी मैं इस डर को अपने मन की आंखों में नहीं देखता मैं इसे अपने शरीर में महसूस करता हूँ मेरे सीने में जकडन, मेरे जबडे में तनाव, जैसे कि मैं वहीं हूँ मैं वास्तव में किस से डरता हूँ फिर मैं उस समय के आसपास डरना शुरू कर देता हूँ जब मुझे स्कूल में परेशानी होती है मैं इतना चिंतित था कि मुझे निलंबित या निश्कासित कर दिया जाएगा मेरे मातापिता कैसे प्रतिक्रिया देंगे मेरे शिक्षक क्या सोचेंगे मैं खुद को और भी गहराई में जाने के लिए आमंतृत करता हूं मैं वास्तव में किस से डरता हूं मैं अपने मातापिता के आसपास इस डर को देखता हूं उनका साथ नहीं मिल रहा है और मुझे कम उम्र में उनकी शादी में मध्यस्थता करने की कोशिश कर रहा है सोचने की मैं उन दोनों को कैसे खुश कर सकता हूं मैं उन्हें कैसे प्रबंधित कर सकता हूं और सुनिश्चित कर सकता हूँ कि वे खुश है तभी मुझे अपने डर की जड़ मिल जाती है मैं वास्तव में किस से डरता हूँ मुझे डर है कि मैं अपने माताप पिता को खुश नहीं कर सकता जैसे ही मैंने उस रहस्योद घाटन को मारा मुझे पता है कि मैं अन्य सभी भयों के नीचे सच्चे भय तक पहुच गया हूँ यह एक पूर्ण श्रीर अहाक्षन है जैसे मैं पानी के नीचे गहरा और गहरा ढूब गया मेरी छाती के खिलाफ दबाव बढ़ रहा था सांस लेने के लिए तेजी से बेताब था और जब उस अहसास ने मुझे मारा तो मेरा सिर उपर उठ गया और मैं हवा के लिए हामफने लगा आदे घंटे पहले मुझे यकीन हो गया था कि मैं किसी भी चीज से नहीं डरता और अचानक मैं अपने सबसे गहरे डर और चिंताओं को उजागर कर रहा था जिसे मैं वर्षों से खुद से पूरी तरह चुपाने में कामयाब रहा था धीरे से लेकिन लगातार अपने आप से यह पूछ कर कि मैं किस से डरता हूँ मैंने अपने दिमाग को इस सवाल को चकमा देने से मना कर दिया हमारा दिमाग हमें असहज स्थानों में प्रवेश करने से रोकने में वास्तव में अच्छा है लेकिन किसी प्रश्ण को दोबारा दोहराने के बजाए उसे दोहरा कर हम अनिवारे रूप से अपने मस्तिष्ट को गेर लेते हैं अब यह स्वयं के प्रती आकरामक होने के बारे में नहीं है यह कोई पूछताच नहीं है यह एक साक्षातकार है आप खुद से सवाल इमानदारी से पूछना चाहते हैं, जब रदस्ती से नहीं परीक्षा परिणाम से डरने को मैं शाखा कहता हूँ जैसे जैसे आप अपने डर के साथ अपने रिष्टे को विक्सित करते हैं आपको शाखाओं के बीच अंतर करना होगा आपके आत्म साक्षातकार के दोरान आने वाले ततकाल भए और जड़ परीक्षा परिणामों के अपने डर और दिखाई देने वाले अन्ग, शाखाओं के डर को ट्रेक्ट करने से मैं जड़ तक पहुँच गया, इस डर से की मैं अपने मातापिता को खुश नहीं कर सकता डर का डर एक भिक्षु के रूप में अपने तीन वर्षों के दोरान, मैंने अपने भय के भय को दूर करना सीखा सजा, अपमान, या अस्फलता का डर और उनके साथ के नकारात्मक द्रिष्टिकुंग, अब आत्मसंगरक्षन के मेरे पथभरष्ट प्रयासों को आगे नहीं बढ़ाते हैं मैं उन अवसरों को पहचान सकता हूँ जो संकित से डरते हैं डर हमें उन सोच और व्यवहार के पैटर्न को पहचानने और संबोधित करने में मदद कर सकता है, जो हमारी सेवा नहीं करते हैं हम अपने डर को हमें चलाने देते हैं, लेकिन डर ही हमारी असली समस्या नहीं है हमारी असली समस्या यह है कि हम गलत चीजों से डरते हैं, हमें वास्तव में डरना चाहिए कि हम उन अवसरों को खो देंगे जो डर प्रदान करता है The Gift of Fear में दुनिया के प्रमुख सुरक्षा विशेशग्यों में से एक गेविन डी बेकर इसे एक शांदार आंतरिक अभिभावक कहते हैं, जो आपको खत्रों से आगाह करने और जोखिम भरी परिस्थितियों में आपका मार्गदर्शन करने के लिए तैयार है अक्सर, हम दर की चेतावनी को नोटिस करते हैं, लेकिन उसके मार्गदर्शन को नजर अंदाज कर देते हैं यदि हम यह पहचानना सीखें कि कौन सा डर हमें अपने बारे में सिखा सकता है और हम क्या महत्व देते हैं, तो हम इसे अपने जीवन में अधिक अर्थ, उद्देशे और पूर्ती प्राप्त करने के लिए एक उपकरण के रूप में उप्योग कर सकते हैं हम में से सबसे अच्छा पाने के लिए हम दर का उप्योग कर सकते हैं कुछ दशक पहले, वैग्यानिकों ने एरिजोना रेगिस्तान में एक प्रयोग किया था जहां उन्होंने बायो स्फियर टू का निर्मान किया था हवा के साथ एक विशाल स्टील और कांच का बाड़ा जो शुद्ध पानी, पोशक तत्वों से भर पूर मिट्टी और बहुत सारी प्राकृतिक रोशनी से युक्त था यह भीतर के वनस्पतियों और जीवों के लिए आदर्श रहने की स्थिती प्रदान करने के लिए था और जबकि यह कुछ मायनों में सफल रहा, एक तरह से यह एक पूर्ण विफलता थी बार-बार, जब बायोस्फियर के अंदर के पेड एक निश्चित उँचाई तक बढ़ते हैं, तो वे बस गिर जाते हैं सबसे पहले, घटना ने वैग्यानिकों को भ्रमित किया अंत में, उन्होंने महसूस किया कि बायोस्फियर में पेडों के स्वास्थे के लिए आवशेक एक प्रमुख तत्व की कमी है, हवा प्राकृतिक वातावरन में पेड हवा से जूम उठते हैं वे अपनी स्थिर्ता बढ़ाने के लिए मजबूत चाल और गहरी जड़े उगा कर उस दबाव और आंदोलन का जवाब देते हैं हम अपने स्वनिर्मित बायोस्फियर के आरामदायक बुलबुले में रहने की कोशिश में बहुत समय और उर्जा बरबाद करते हैं हम तनाव और परिवर्तन की चुनौतियों से डरते हैं, लेकिन वे तनाव और चुनौतियां हवा हैं, जो हमें मजबूत बनाती हैं 2017 में, एलेक्स होननोल्ड ने दुनिया को चौंका दिया जब वह फ्री राइडर पर चढ़ने वाले पहले व्यक्ति बन गए, योसेमाइट नेशनल पार्क के प्रसिद्ध एल कैपिटन पर लगभग 3,000 फुट की चढ़ाई, पूरी तरह से रस्सियों के बिना होननोल्ड की अविश्वसनी उपलब्धी पुरसकार विजेता वृत्त चित्रफरी सोलो का विशय थी फिल्म में होननोल्ड से पूछा जाता है, कि वह यह जानकर कैसे निप्टता है, कि जब वह स्वतंत्र रूप से चढ़ता है, तो विकल्प पूर्णता या मृत्यू होते हैं लोग आपके डर को दबाने की कोशिश करने के बारे में बात करते हैं, उन्होंने जवाब दिया मैं इसे एक अलग तरीके से देखने की कोशिश करता हूँ, मैं बार-बार चालों का अभ्यास करके अपने आराम शेत्र का विस्तार करने की कोशिश करता हूँ मैं दर के माध्यम से तब तक काम करता हूँ जब तक की यह अब दरावना नहो हुन्नोल्ड का डर उन्हें एक समारक मुक्त एकल का प्रयास करने से पहले व्यापक मात्रा में केंदृत काम करने के लिए प्रेरित करता है अपने डर को उत्पादक बनाना उसके प्रशिक्षन का एक महत्वपूर्ण घटक है और इसने हुन्नोल्ड को उसके चड़ाई के खेल के शीर्ष और पहाडों की चोटी तक पहुचाया है यदि हम तनाव और उसके साथ आने वाले डर को नकारात्मक के रूप में देखना बंद कर सकते हैं और इसके बजाए संभावित लाभों को देखते हैं तो हम डर के साथ अपने रिष्टे को बदलने के रास्ते पर हैं तनाव प्रतिक्रिया तनाव के बारे में सबसे पहले हमें यह महसूस करने की आवश्यक्ता है कि यह समस्याओं को वर्गी कृत करने का अच्छा काम नहीं करता है हाल ही में मुझे वर्चूल रियलिटी डिवाइस का परेक्षन करने का मौका मिला आभासी दुनिया में मैं एक पहाड पर चड़ रहा था जैसे ही मैंने एक कगार पर कदम रखा मुझे ऐसा लगा जैसे मैं वास्तव में हवा में आठ हजार फीट की दूरी पर हूँ जब आपका दिमाग चिलाता है दर आपका शरीर इस बात में अंतर नहीं कर सकता की खत्रव वास्तविक है या कालपनिक चाहे आपका अस्तित्व खत्रे में है या आप अपने करों के बारे में सोच रहे हैं जैसे ही वह दर संकित बंध हो जाता है हमारे शरीर हमें लड़ने या भागने के लिए या कभी कभी जमने के लिए तैयार करते हैं यदि हम इस हाई अलर्ट डर की स्थिती में बहुत बार लॉन्थ होते हैं तो वे सभी तनाव हार्मोन हमें नीचे की ओर भेजना शुरू कर देते हैं जिससे हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली, हमारी नींद और हमारी चंगा करने की इक्षमता प्रभावित होती है फिर भी अधेनों से पता चलता है कि रुकरुक कर होने वाले तनावों से सफलता पूर्वक निपटने में सक्षम होना जैसे कि उस बड़ी कारे परियोजना का प्रबंधन करना या किसी नए घर में जाना उनसे सीधे संपर्थ करें जैसे वे पेड हवा में खड़े होते हैं बेहतर स्वास्थे के साथ साथ उपलब्धी और कल्यान की अधिक भावनाओं में योगदान करते हैं जब आप भय और कठिनाई का सामना करते हैं तो आप महसूस करते हैं कि आप भय और कठिनाई से निपटने में सक्षम हैं यह आपको एक नया द्रिष्टी कोंग देता है यह विश्वास कि जब बुरी चीजें होती हैं तो आप उन्हें संभालने के तरीके खोज लेंगे उस बढ़ी हुई निश्पक्षता के साथ आप यह अंतर करने में बेहतर हो जाते हैं कि वास्तव में क्या डरने लायक है और क्या नहीं उपर वर्नित भय ध्यान से मैं इस विचार के साथ आया था कि डर के लिए हमारे पास चार अलग अलग भावनात्मक प्रतिक्रियाएं हैं हम घबराते हैं, हम जम जाते हैं, हम भाग जाते हैं, या हम इसे दफन कर देते हैं, क्योंकि मैंने अपने माता पिता के बारे में अपनी चिंता को दफन कर दिया था पहले दो छोटी अवधी की रणनीतिया हैं, जबकि दूसरी दो लंबी अवधी की हैं, लेकिन ये सभी हमें स्थिती से विचलित करती हैं, और हमें अपने डर का उत्पादक रूप से उप्योग करने से रोकती हैं दर के साथ अपने रिष्टे को बदलने के लिए हमें इसके बारे में अपनी धारना बदलनी होगी एक बार जब हम उस मूले को देख सकते हैं जो दर प्रदान करता है, तो हम बदल सकते हैं कि हम कैसे प्रतिक्रिया देते हैं इस रिप्रोग्रामिंग में एक आवशेक कदम दर के प्रती हमारे प्रतिक्रिया पैटर्न को पहचानना सीख रहा है दर के साथ काम करें मैंने उलेक किया है कि भिक्षु जागरूकता के साथ विकास प्रक्रिया शुरू करते हैं जैसे हम नकारात्मक्ता का सामना करते समय करते हैं वैसे ही हम अपने डर को बाहर करना चाहते हैं और वस्तुनिष्ठ परेवेक्षक बनकर उससे एक कदम पीछे हटते हैं डर के साथ काम करना सीखने की प्रक्रिया केवल कुछ अभ्यास करने के बारे में नहीं है जो सब कुछ हल करती है, यह दर के प्रती अपना द्रिष्टी कोंग बदलने के बारे में है, यह समझना की इसमें कुछ है, फिर पहचानने और बाहर निकलने की कोशिश करने का काम करने के लिए प्रतिबध है, हर बार प्रकट होने पर आपके व्याकुलता के पैटर्न के बा को स्वीकार करने से इनकार करना तो हमारे डर को नकारात्मक से सकारात्मक में बदलने का पहला कदम बस यही करना है अपने डर को स्वीकार करें अपने डर से इस खाई को पाटने के लिए हमें इसकी उपस्थिती को स्वीकार करना चाहिए जैसा कि मेरे शिक्षक ने हमें बता मैं तुम्हें देखता हूँ, हमारे दर्द के लिए। या चाहिए जब हम कहते हैं मैं तुम्हें देखता हूँ हम उस पर ध्यान दे रहे हैं जो वह मांग रहा है जैसे रोते हुए बच्चे को सुनना और पकड़ना होता है जब हम अपने डर को स्वीकार करते हैं तो लगातार सांस लेते हुए हमें अपनी मानसिक और शारीरिक प्रतिक्रियाओं को उसकी उपस्थिती में शांत करने में मदद मिलती है अपने डर की ओर चलो इससे परिचित हूँ इस प्रकार हम भय के साथ स्वयम को पूर्ण उपस्थिती में लाते हैं जब आप उस स्मोक अलारूम के बंद होने के बारे में जागते हैं तो आप स्वीकार करेंगे कि इस समय क्या हो रहा है और फिर आप घर से बाहर निकल जाएंगे बाद में शांत अवस्था में आप इस परचिंतन करेंगे कि आग कैसे लगी या कहा से आई आप बीमा कंपनी को फोन करेंगे आप कथा पर नियंतरन रखेंगे वह है भय के साथ वर्तमान समय में पहचानना और रहना इसे आजमाई अपने डर का मूल ल्यांकन करें एक छोर पर शूने और दूसरे पर दस के साथ एक रेखा खींचें आप सबसे बुरी चीज क्या सोच सकते हैं शायद यह एक लटवा मारने वाली चोट है या किसी प्रियजन को खोना है इसे लाइन पर दस बनाओ अब उसके संबंध में अपने वर्तमान भय का मूल ल्यांकन करें बस ऐसा करने से कुछ परिप्रेक्षे देने में मदद मिलती है जब आपको लगता है कि डर पैदा हो गया है तो उसे रेट करें यह वास्तव में डरावनी चीज के बगल में कहां गिरता है डर पैटर्न खोजें हमें अपने डर को स्वीकार करने के साथ साथ उसके साथ व्यक्तिगत भी होना चाहिए इसका मतलब उन स्थितियों को पहचानना है जिनमें यह नियमित रूप से प्रकट होता है अपने डर से पूछने के लिए एक शक्तिशाली सवाल फिर से दया और इमानदारी के साथ जितनी बार आवशेक हो है मैं आपको कब महसूस करता हूँ मत में भय के साथ अपने प्रारंभिक कारे के बाद मैंने उन सभी स्थानों और स्थितियों की पहचान करना जारी रखा जिनमें मेरा भय उभरा मैंने लगातार देखा कि जब मैं अपनी परीक्षा के बारे में चिंतित था जब मैं अपने मातापिता के बारे में चिंतित था या स्कूल में अपने प्रदर्शन के बारे में या परेशानी में पढ़ रहा था तो डर ने मुझे हमेशा एक ही चिंता में डाल दिया मुझे दूसरों द्वारा कैसा माना जाता था क्या, क्या वे मेरे बारे में सोचेंगे मेरा मूल भय मेरे निर्ने लेने को प्रभावित करता है वह जागरूकता अब मुझे तब प्रेरित करती है जब मैं एक निर्नायक क्षन तक पहुचता हूं और करीब से देखने के लिए खुद से पूचता हूं क्या यह निर्ने इस बात से प्रभावित है कि दूसरे मुझे कैसे देखेंगे इस तरह मैं अपने डर के बारे में अपनी जागरूकता का उपयोग एक उपकरण के रूप में कर सकता हूं ताकि मुझे ऐसे निर्ने लेने में मदद मिल सके जो वास्तव में मेरे मूलियों और उद्देशे के अनुरूप हूं कभी कभी हम अपने द्वारा किये जाने वाले कारियों के माध्यम से अपने डर का पता लगा सकते हैं और कभी कभी यह ऐसे कारे होते हैं जिन्हें करने से हम हिचकते हैं मेरा एक मुवक्किल एक सफल वकील था लेकिन वह कानून का अभ्यास करते करते ठक गई थी और कुछ नया करना चाहती थी वह मेरे पास इसलिए आई क्यों कि वह अपने डर को रोक रही थी क्या होगा अगर मैं कुदू और दूसरी तरफ कुछ भी नहो उसने मुझसे पूछा यह एक शाखा प्रश्न की तरह लग रहा था इसलिए मैं जांच करता रहा आप वास्तव में किस से डरते हैं मैंने उससे पूछा फिर धीरे से पूछती रही जब तक कि उसने एक आह भरी और कहा मैंने इस करियर को बनाने में बहुत प्रयास और उर्जा खर्च की है क्या होगा अगर मैं यह सब फेंक रहा हूँ मैंने फिर से पूछा और अंत में हम जड़ तक पहुँचे वह असफलता से डरती थी और दूसरों के द्वारा और खुद को एक बुद्धिमान सक्षम व्यक्ति से कम के रूप में देखा जा रहा था एक बार जब उसने अपने डर की वास्तविक प्रकृती को जान लिया और स्विकार कर लिया तो वह अपने जीवन में अपनी भूमिका को फिर से स्थापित करने की राह पर थी लेकिन पहले उसे इसके साथ कुछ वास्तविक अंतरंगता विक्सित करने की आवशेक्ता थी उसे अपने डर में चलने की जरूरत थी हमने जिन समस्याओं की पहचान की उनमें से एक यह थी कि उनका कोई रोल मोडल नहीं था वे सभी वकील जिन्हें वह जानती थी अभी भी पूर्नकालिक अभ्यास कर रहे थे उसे ऐसे लोगों को देखने की जरूरत थी जिन्होंने सफलता पूरवक कुछ संसकरण किया था जो वह करना चाहती थी इसलिए मैंने उसे उन पूर्व वकीलों को जानने के लिए समय बिताने के लिए कहा जो अब नए करियर में काम कर रहे थे जो उन्हें पसंद थे जब उसने ऐसा किया तो उसने नकेवल यह देखा कि वह जो सपना देख रही थी वह संभव था वह यह जानकर भी प्रसन हुई कि उनमें से कितने लोगों ने कहा कि वे अभी भी उस कौशल को लागू कर रहे हैं जो उन्होंने हासिल किया था और कानून का अभ्यास करते थे वह अपनी सारी मेहनत को आखिर नहीं फेंक रही होगी मैंने उनसे उन नौकरियों पर शोध करने के लिए भी कहा जिन पर वह विचार कर सकती हैं उस अभ्यास के माध्यम से उसने पाया कि संचार, टीम वर्क और समस्यास माधान जैसे कई को एक सफल वकील बनने के लिए सीखना था, अन्य जगहों पर भी अत्यधिक मांग की गई थी अपने डर के साथ उस अंतरंगता को विक्सित करके, करीब आना और जांच करना की वह किस चीज से डरती है उसने ऐसी जानकारी के साथ समाप्त किया जिसने उसे करियर बदलने के विचार के बारे में अधिक सशक्त और उत्साहित महसूस किया जब हम छोटे होते हैं, तो डर से खुद को विचलित करने के पैटर्न स्थापित होते हैं वे गहराई से जुड़े हुए हैं, इसलिए उन्हें उजागर करने में कुछ समय और प्रयास लगता है अपने डर के पैटर्न को पहचानने से हमें डर को जड़ तक पहुचाने में मदद मिलती है वहां से हम समझ सकते हैं कि क्या वास्तव में तातकालिकता का कोई कारण है या क्या हमारा डर वास्तव में हमें अपने मूलियों, जुनून और उद्देशे के साथ संग्रेखन में जीने के अवसरों को पहचानने के लिए प्रेरित कर सकता है भय का कारण आसकती डर का इलाज अलगाव ये देपी हम अपने भय के साथ घनिष्ठता विक्सित कर रहे हैं हम इसे अपनी स्वयम की इकाई के रूप में देखना चाहते हैं, जो हमसे अलग है जब हम अपनी भावनाओं के बारे में बात करते हैं, तो हम आमत और पर कहते हैं, कि हम वह भावना है मुझे गुसा मैं दुखी हूँ मुझे डर लग रहा है हमारे डर से बात करना इसे हमसे अलग करता है, और हमें यह समझने में मदद करता है, कि डर हम नहीं है यह सिर्फ एक ऐसी चीज है, जिसका हम अनुभव कर रहे हैं जब आप किसी ऐसे व्यक्ती से मिलते हैं, जो नकारात्मत वाइब देता है, तो आप इसे महसूस करते हैं, लेकिन आपको नहीं लगता कि वाइब आप ही है हमारी भावनाओं के साथ भी ऐसा ही है, वे कुछ ऐसी हैं, जिन्हें हम महसूस कर रहे हैं, लेकिन वे हम नहीं है मुझे गुस्सा आ रहा है, मुझे गुस्सा आ रहा है, ऐसे हटने की कोशिश करो मुझे दुख हो रहा है, मुझे डर लग रहा है एक साधारन बदलाव लेकिन एक गहरा बदलाव क्योंकि यह हमारी भावनाओं को उनके सही स्थान पर रखता है इस द्रिश्टिकों के होने से हमारी शुरुआती प्रतिक्रियाय शान्थ हो जाती हैं और हमें बिना किसी निर्ने के अपने डर और उसके आसपास की स्थिती की जाच करने का अवसर मिलता है जब हम अपने डर को उनके सुरूत पर वापस ट्रैक्त करते हैं तो हम मेंसे अधिकांश पाते हैं कि वे आसथी से निक्टता से संबंधित हैं चीजों को अपने पास रखने और नियंतरित करने की हमारी आवशेक्ता हम अपने बारे में अपने विचारों को भौतिक संपत्ती और जीवन स्थर के बारे में सोचते हैं जो हमें परिभाशित करते हैं रिष्टों के लिए हम एक चीज बनना चाहते हैं भले ही वे स्पष्ट रूप से दूसरे हूँ, वह बंदर मन सोच रहा है, साधू मन वैराग्य का अभ्यास करता है, हम महसूस करते हैं कि हमारे घरों से लेकर हमारे परिवारों तक सब कुछ उधार है, अस्थाई चीजों से चिपके रहना उन्हें हमारे उपर शक्ती देता ह और वे दर्द और भय के सुरोत बन जाते हैं, लेकिन जब हम अपने जीवन में हर चीज की अस्थाई प्रकृती को स्विकार करते हैं, तो हम उन्हें कुछ समय के लिए उधार लेने के सवभागय के लिए कृत गेता महसूस कर सकते हैं, यहां तक कि सबसे स्थाई संपत्ती सबसे अमीर और शक्तिशाली से संबंधित, वास्तव में उनकी नहीं है, यह हम्मे से बाकी लोगों के लिए भी उतना ही सठ है, और कई लोगों के लिए वास्तव में हम्में से अधिकांश के लिए वह अस्थिरता महान का कारण बनती है डर लेकिन जैसा कि मैंने आश्रम में सीखा हम अपने डर को स्वतंत्रता की एक उंची भावना में बदल सकते हैं हमारे शिक्षकों ने उपयोगी और हानिकारक भय के बीच भेद किया उन्होंने हमें बताया कि एक उपयोगी डर हमें उस स्थिती के प्रती सचेत करता है जिसे हम बदल सकते हैं यदि डॉक्टर आपको बताता है कि आपके आहार के कारण आपका स्वास्थे खराब है और आप विकलांगता या बीमारी से डरते हैं तो यह एक उपयोगी डर है क्योंकि आप अपना आहार बदल सकते हैं जब आपका स्वास्थे बेहतर होता है तो आप अपने डर को खत्म कर देते हैं लेकिन यह डरना की हमारे माता पिता मर जाएंगे एक आहत करने वाला डर है क्योंकि हम मामले की सच्चाई को नहीं बदल सकते हम जो नियंत्रित कर सकते हैं उस पर ध्यान के इंद्रित करके हम हानिकारक भय को उपयोगी भय में बदल देते हैं हम अपने मातापिता को मरने से नहीं रोक सकते हैं लेकिन हम डर का इस्तेमाल हमें याद दिलाने के लिए करते हैं, कि हम उनके साथ अधिक समय बिताएं। शांतिदेव के शब्दों में सभी बाहरी घटनाओं को नियंतरित करना संभव नहीं है, लेकिन अगर मैं केवल अपने मन को नियंतरित कर लूँ, तो दूसरी चीजों को नियंतरित करने की क्या जरूरत है। यह वैराग्य है, जब आप दूर से अपनी प्रतिक्रियाओं को देखते हैं, अपने भिक्षु मन के साथ, एक स्पष्ट द्रिष्टिकों के साथ निरने लेते हैं। अलगाव के बारे में एक आम गलत धारना है, जिसे मैं संभोधित करना चाहता हूँ। लोग अक्सर वैराग्य की तुलना उदासीनता से करते हैं। वे सोचते हैं कि चीजों, लोगों और अनुभवों को अस्थाई रूप से देखने या उन्हें दूर से देखने से जीवन का आनंद लेने की हमारी क्षमता कम हो जाती है, लेकिन ऐसा नहीं है। कल्पना कीजिए कि आप एक लक्चरी किराय की कार चला रहे हैं। क्या आप खुद से कहते हैं कि आप इसके मालिक हैं। बिल्कूल नहीं। आप जानते हैं कि आपके पास यह केवल सप्ताह के लिए हैं। और कुछ मायनों में जो आपको इसका अधिक आनंद लेने की अनुमती देता है। आप प्रशान्त तत राजमार्ग के नीचे एक परिवर्तनिय द्राइव करने के अवसर के लिए आभारी हैं। क्योंकि यह ऐसा कुछ है जो आपको हमेशा करने के लिए नहीं मिलेगा। कल्पना कीजिए कि आप सबसे खूबसूरत AIRBNB में रह रहे हैं। इसमें एक होट तब, शेफ की रसोई, समुद्र के द्रेश यह हैं। यह बहुत सुन्दर और रोमान चक है। आप एक हफ़ते में अपने जाने के डर से हर पल वहां नहीं बिताते हैं। जब हम स्वीकार करते हैं, कि हमारे सभी आशीरवाद एक फैंसी किराय की कार या एक सुन्दर AIRBNB की तरह हैं। तो हम उन्हें खोने के निरंतर डर में जीते बिना उनका आनंद लेने के लिए स्वतंत रहें। हम सभी भाग्यशाली वेकेशनर्स हैं, जो होटल अर्थ में अपने प्रवास का आनंद ले रहे हैं। वैराग्य भय को कम करने का अंतिम अभ्यास है। एक बार जब मैंने अपने मातापिता को निराश करने के बारे में अपनी चिंता की पहचान की, तो मैं इस से अलग होने में सक्षम हो गया। मुझे एहसास हुआ कि मुझे अपने जीवन की जिम्मेदारी लेनी है। मेरे मातापिता परेशान हो सकते हैं, वे शायद नहीं, उस पर मेरा कोई नियंतरन नहीं था। मैं केवल अपने मूलियों के आधार पर निरने ले सकता था। इसे आज माई अपने अनुलगनकों का ओडिट करें। अपने आप से पूछें, मैं खोने से क्या डरता हूँ। बाहरी से शुरू करें, क्या यह आपकी कार, आपका घर, आपका रूप है। आप जो कुछ भी सोचते हैं, उसे लिखें। अब आंतरिक के बारे में सोचें, आपकी प्रतिष्ठा, आपकी स्थिती, आपकी भावना। उन्हें भी लिख लें। ये सन्युक्त सूचिया आपके जीवन में दर्द का सबसे बड़ा स्रोत होने की संभावना है, इन चीजों को दूर ले जाने का आपका डर। अब उन चीजों के साथ अपने मानसिक संबंध को बदलने के बारे में सोचना शुरू करें ताकि आपको उनसे कम लगाव हो। याद रखे आप अभी भी अपने साथी, अपने बच्चों, अपने घर, अपने पैसे को अनासती के स्थान से पूरी तरह से प्यार और आनंद ले सकते हैं। यह समझने और स्वीकार करने के बारे में है कि सभी चीजे अस्थाई हैं और हम वास्तव में किसी भी चीज का स्वामित्व या नियंत्रन नहीं कर सकते हैं ताकि हम इन चीजों की पूरी तरह से सराहना कर सकें और वे हमारे जीवन को बढ़ा सकें नक्की पकड और भय का सुर करें यदि आप भाग्यशाली हैं यह एक आजीवन अभ्यास है लेकिन जैसे जैसे आप इस तथे को अधिक से अधिक स्विकार करते हैं कि हम वास्तव में किसी भी चीज के स्वामी या नियंतरन नहीं करते हैं आप पाएंगे कि आप वास्तव में लोगों चीजों और पकालिक भय का प्रबंधन अपने डर से अलग होने से आप उन्हें संबोधित कर सकते हैं सालों पहले एक दोस्त की नौकरी चली गई नौकरियां सुरक्षा हैं और हम सभी स्वाभाविक रूप से मिझ पर भोजन रखने के विचार से जुड़े हुए हैं तुरंद मेरा द दिलों को कवर करने के लिए दो या तीन गिग्स प्राप्त करने होंगे उन्होंने नकेवल भविशे के बारे में गंभीर भविशेवानियां की उन्होंने अतीत पर सवाल उठाना शुरू कर दिया मुझे अपने काम में बेहतर होना चाहिए था मुझे और अधिक और अध एक घंटे काम करना चाहिए था जब आप घबराते हैं तो आप उन परिणामों का अनुमान लगाने लगते हैं जो अभी तक पूरे नहीं हुए हैं दर हमें फिक्षन राइटर बनाता है हम एक आधार, एक विचार, एक दर के साथ शुरू करते हैं क्या होगा यदी जब हम भविशे के परिणामों की आशा करते हैं तो भय हमें अपनी कलपनाओं में कैद कर लेता है रोमन्स तो एक दार्शनिक सेनेका ने देखा की हमारे डर हमारे खत्रों से कहीं अधिक हैं और हम वास्तविक्ता की तुलना में हमारी कलपना में अधिक पीडित हैं अगर हम मौके पर ही अलग हो जाते हैं तो हम तीवरतनाव का प्रबंधन कर सकते हैं एक किसान के बारे में एक पुराना ताववादी द्रिश्टांत है जिसका घोडा भाग गया कैसे अशुब है उसका भाई उसे बताता है किसान जुक जाता है अच्छी बात, बुरी बात, कौन जानता है वे कहते हैं एक सप्ता बाद में स्वच्छन्द घोडा अपने घर का रास्ता खोज लेता है और उसके साथ एक सुन्दर जंगली घोडी है वह आश्चरेजनक है उसका भाई बिना किसी इरश्या के नए घोडे की प्रशंसा करते हुए कहता है फिर से किसान अडिक है अच्छी बात, बुरी बात, कौन जानता है वे कहते हैं कुछ दिनों बाद, किसान का बेटा घोडी पर चर जाता है जंगली जानवर को वश्मे करने की उम्मीद करता है लेकिन घोडा हिरन और पीछे भाग जाता है और लड़का जमीन पर गिर जाता है एक पैर तोड़ देता है कैसे अशुब है उसका भाई संतोश के साथ कहता है अच्छी बात, बुरी बात, कौन जानता है किसान फिर से जवाब देता है अगले दिन गाव के युवकों को फोज में बुलाया जाता है लेकिन बेटे का पैर तूट जाने के कारण उसे ड्राफ्ट से छूट मिल जाती है उसका भाई किसान से कहता है कि निश्चे ही यह सबसे अच्छी खबर है अच्छी बात, बुरी बात, कौन जानता है किसान कहता है इस कहानी में किसान, क्या होगा में को नहीं गया, बलकि, क्या है परध्यान के इंद्रित किया मेरे भिक्षु प्रशिक्षन के दोरान हमें सिखाया गया था, पल का अंयाई मत करो। मैंने उसी सलाह को किसी ऐसे व्यक्ति को दिया जिसे मैंने सलाह दी थी कि किसने अपनी नोकरी खो दी। पल का अन्याय करने के बजाए उसे अपनी स्थिती को स्वीकार करने की आवशेक्ता थी और जो कुछ भी आया उस पर ध्यान के इंद्रित करना जो वह नियंत्रित कर सकता था मैंने उसके साथ काम किया, पहले सब कुछ धीमा कर दिया, फिर उसकी स्थिती के तथियों को स्वीकार करते हुए उसने अपनी नौकरी अवधिखो दी थी वहां से उसके पास एक विकल्प था, वह घबरा सकता था या जम सकता था, या वह इस अवसर को एक उपकरन के रूप में दर के साथ काम करने के लिए ले सकता था, इसका उपयोग इस बात के संकेतक के रूप में कर सकता था कि उसके लिए वास्तव में क्या मायने रखता है औ तो उसने कहा कि वह अपने परिवार की देखभाल नहीं कर पाएगा। मैंने धीरे से उससे और अधिक विशिष्ट होने का आग्रह किया। उन्होंने कहा कि उन्हें पैसों की चिंता है। इसलिए मैंने उसे चुनोती दीख कि वह अपने परिवार का समर्थन करने के अन्य तरीकों के बारे में सोचें। आखिरकार उसकी पतनी काम करती थी, इसलिए उनके पास कुछ पैसे आ रहे थे, वे सडक पर नहीं निकलने वाले थे। समय, उन्होंने कहा, अब मेरे पास अपने बच्चों के साथ बिताने, उन्हें स्कूल ले जाने और उनके ग्रिहकारे में मदद करने का समय है। और जब वे स्कूल में होंगे, मेरे पास वास्तव में एक नई नौकरी की तलाश करने का समय होगा। एक बेहतर, क्योंकि वह धीमा हो गया, अपने डर को स्वीकार कर लिया, और उसके चारों और स्पष्टता प्राप्त कर ली, वह अपने आतंक को शांत करने में सक्षम था और देखता था कि डर वास्तव में उसे एक अवसर के लिए सचित कर रहा था समय धन का दूसरा रूप है, उसने महसूस किया कि जब उसने अपनी नौकरी खो दी थी, तो उसने कुछ और हासिल किया था जो बहुत मूलेवान था अपने नए समय का उप्योग करते हुए, वह नकेवल अपने बच्चों के जीवन में अधिक उपस्थित था, बलकि उसे एक नई, बेहतर नौकरी भी मिली स्थिती को फिर से परिभाशित करने से उसे उर्जा को नकारात्मक रूप से निकालने से रोका गया और उसे सकारात्मक रूप से लागू करना शुरू करने के लिए प्रोथ साहित किया फिर भी उस क्षन का न्याय नहीं करना और अवसर के लिए खुला रहना कठिन है जब अग्यात भविशे आपके शरीर और मस्तिष्क के माध्यम से एक बवंदर की तरह घूमता है कभी कभी हमारी घबराहट या रुकी हुई प्रतिक्रियाय हमसे आगे निकल जाती है और निर्ने को स्थगित करना मुश्किल बना देती है आईए कुछ रन्नीतियों के बारे में बात करते हैं जो हमें घबराहट और भय में सुधार करने में मदद करती है शौर्ट सर्किट डर सवभग्य से शौर्ट सर्किट के लिए एक सरल शक्तिशाली उपकरन आतंक प्रतिक्रिया हमेशा हमारे साथ होती है हमारी संस इससे पहले कि मैं कोई भाशन दूँ जब मैं अपना परिचय सुनने के लिए मंच के बाहर खड़ा होता हूँ तो मुझे लगता है कि मेरा दिल तेजी से इदड़क रहा है और मेरे हाथ नम हो रहे है मैंने ऐसे लोगों को प्रशिक्षित किया है जो पूर्ण एरेनास के सामने प्रदर्शन करते हैं और जो लोग रोजमर्रा की बैठकों में उपस्थित होते हैं और हम मेंसे बाकी लोगों की तरह वे शारीरिक रूप से अपने अधिकांश डर को महसूस करते हैं चाहे वह प्रदर्शन की चिंता हो या सामाजिक भय जैसे कि नौकरी के लिए साक्षातकार से पहले या किसी पार्टी में भाग लेना हमारा डर शरीर में प्रकट होता है और ये शारीरिक संकित पहले संकित हैं कि डर खत्म होने वाला है घबराहट और ठंड लगना हमारे शरीर और हमारे दिमाग के बीच का संबंध है या तो हमारे शरीर हाई अलर्ट पर चले जाते हैं और हमारी मानसिक प्रक्रियाओं से आगे निकल जाते हैं या हमारे दिमाग दोड रहे होते हैं और हमारे शरीर बंद होने लगते हैं एक भिक्षु के रूप में मैंने अपने शरीर और दिमाग को फिर से संगठित करने और डर को रोकने से रोकने में मदद करने के लिए एक सरलसास लेने का व्यायाम सीखा जब भी मैं किसी बड़े समुह को भाशन देने वाला होता हूँ तनावपूर्ण बैठक में प्रवेश करता हूँ या ऐसे लोगों से भरे कमरे में जाता हूँ जिन्हें मैं नहीं जानता तब भी मैं इसका उप्योग करता हूँ इसे आजमाए घबराए नहीं शरीर और दिमाग को वास्तविक बनाने के लिए अपनी सांस का प्रयोग करें अपने आपको शान्त और आराम करने के लिए सास लें ध्यान प्रिष्ट 89 देखें वन धीरे धीरे फोर की गिंती में श्वास लें टू फोर तक गिनें फोर तब तक दोहराए जब तक आप महसूस न करें कि आपकी हरिदे गती धीमी हो गई है यह वास्तव में इतना आसान है आप देखते हैं गहरी सांस लेने से हमारे तंत्री का तंत्र का एक हिस्सा सक्री हो जाता है जिसे वेगस तंत्री का कहा जाता है जो बदले में हमारे पूरे शरीर में एक विश्राम प्रतिक्रिया को उत्तेजित करता है नियंत्रित श्वास का सरलकारे एक स्विच को फिलिप करने जैसा है जो हमारे तंत्री का तंत्र को बदल देता है सहानु भूती या लड़ाई उड़ानफरीज राजे से पैरा सिंपेथेटिक या आराम पाचन राजे हमारे दिमाग और शरीर को एक साथ वापस आने की इजाज़त देता है पूरी कहानी देखें संस मौके पर ही काम आती है लेकिन कुछ आशंकाओं को सिर्फ अपनी संस से दूर करना मुश्किल होता है जब हम अस्थिर्ता के दोर से गुजरते हैं तो हमें दर लगता है कि आगे क्या होगा जब हम जानते हैं कि हमारे पास एक परीक्षा या नौकरी के लिए साक्षातकार है तो हम परिणाम से डरते हैं फिलहाल हम पूरी तस्वीर नहीं देख सकते हैं लेकिन जब तनावपूर्ण अवधी बीत जाती है तो हम अनुभव से सीखने के लिए कभी पीछे मुड कर नहीं देखते जीवन असंबंधित घटनाओं का संग्रह नहीं है यह एक कथा है जो अतीत और भविषय में फैली हुई है हम स्वाभाविक कहानीकार हैं और हम उस प्रवरित्ती का उप्योग हमारे नुकसान के लिए कर सकते हैं भविषय की संभावित घटनाओं के बारे में दरावनी कहानियां बताने के लिए हमारे जीवन को एक एकल, लंबी, निरंतर कहानी के रूप में देखने का प्रयास करना बेहतर है, न की केवल कटे हुए तुकडे जब आपको किसी नौकरी के लिए काम पर रखा जाता है, तो सभी खोई हुई नौकरियों और या असफल साक्षातकारों पर विचार करने के लिए कुछ समय निकालें, जिसके कारण यह जीत हासिल हुई आप उन्हें रास्ते में आवशेक चुनोतियों के रूप में सोच सकते हैं जब हम अपने जीवन के अनुबवों और अवधियों को विभाजित करना बंद करना सीखते हैं, और इसके बजाए उन्हें एक बड़े आख्यान में द्रिशियों और कारियों के रूप में देखते हैं, तो हम परिप्रेक्षे प्राप्त करते हैं, जो हमें दर से निपटन में मदद करता है, इसे आज माई पल का विस्तार करें, कुछ महान सोचें जो आपके साथ हुआ, शायद यह एक बच्चे का जन्म था या आपको वह नई नौकरी मिल रही थी जो आप चाहते थे, उस खुशी को एक पल के लिए खुद को महसूस करने दें, अब इसके ठीक पहले घटी घटनाओं पर ध्यान दें, आपके बच्चे के जन्म से पहले या उस नौकरी के लिए चुने जाने से पहले आपके जीवन में क्या चल रहा था, शायद गर्भधारन करने के लिए असफल प्रयास करने या तीन अन्य नौकरियों से खारिज किये जाने के महीनो और महीनों में आपने आवेदन किया था, अब उस कथा को एक पूरी कहानी के रूप में देखने का प्रयास करें, अच्छे से बुरे की और एक प्रगती, अपने आपको इस विचार के लिए खोले कि शायद चुनोती पूर्ण समय के दोरान जो हुआ वह वास्तव में उस चीज के लिए रास्ता साफ कर रहा था जिसे आप अभी मना रहे हैं, या इसके बाद आने वाले अनुभव के बारे में आपको और भी खुश महसूस कर रहे हैं, अब उन चुनोतीयों के लिए कृत गैता व्यक्त करने के लिए कुछ समय निकाले और उन्हें अपने जीवन की कहानी में बुने, बेशक हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते हैं, जब हम वास्तव में चुनोतीयों का सामना कर रहे होते हैं, तो खुद को यह बताना मुश्किल होता है, यह एक अच्छी बात हो सकती है, लेकिन जितना अधिक हम रियर व्यू मिरर में देखने का अव्यास करते हैं, और हमारे द्वारा अनुभव किये गए कठिन समय के लिए कृत गेता प्राप्त करते हैं, उतना ही हम अपने को बदलना शुरू करते हैं, प्रोग्रामिंग, दुख और कृत गेता के बीच की खाई छोटी और छोटी होती जाती है, और कठिनाई के क्ष और ठंड से निप्टा जा सकता है, लेकिन ये अल्पकालिक भय प्रतिक्रियाएं हैं, दर से हमारा ध्यान भटकाने के लिए हम जिन दो दीर घकालिक रणनीतियों का उप्योग करते हैं, उन्हें नियंतरित करना बहुत कठिन है, दफनाना और भाग जाना, इन रणनीतियो के काम करने के तरीके को समझने के मेरे पसंदीदा तरीकों में से एक में आग लगाना शामिल है, मान लीजिए कि आप आधी रात को अपने स्मोक डिटेक्टर की बीब के लिए जागते हैं, तुरंद आप डरते हैं, जैसा आपको होना चाहिए, उस संकेत ने अपना काम किय जो आपका ध्यान आकर्शित करना था, अब आपको धुएं की गंध आती है, तो आप अपने परिवार और पालतू जानवरों को एक साथ इकट्था करते हैं, और आप घर से बाहर निकलते हैं, यह दर अपने सर्वोत्तम उप्योग के लिए रखा गया है, लेकिन क्या होग अगर स्मोक अलार्म सुनने पर स्थिती का तुरंत आकलन करने और तारकिक अगले कदम उठाने के बजाए, आप जल्दी से स्मोक डिटेक्टर पर चले गए, बैटरी हटा दी और वापस बिस्तर पर चले गए, जैसा कि आप कलपना कर सकते हैं, आपकी समस्याएं बढ़ने वाली हैं, फिर भी हम अकसर डर के साथ ऐसा करते हैं, आकलन करने और प्रतिक्रिया देने के बजाए, हम स्थिती को न कारते हैं, या छोड़ देते हैं, रिष्टे एक ऐसी जगह है, जहां हम आमतार पर बचने के समाधान का उप्योग करते हैं, मान लीजिए कि आपका अप प्रेमिका के साथ कोई बड़ा विवाद चल रहा है, उसके साथ बैठने और क्या हो रहा है, आग बुझाना, के बारे में बात करने के बजाए, या यहां तक की यह पता लगाने के लिए कि आप एक साथ रहने के लिए नहीं हैं, सुरक्षित रूप से और शांती से सभी को घर से बाहर निकालना, आप सब कुछ ठीक होने का दिखावा करते हैं, जबकि विनाशकारी आग जलती है, जब हम दर को नकारते हैं, तो हमारी समस्याएं हमारा पीछा करती हैं, वास्तव में वे शायद बड़े और बड़े होते जा रहे हैं, और कुछ बिंदु पर हमें उनसे निपटने के लिए मजबूर किया जाएगा, जब सब कुछ विफल हो जाता है, तो दर्द हमें ध्यान देता है, यदि हम उस संकित से नहीं सीखते हैं, जो हमें किसी समस्या के प्रती सचेत करता है, तो हम समस्या के परिणामों से ही सीख लेंगे, जो की बहुत कम वा चीत होती है, परिणाम स्वरूप हम मजबूत हो जाते हैं, गीता हमें जो पहला पाठ सिखाती है, वह यह है कि भय से कैसे निपटा जाए, यूद्ध शुरू होने से पहले के क्षणों में, जब अर्जुन भय से परास्त हो जाता है, तो वह उससे भागता नहीं है, और न जो उसे पहली बार प्रतिबिम्बित करता है, अक्सर कहा जाता है कि, जब वही रहने का डर परिवर्तन के डर से अधिक हो जाता है, तब हम बदलते हैं, वह अंतरद्रिष्टी और समझ के रूप में मदद मांगता है, उस क्रिया में, उसने अपने डर से नियंतरित होने से इसे समझने के लिए स्थानांतरित करना शुरू कर दिया है, उपन्यास फाइट क्लब के लेखक चक पलाह नियुक ने अपनी पुस्तक इन्विजिबल मॉन्स्टर्स रीमिक्स में लिखा है, जिस चीज से आप दोडते हैं, वह आपके साथ अधिक समय तक रहती है, जिस च मैंने शायद ही कभी घबराहत या फ्रीज प्रतिक्रियाओं का अनुभव किया, लेकिन इसका मतलब यह नहीं था कि मुझे कोई डर नहीं था, इसका मतलब था कि मैं उन्हें नीचे धकेल रहा था, जैसा कि मेरे शिक्षक ने कहा, जब डर दब जाता है, तो यह कुछ ऐसा होता है, जिस से हम चिपके रहते हैं, और यह हर चीज को तंग महसूस कराता है, क्योंकि हम उन चीजों के बोज तले दब जाते हैं, जिन्हें हमने कभी छोड़ा नहीं है, चाहे आप उन्हें दबा दे या उनसे दूर भाग जाए, आपके डर और आपकी समस्याएं आपके साथ रहती हैं, और वे जमा हो जाती हैं, हम सोचते थे कि अगर पर्यावरन की परवाह किये बिना हम अपना कच्रा लेंदफिल में फेंक देते हैं, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, अगर हम इसे नहीं देख सकते या इसे सूंग नहीं सकते, तो हमें लगा कि यह किसी तरह अपना ख्याल रखेगा, फिर भी विनेमन से पहले लेंदफिल प्रदूशित जल आपूर्ती करते हैं, और आज भी वे सन्यूकत राजे अमेरिका में मानवजनित मीथिन गैस के सबसे बड़े उतपादकों में से एक हैं, उसी तरह हमारे डर को दफनाने से हमारे आंत सबसे पहले सतही स्तर पर कुछ आशंकाएं सामने आएंगी, व्यायाम के साथ बने रहें, अपने आप से पूछें कि मैं वास्तव में किस से डरता हूं, और बड़े और गहरे भैस्वयन प्रकट होने लगेंगे, ये उत्तर आमतौर पर एक साथ नहीं आते हैं, आमतौर प पर्तों के नीचे आपके डर की असली जड़ तक धूबने में कुछ समय लगता है, समय के साथ खुद को प्रकट करने वाले उत्तर के लिए खुले रहें, और शायद ध्यान या अन्य के इंदृत सत्र के दोरान भी नहीं, आप एक दिन एवोकाडो का चैन करने वाले किरान से जाना, इससे निपटने के लिए हमारे पैटरन का अवलोकन करना, उन पैटरनों को समभोधित करना और उनमें संशोधन करना, हमें किसी ऐसी चीज से डर के बारे में हमारे दृष्टीकों को फिर से शुरू करने में मदद करता है, जो स्वाभाविक रूप से एक तटस् या यहां तक की अवसर का संकेतक भी है। जब हम दर को पुनरवरगी कृत करते हैं, तो हम दुए और कहानियों को वास्तविक रूप में देख सकते हैं, और ऐसा करने में गहरे और सार्थक सत्यों को उजागर कर सकते हैं, जो हमें सूचित और सशक्त बना सकते हैं। जब हम अपने लगाव संबंधी भय की पहचान करते हैं, और इसके बजाए अलगाव को बढ़ावा दें, हम स्वतंतरता और आनंद की अधिक भावना के साथ जी सकते हैं। और जब हम अपने डर के पीछे की उर्जा को सेवा की ओर लगाते हैं, तो हम परियाप्तन होने के अपने डर को कम कर देते हैं, और अपने आसपास की दुनिया से अधिक खुश, अधिक पूर्न और अधिक जुडाव महसूस करते हैं। डर हमें प्रेरित करता है। कभी कभी यह हमें उस ओर ले जाता है, जो हम चाहते हैं, लेकिन कभी कभी यदि हम सावधान नहीं हैं, तो यह हमें सीमित कर देता है, जो हमें लगता है, कि हमें सुरक्षित रखेगा। इसके बाद हम अपने प्रात्मिक प्रेरकों को देखेंगे, भय चार में से एक है, और कैसे हम जानबूज कर उनका उप्योग एक पूर्ण जीवन के निर्मान के लिए कर सकते हैं। 4. का इरादा सोने से अंधा जब मन, रिदे और संकल्प के बीच सामन जस्से हो तो कुछ भी असंभव नहीं है, रिगविद हमारे दिमाग में एक आदर्श जीवन की एक छवी होती है, हमारे रिष्टे, हम अपना समय काम और आराम में कैसे बिताते हैं, हम क्या हासिल करना चाहते हैं बाहरी प्रभावों के शोर के बिना भी, कुछ लक्षे हमें आकर्शित करते हैं, और हम अपने जीवन को उन्हें प्राप्त करने के लिए डिजाइन करते हैं, क्योंकि हमें लगता है कि वे हमें खुश करेंगे लेकिन अब हम यह पता लगाएंगे कि इन महत्वा कांक्षाओं को क्या प्रेरित करता है, क्या वे हमें वास्तव में खुश करने की संभावना रखते हैं, और क्या खुशी भी सही लक्षे है मैं अभी उस कक्षा से बाहर आया हूँ जहां हमने पुनरजन्म के विचार पर चर्चा की, संसार, और अब मैं एक वरिष्ट भिक्षू और कुछ अन्य छात्रों के साथ शान्त आश्रम में टहल रहा हूँ आश्रम में दो स्थान है, मुंबई में एक मंदिर और दूसरा जहां मैं अभी हूँ, पालघर के पास एक ग्रामीन चौकी इसे अंततः गोवर्धन इको विलेज के रूप में विक्सित किया जाएगा, जो एक सुन्दर रिट्रीट है, लेकिन अभी के लिए बंजर भूमे में बस कुछ सरल, गैर विवरनित इमारते हैं सूखी गंदगी के फुटपात घास को बांटते हैं, यहां वहां साधू भूसे की चटाई पर बैठ कर पढ़ते या पढ़ते हैं मुखे भवन तत्वों के लिए खुला है, और अंदर हम भिक्षों को काम करते हुए देख सकते हैं जैसे ही हम चलते हैं, वरिष्ट भिक्षों कुछ भिक्षों की उपलब्धियों का उलेक करते हैं, जिन से हम गुजरते हैं वह एक को इंगित करता है, जो सीधे आठ घंटे ध्यान कर सकते हैं कुछ मिनट बाद वह दूसरे को इशारा करता है, वह लगातार साथ दिनों तक उपवास करता है इसके अलावा वह हिंगित करता है क्या तुम उस आदमी को उस पेड के नीचे बैठे हुए देखते हो वह शास्त्र से हर छंद का पाठ कर सकता है प्रभावित होकर मैं कहता हूँ, काश मैं ऐसा कर पाता साधू रुक जाता है और मुझे देखने के लिए मुड़ता है वह पूछता है, क्या आप चाहते हैं कि आप ऐसा कर सकें या क्या आप चाहते हैं कि आप ऐसा करना सीख सकें आपका क्या मतलब है मैं अब तक जानता हूँ कि मेरे कुछ पसंदीदा पाठ कक्षा में नहीं बलकि ऐसे क्षणों में आते हैं वे कहते हैं अपनी प्रेरनाओं के बारे में सोचो क्या आप सभी शास्त्रों को याद रखना चाहते हैं क्योंकि यह एक प्रभावशाली उपलब्धी है या आप इसका अधेयन करने का अनुभव चाहते हैं सबसे पहले आप जो चाहते हैं वह परिणाम है दूसरे में आप इस बारे में उत्सुक हैं कि आप इस प्रक्रिया से क्या सीख सकते हैं यह मेरे लिए एक नई अवधारना थी और इसने मेरे दिमाग को उड़ा दिया परिणाम की इच्छा करना मुझे हमेशा उचित लगता था भिक्षु मुझे से प्रश्न करने के लिए कह रहा था कि मैं उस परिणाम तक पहुचने के लिए जो आवशेक था वह क्यों करना चाहता था चार प्रेरनाए हम कितने भी अवेवस्थित क्यों नहों हम सभी के पास योजनाए होती हैं हमें इस बात का अंदाजा है कि आने वाले दिन में हमें क्या हासिल करना है हमें शायद इस बात का अंदाजा है कि साल क्या है या हम क्या उम्मीद करते हैं कि हम क्या हासिल करेंगे और हम सभी के भविशे के सपने हैं इनमें से हर एक धारना को कुछ न कुछ प्रेरित करता है किराई का भुगतान करने की आवश्यक्ता से लेकर दुनिया की यात्रा करने की इच्छा तक हिंदू दार्शनिक भक्ति विनोध ठाकुर चार मौलिक प्रेरनाओं का वर्नियन करते हैं वंदर ठाकुर ने इसे बीमारी, गरीबी, नरक के भय या मृत्यू के भय से प्रेरित होने के रूप में वर्नित किया है टू इच्छा सफलता, धन और आनंद के माध्यम से व्यक्तिगत संतुष्टी की तलाश करना थ्री कर्तवे कृत गेता, जिम्मेदारी और सही करने की इच्छा से प्रेरित चीज फुर प्यार दूसरों की देखभाल करने और उनकी मदद करने की ललक से मजबूर ये चार प्रेरनाय हम सब कुछ करती हैं उदाहरन के लिए हम चुनाव करते हैं क्योंकि हम अपनी नौकरी खोने से डरते हैं अपने दोस्तों की प्रशंसा जीतना चाहते हैं अपने मातापिता की अपेक्षाओं को पूरा करने की उम्मीद करते हैं या दूसरों को बेहतर जीवन जीने में मदद करना चाहते हैं मैं प्रतेक प्रेरना के बारे में व्यक्तिगत रूप से बात करने जा रहा हूँ इसलिए हमें यह समझ में आता है कि वे हमारी पसंद को कैसे आकार देते हैं दर स्थाई नहीं है पिछले अध्याय में हमने डर के बारे में बात की थी इसलिए मैं यहां इस पर ध्यान नहीं देने जा रहा हूँ जब डर आपको प्रेरित करता है तो आप वह चुनते हैं जो आप हासिल करना चाहते हैं एक पदोन नती, एक रिष्टा, एक घर खरीदना क्योंकि आपको विश्वास है कि यह आपको सुरक्षा और सुरक्षा प्रदान करेगा डर हमें सचित करता है और हमें प्रजवलित करता है यह चेतावनी भढ़कना उप्योगी है जैसा कि हमने चर्चा की डर समस्याओं की ओर इशारा करता है और कभी कभी हमें प्रेरित करता है उदाहरन के लिए निकाल दिये जाने का डर आपको संगठित होने के लिए प्रेरित कर सकता है डर के साथ समस्या यह है कि यह टिकाउं नहीं है जब हम लंबे समय तक डर में काम करते हैं तो हम अपनी क्षमताओं के अनुसार काम नहीं कर सकते हम गलत परिणाम मिलने से बहुत चिंतित है हम उनमत्त या लत्वागरस्त हो जाते हैं और अपनी स्थितियों का निश्पक्ष मूल ल्यांकन करने या जोखिम लेने में असमर्थ होते हैं सफलता की माया दूसरी प्रेरना इच्छा है यह तब होता है जब हम व्यक्तिगत संतुष्टी का पीछा करते हैं रोमांच, सुख और आराम के लिए हमारा मार्ग अकसर भौतिक लक्षियों का रूप ले लेता है मुझे एक मिलियन डॉलर का घर चाहिए मुझे आर्थिक आजादी चाहिए मुझे एक शानदार शादी चाहिए जब मैं लोगों से अपने लक्षियों को लिखने के लिए कहता हूँ तो वे अकसर यह बताते हुए जवाब देते हैं कि ज़्यादातर लोग सफलता के बारे में क्या सोचते हैं हम सोचते हैं कि सफलता खुशी के बराबर है लेकिन यह विचार एक भ्रुम है भ्रुम के लिए संस्कृत शब्द माया है जिसका अर्थ है उस पर विश्वास करना जो नहीं है जब हम उपलब्धियों और अधिग्रहनों को अपना मार्ग निर्धारित करने देते हैं तो हम इस भ्रुम में जी रहे होते हैं कि खुशी सफलता के बाहरी उपायों से आती है लेकिन अक्सर हम पाते हैं कि जब हमें अंतितः वह मिल जाता है जो हम चाहते हैं जब हम सफलता पाते हैं तो ऐसा नहीं होता है खुशी की ओर ले जाते हैं जिम कैरी ने एक बार कहा था मुझे लगता है कि हर किसी को अमीर और प्रसिद्ध होना चाहिए और वह सब कुछ करना चाहिए जिसका उन्होंने कभी सपना देखा था ताकि वे देख सके कि यह जवाब नहीं है सफलता का भ्रम सिर्फ आय और अधिग्रहन से नहीं बलकि डॉक्टर बनने या पदोन्नती पाने या शास्त्रों को याद करने जैसी उपलब्धियों से जुड़ा होता है उपर की कहानी में मेरी इच्छा शास्त्र के हर्ष लोग का पाठ करने में सक्षम होना भिक्षू की भौतिक इच्छा का संसकरण है इन सभी चाहूं की तरह मेरी महत्वा कांक्षा एक बाहरी परिणाम के आसपास के इंद्रित थी जैसा की अन भिक्षू के रूप में प्रभावशाली ढंग से सीखा जा रहा था वाशिक्तन, डीसी के इंसाइट मेडिटेशन कम्यूनिटी के संस्थापक अमेरीकी आध्यात्मिक प्रकाशक तारव भैच लिखते हैं जब तक हम अपने जीवन की बाहरी घटनाओं में अपनी खुशी को जोडते रहते हैं जो हमेशा बदलते रहते हैं, हम हमेशा इसके लिए इंतजार करते रहेंगे एक बार, एक भिक्षू के रूप में, मैं दक्षिन भारत के तीन प्रमुख पवित्र शहरों में से एक, श्री रंगम के एक मंदिर में गया मैं मंदिर की छट पर जटिल विवरन के लिए सोने के पाउडर को लागू करने वाले मचान पर उपर एक कारे करता के पास आया मैंने ऐसा कुछ कभी नहीं देखा, और मैं देखना बंद कर दिया जैसे ही मैंने उपर की ओर देखा, मेरी आखों में सोने की धूल तेरने लगी मैं जल्दी जल्दी मंदिर से आखें दोता था, फिर लोट आया, इस बार एक सुरक्षित दूरी बना कर यह प्रसंग शास्त्रों से फटे सबक की तरह लगा, सोने की धूल सुन्दर है, लेकिन बहुत करीब आओ, और यह आपकी द्रिष्टी को दुन्धला कर देगी मंदिरों पर इस्तेमाल किया जाने वाला गिल्ट ठोस सोना नहीं होता है, इसे घूल में मिलाया जाता है और जैसा की हम जानते हैं, इसका उप्योग पत्थर को ढखने के लिए किया जाता है, ताकि इसे ठोस सोने जैसा बनाया जा सके माया है, भ्रुम है, उसी तरह पैसा और शोहरत तो बस एक बहाना है क्योंकि हमारी खोज कभी किसी चीज की नहीं होती, बलकि उस अहसास के लिए होती है, जो हम सोचते हैं, कि चीज हमें देगी हम सभी इसे पहले से ही जानते हैं, हम अमीर और या प्रसिद्ध लोगों को देखते हैं, जो सब कुछ है, लेकिन जिनके बुरे रिष्टे हैं, या अवसाद से पीडित हैं, और यह सपश्ट है, कि सफलता ने उन्हें खुशी नहीं दी हमें से उन लोगों के लिए भी यही सच है, जो अमीर और प्रसिद्ध नहीं हैं हम अपने स्मार्ट फोन से जल्दी ठक जाते हैं, और अगला मोडल चाहते हैं हमें एक बोनस मिलता है, लेकिन जब हमारे जीवन में वास्तव में सुधार नहीं होता है, तो शुरुआती उत्साह आश्चरेजनक रूप से तेजी से कम हो जाता है हम सोचते हैं, कि एक नया फोन या एक बड़ा घर हमें किसी तरह बेहतर कूलर या अधिक संतुष्ट महसूस कराएगा लेकिन इसके बजाए खुद को और अधिक चाहते हैं भोतिक संतुष्टी बाहरी है, लेकिन खुशी आंतरिक है सादू जब सुख की बात करते हैं, तो कस्तूरी म्रिग की कहानी सुनाते हैं, एक कविता से निकली कहानी पंद्रहवी शताब्दी के भारतिय रह सेवादी और कवी कबीर द्वारा कस्तूरी म्रिग जंगल में एक अपरतिरोधे गंध उठाता है, और उसका पीछा करता है सुरूत की खोज करता है, यह महसूस नहीं करता है, कि गंध अपने ही छिद्रों से आती है वह अपना पूरा जीवन वेर्थ भटकते हुए बिता देता है उसी तरह हम खोशी की तलाश करते हैं, उसे मायावी पाते हुए, जब वह हमारे भीतर मिल सकती है सुख और त्रिप्ती केवल मन को वश्मे करने से और आत्मा से जुड़ने से मिलती है, वस्तों या प्राप्तियों से नहीं सफलता खुशी की गारंटी नहीं देती है, और खुशी के लिए सफलता की आवश्यक्ता नहीं होती है वे एक दूसरे को खिला सकते हैं, और हम उन्हें एक ही समय में ले सकते हैं, लेकिन वे आपस में जुड़े नहीं है भलाई पर गैलप सर्वेक्षन का विशलेशन करने के बाद, प्रिंस सटन विश्व विद्याले के शोध करताओं ने आधिकारिक तोर पर निशकर्ष निकाला की पैसा बुनियादी जरूरतों के बाद खुशी नहीं खरीदता है, और फिर कुछ पूरा हो जाता है जबकि अधिक पैसा होने से समग्र जीवन संतुष्टी में योगदान होता है, यह प्रभाव लगभग डॉलर 75-000 के वेतन पर बंद हो जाता है दूसरे शब्दों में, जब आप अपने जीवन की गुनवत्ता को कैसे देखते हैं, इस पर पैसे के प्रभाव की बात आती है, तो एक मध्यम वर्गी ये अमेरिकी नागरिक जेफ बेजोस के बारे में भी सोचता है सफलता धन अरजित करना, अपने कारे में सम्मान प्राप्त करना, परियोजनाओं को सुचारू रूप से क्रियानवित करना, प्रशन सा प्राप्त करना है खुशी अपने बारे में अच्छा महसूस करना, करीबी रिष्टे रखना, दुनिया को एक बेहतर जगह बनाना है पहले से कहीं अधिक, लोकप्रिय संस्कृती सफलता की खोज का जश्न मनाती है किशोरों पर लक्षित टीवी शो पहले की तुलना में छवी, धन और प्रसिद्धी पर अधिक ध्यान के इंद्रित करते हैं लोकप्रिय गीत और पुस्त के समुदाय कनेक्शन, समुह सदसेता और आत्मस्वी करिती पर व्यक्तिगत उपलब्धी को बढ़ावा देने वाली भाशा का उप्योग करती हैं यह कोई आश्चरे की बात नहीं है, कि 1970 के दशक से अमेरिकी वयसकों में खुशी की दर में लगातार गिरावट आई है और यह सिर्फ आय के लिए उबाल नहीं है वाशिक्तन पोस्ट के साथ एक साक्षातकार में सेंटर फॉर सस्टेनेबल डेवलप्मेंट के निदेशक और वर्ल्ध पीनेस रिपोर्ट के संपादक जेफरी सेक्स बताते हैं जबकि दुनिया भर के लोगों की ओसत आय निश्चित रूप से उनकी भलाई की भावना को प्रभावित करती है यह नहीं करता है इतना सब कुछ न समझाएं क्योंकि अन्यकारक, व्यक्तिगत और सामाजिक दोनों कल्यान के बहुत महत्व पूर्ण निर्धारक हैं सेक्स का कहना है कि 2005 से आम तोर पर अमेरिकी आय में व्रिद्धी हुई है लेकिन सरकार और हमारे साथी अमेरिकियों और कमजोर सामाजिक नेटवर्क में विश्वास में गिरावट जैसे सामाजिक कारकों के कारण हमारी खुशी गिर गई है करतवे और प्रेम यदि भय हमें सीमित कर देता है और सफलता हमें संतुष्ट नहीं करती है तो आप शायद पहले ही अनुमान लगा चुके हैं कि करतवे और प्रेम के पास देने के लिए और भी बहुत कुछ है हम सभी के अलग अलग लक्षे होते हैं लेकिन हम सभी समान चीजें चाहते हैं आनन्द और अर्थ से भरा जीवन भिक्षु आनन्द के भाग की तलाश नहीं करते हैं हम सुख या आनन्द की तलाश नहीं कर रहे हैं इसके बजाए हम उस संतुष्टी पर ध्यान के इंद्रित करते हैं जो एक सार्थक जीवन जीने से आती है खुशी मायावी हो सकती है उच्चस्तर के आनंद को बनाए रखना कठिन है लेकिन अर्थ महसूस करना दर्शाथता है कि हमारे कारियों का उद्देश है वे एक सार्थक परिणाम की ओर ले जाते हैं हमें विश्वास है कि हम एक सकारात्मक छाप छोड़ रहे हैं हम क्या करते हैं मायने रखता है इसलिए हम मायने रखते हैं बुरी चीजे होती हैं उबाउ काम करना चाहिए जीवन सभी धूप और गेंडा नहीं है लेकिन अर्थ खोजना हमेशा संभव है यदि आप किसी प्रियजन को खोदेते हैं और कोई आपको सकारात्मक देखने खुश रहने अपने जीवन में अच्छी चीजों पर ध्यान के इंद्रित करने के लिए कहता है ठीक है तो आप उस व्यक्ती को पंच करना चाह सकते हैं लेकिन हम नुकसान में अर्थ की तलाश करके सबसे बुरी त्रास्दियों से बच सकते हैं हम समुदाय को देकर किसी प्रियजन का सम्मान कर सकते हैं या जीवन के लिए एक नई कृत गैता की खोज करें जो हम उन लोगों को देते हैं जिन्होंने हमारा समर्थन किया है आखिरकार हम अपने कारियों में जो मूले देखते हैं वह अर्थ की भावना को जन्म देगा अथर्ववेद में यह कहा गया है पैसा और मकान ही एक मात्र धन नहीं है आत्मा के धन को जमा करो चरित्र ही धन है अच्छा आच्रन ही धन है और आत्मिक ग्यान धन है उद्देशे और अर्थ सफलता नहीं सच्ची संतुष्टी की ओर ले जाते हैं जब हम इसे समझते हैं तो हम कर्तवे और या प्रेम से प्रेरित होने के मूले को देखते हैं जब आप कर्तवे और प्रेम से कारे करते हैं तो आप जानते हैं कि आप मूले प्रदान कर रहे हैं जितना अधिक हम अपनी स्वार्थी जरूरतों को पूरा करने की कोशिश से अपग्रेड करते हैं, सेवा और प्रेम से बाहर काम करते हैं, उतना ही अधिक हम प्राप्त कर सकते हैं. अपनी पुस्तक दर अपसाइड ओफ स्ट्रेस में, लेखक के लिए मैक गोनिगल कहते हैं, कि हम असुविधा को बेहतर तरीके से संभाल सकते हैं, जब हम इसे किसी लक्षे, उद्देशे या व्यक्ती के साथ जोड सकते हैं, जिसकी हम परवाह करते हैं. उदाहरण के लिए, जब बच्चे के जन्म दिन की पार्टी की योजना बनाने की बात आती है, तो मातापिता देर तक रहने की अप्रियता को सहने के लिए अधिक इच्छुक हो सकते हैं. एक प्यारी मा होने की संतुष्टी से खोई हुई नींद का दर्द दूर हो जाता है, लेकिन जब नौकरी में देर से काम करने की बात आती है, तो वही महिला नफरत करती है, वह दैनिय है. जब हम इसे किसी ऐसे व्यक्ति के लिए कर रहे हैं, जिसे हम प्यार करते हैं, या किसी ऐसे उद्देश्य की पूर्ती के लिए करते हैं, जिस पर हम विश्वास करते हैं, तो हम उस गुम्राह विचार से अधिक ले सकते हैं, कि हम सफलता के माध्यम से खुशी पाएंगी. हमारे पास कोई ड्राइव नहीं है जब हम जान बूज कर जीते हैं साथ हम जो करते हैं उसका एक स्पष्ट अर्थ जीवन का अर्थ है और पूर्ती लाता है इरादा कार को गैस से भर देता है सीड़ी क्यों? भय, इच्छा, कर्तवे और प्रेम सभी इरादों के मूल है संस्कृत में इरादा शब्द संकल्प है और मैं इसे अपने दिल और दिमाग द्वारा निर्मित कारण के रूप में सोचता हूं कि कोई लक्षे के लिए प्रयास करता है दूसरे शब्दों में कहें तो अपनी मूल प्रेरना से आप आगे बढ़ने के इरादे विक्सित करते हैं आपका इरादा यह है कि आप उद्देशे के साथ कारे करने के लिए कौन बनने की योजना बना रहे हैं और महसूस करते हैं कि आप जो करते हैं वह सार्थक है तो अगर मैं डर से प्रेरित हूँ, तो मेरा इरादा अपने परिवार की रक्षा करना हो सकता है अगर मैं इच्छा से प्रेरित हूँ, तो मेरा इरादा दुनिया भर में पहचान हासिल करने का हो सकता है अगर मैं कर्तवे से प्रेरित हूँ, तो मेरा इरादा अपने दोस्तों की मदद करने का हो सकता है, चाहे मैं कितना भी वेस्ट क्यों नहो अगर मैं प्यार से प्रेरित हूँ, तो मेरा इरादा वहां सेवा करने का हो सकता है, जहां मुझे सबसे ज्यादा जरूरत है कुछ इरादों को कुछ प्रेरनाओं से जोडने के लिए कोई नियम नहीं है अच्छी छाप, इच्छा, प्रेम नहीं के लिए सेवा भी कर सकते हैं आप अपने परिवार का समर्थन प्यार से कर सकते हैं, डर से नहीं आप सेवा करने के लिए अमीर बनना चाह सकते हैं और हमेंसे किसी के पास सिर्फ एक प्रेरना और एक इरादा नहीं है मैं चाहता हूँ कि हम सीखें कि जानबूज कर बड़े और छोटे चुनाव कैसे करें हमेशा के लिए सफलता के पहाड पर चढ़ने के बजाए हमें जूटे विश्वासों को दूर करने के लिए अपने सच्चे स्वयम की घाटी में उत्रना होगा जानबूज कर जीने के लिए हमें इस बात की गहराई तक खुदाई करनी चाहिए कि चाहत के पीछे क्यों है इसके लिए नकेवल यह सोचने के लिए रुखने की आवश्यक्ता है कि हम कुछ क्यों चाहते हैं बलकि यह भी कि हम कौन है या इसे प्राप्त करने के लिए होने की आवश्यक्ता है और क्या वह व्यक्ती हमें आकरशित करता है ज्यादातर लोग जवाब तलाशने के आदी होते हैं भिक्षु प्रशनों पर ध्यान के इंद्रित करते हैं जब मैं अपने डर के करीब जाने की कोशिश कर रहा था तो मैंने खुद से पूछा मुझे किस बात का डर है बार बार जब मैं किसी इच्छा की जड़ तक पहुँचने की कोशिश कर रहा होता हूँ तो मैं इस सवाल से शुरू करता हूँ कि क्यों इरादे के प्रती यह साधू द्रिष्टी कों दुनिया के सबसे बड़े लक्षियों पर भी लागू किया जा सकता है यहाँ एक नमूना लक्ष है जिसे मैंने चुना है क्योंकि यह कुछ ऐसा है जिस पर हमने कभी भी आश्रम में विचार नहीं किया होगा और क्योंकि इसके पीछे की मन्शा सपष्ट नहीं है मैं दुनिया भर में अकेले यात्रा करना चाहता हूँ आप दुनिया भर में नौकायन क्यों करना चाहते है यह मजेदार होगा मुझे बहुत सारी जगहें देखने को मिलेंगी और मैं खुद को साबित करूगा कि मैं एक महान नाविक हूँ ऐसा लगता है कि आपका इरादा खुद को संतुष्ट करने का है और आप इच्छा से प्रेरित हैं लेकिन क्या होगा यदि आपके प्रश्न का उत्तर है दुनिया भर में नौकायन करना हमेशा मेरे पिता का सपना था मैं उसके लिए कर रहा हूँ इस मामले में आपका इरादा अपने पिता का सम्मान करना है और आप कर्तवे और प्रेम से प्रेरित है मैं दुनिया भर में नौकायन कर रहा हूँ ताकि मैं मुक्त हो सकूँ मैं किसी के प्रती जवाब देह नहीं रहूँगा मैं अपनी सभी जिम्मेदारियों को पीछे छोड़ सकता हूँ यह नाविक भागने का इरादा रखता है वह दर से प्रेरित है अब आईए एक अधिक सामान्य इच्छा को देखें मेरी सबसे बड़ी चाहत पैसा है और यहाँ जय है जो शायद मुझे देयालू और देयालू बनने के लिए कह रहा है यह मदद करने वाला नहीं है अमीर होने के लिए अमीर बनने की चाहत ठीक है यह दरिर्ता से भावतिक संतुष्टी की श्रेनी में है इसलिए आप यह उमीद नहीं कर सकते कि यह आंतरिक त्रिप्ती की भावना देगा फिर भी भावतिक सुख सुविधाय निर्विवाद रूप से जीवन से हम जो चाहते हैं उसका हिस्सा है तो आईए इस लक्षे को केवल खारिज करने के बज़ाए इसकी जड़ तक पहुँचें धन आपका वांशित परिणाम है क्यों? मैं फिर कभी पैसे के बारे में चिन्ता नहीं करना चाहता आप पैसे की चिन्ता क्यों करते हैं? मैं उन छुट्टियों को लेने का जोखिम नहीं उठा सकता जिनके बारे में मैं सपना देखता हूं आप वे छुट्टियां क्यों चाहते हैं? मैं बाकी सभी को सोशल मीडिया पर विदेशी यात्राओं पर देखता हूँ जब मैं नहीं कर सकता तो उन्हें ऐसा क्यों करना चाहिए आप क्यों चाहते हैं कि वे क्या चाहते हैं वे मेरे सप्ताहांत की तुलना में बहुत अधिक मजा कर रहे हैं आप का सप्ताहांत अधूरा है क्या कमी है मैं चाहता हूँ कि मेरा जीवन अधिक रोमांचक, अधिक साहसी, अधिक उत्साहजनक हो ठीक है, आपका इरादा आपके जीवन को और अधिक रोमांचक बनाने का है ध्यान दे कि यह मुझे पैसा चाहिए से कितना अलग है अधिक पैसा खर्च किये बिना अभी अपने जीवन में और रोमांच जोड सकते है और दूसरा, अब आपके पास यह तय करने की सपश्टता है कि क्या ऐसा कुछ है जिसके लिए आप कड़ी मेहनत करना चाहते है यदि कोई व्यक्ती मेरे शिक्षक के पास जाता और कहता मैं सिर्फ अमीर बनना चाहता हूँ तो मेरे शिक्षक पूछेंगे क्या आप इसे सेवा से बाहर कर रहे है उसके पूछने का कारण इच्छा की जड़ तक पहुंचना होगा अगर उस आदमी ने कहा नहीं, मैं एक अच्छे घर में रहना चाहता हूँ यात्रा करना चाहता हूँ और जो कुछ भी चाहता हूँ उसे खरीदना चाहता हूँ उनका इरादा खुद को शामिल करने के लिए वित्तिय स्वतंत्रता प्राप्त करना होगा मेरे शिक्षक कहेंगे ठीक है, यह अच्छा है कि आप स्वयम के प्रती इमानदार हैं आगे बढ़ो, अपना भागे बनाओ आप वैसे भी सेवा में आएंगे आपको पांच या दस साल लग सकते हैं लेकिन आपको वही जवाब मिलेगा भिक्षों का मानना है कि जब वह अपना भागे पालेगा तो वह पूरा नहीं होगा और यदि वह अर्थ की खोज जारी रखता है तो उत्तर हमेशा सेवा में मिलेगा आपका इरादा क्या है इसके बारे में इमानदार रहें सबसे बुरी चीज जो आप कर सकते हैं वह यह है कि आप अपने आपको दिखावा कर रहे हैं कि जब आप भौतिक सफलता चाहते हैं तो आप सेवा से बाहर काम कर रहे हैं जब आप क्यों का पालन करते हैं खुदाई करते रहें हर जवाब गहरे सवालों को उकसाता है, कभी कभी यह आपके दिमाग में एक दिन यहां तक की एक सप्ताह के लिए एक प्रशन के साथ बैठने में मदद करता है, बहुत बार आप पाएंगे की जो आप अंततर खोज रहे हैं, वह एक आंतरिक भावना, खुशी, सुरक्षा, आत्म विश्वास, आधी, ए, या हो सकता है की आप पाएंगे की आप इरश्या से काम कर रहे हैं, सबसे सकारात्मक भावना नहीं, बलकि उस आवश्यक्ता के प्रती एक अच्छी चेतावनी जिसे आप भरने की कोशिश कर रहे हैं, उस खोज के बारे में उत्सुक रहें, आप इरश्या क्यों कर रहे हैं, क्या कोई साहसिक कार्य है, जिस पर आप तुरंत काम करना शुरू कर सकते हैं, एक बार जब आप ऐसा कर लेते हैं, तो बाहरी जरूरते आपके लिए अधिक उपलब्ध होंगी यदि वे अभी भी मायने रखती हैं, इसे आज माय एक इरादे तक नहीं पहुंच जाते, सामाने उत्तर हैं, अच्छी सुरक्षा सेवा वृद्धी देखने और महसूस करने के लिए, उन इरादों को नकारें जो अच्छे नहीं हैं, बस उनके बारे में जागरूक रहे और पहचाने कि यदि आपका कारण प्रेम, विकास या ज ज्यान नहीं है, तो अवसर महत्वपूर्ण व्यावहारिक जरूर्तों को पूरा कर सकता है, लेकिन यह भावनात्मक रूप से सार्थक नहीं लगेगा। जब हम प्रग्ति, सीखने या उपलब्धी की स्थिती में होते हैं, तो हम सबसे अधिक संतुष्ट होते हैं। बीज और मातम, भिक्षूओं के रूप में, हमने बीज और मातम के सादरिशे के माध्यम से अपने इरादों को सपष्ट करना सीखा। जब आप एक बीज बोते हैं, तो वह एक विशाल व्रिक्ष के रूप में विक्सित हो सकता है, जो सभी के लिए फल और आश्रे प्रद करता है, फ्रेम, करुना या सेवा जैसी व्यापक मन्शा यही कर सकती है, आपके इरादे की शुद्धता का आपके द्वारा चुने गए करियर से कोई लेना देना नहीं है, एक यातायात अधिकारी अपनी शक्ती का प्रदर्शन करते हुए एक तेज टिकट दे सकता है, य आप एक बैंक टेलर हो सकते हैं, और गर्म जोशी के साथ एक साधारन लेन देन को अंजाम दे सकते हैं, लेकिन अगर हमारे इरादे तामसिक या आत्म प्रेरित हैं, तो हम मातम उगाते हैं, खर्पतवार प्राय अहंकार, लोब, इर्श्या, करोध, अभिमान, प्रतिसपर या तनाव, ये शुरू में सामाने पौधों की तरह लग सकते हैं, लेकिन ये कभी भी कुछ अद्भूत नहीं बनेंगे, यदि आप बदला लेने के लिए जिम जाना शुरू करते हैं, तो आपके पूर्व को आपके साथ संबंध तोड़ने का पच्छतावा है, आप एक खरपतवार लगा रहे हैं, आप जो चाहते हैं, उसे ठीक से संबोधित नहीं किया है, सबसे अधिक समझ और प्यार महसूस करने की संभावना है, जिसके लिए स्पष्ट रूप से एक अलग द्रिष्टिकों की आवशेक्ता होगी, आप मजबूत होंगे और वर्काउट कर नहीं करता है, या परवाह नहीं करता है, तो आप अभी भी वही निराशा और अकेलापन महसूस करेंगे, हाला कि यदि आप जिम जाना शुरू करते हैं, क्योंकि आप अपने ब्रेक अप के बाद शारीरिक रूप से मजबूत महसूस करना चाहते हैं, या यदि का एक और उदाहरण है, जब एक अच्छा इरादा गलत लक्षे से जुड़ जाता है, कहो कि मेरा इरादा मेरे आत्म विश्वास का निर्मान करना है, और मैं तय करता हूं कि पदोननती प्राप्त करना सबसे अच्छा तरीका है, मैं कड़ी मेहनत करता हूं, अपने बोस को प्रभावित करता हूं, और एक स्तर उपर जाता हूं, लेकिन जब मैं वहाँ पहुंचता हूं, तो मुझे एहसास होता है, कि एक और स्तर है, और मैं अभी भी असुरक्षित महसूस करता हूं, बाहरी लक्षे आंतरिक रिक्तियों को नहीं भर सकते, कोई बाहरी लेबल या उपलब्धिया मुझे सच्चा आत्म विश्वास नहीं दे सकती, मुझे इसे अपने आप में खोजना है, इस तरह के आंतरिक परिवर्तन कैसे करें, इसके बारे में हम भाग दो में बात करेंगे, अच्छे सामरी, भिक्षों को पता है, कि कोई सुन्दर फूलों का परिचा नहीं लगा सकता है, और इसे अपने दम पर पनपने के लिए छोड़ सकता है, हमें अपने स्वयम के जीवन के माली बनना है, केवल अच्छे इरादों के बीज बोना है, यह देखना है, कि वे क्या बनते हैं, और उन खर्पतवारों को हटाते हैं, जो उगते हैं, और रास्ते में आते हैं, वन नाइन से वन थरी में, यरूशलेम से यरी हो तक, नामक एक प्रयोग में, शोधकर ताओं ने मदरसा के छात्रों से एक मंतरी बनने के अर्थ के बारे में संक्षित वार्ता तैयार करने के लिए कहा, उन में से कुछ को तैयारी में मदद करने क अच्छे सामरी का द्रिष्टांत दिया गया था। इस द्रिष्टांत में येशु ने एक यात्री के बारे में बताया जो किसी जरूरतमंद व्यक्ति की मदद करने के लिए रुख गया जब कोई और नहीं करेगा। फिर उनके लिए किसी दूसरे कमरे में जाने का बहाना बन आया गया। नए कमरे के रास्ते में एक अभिनेता ऐसा लग रहा था कि उसे मदद की जरूरत है एक दरवाजे पर जुक गया। क्या किसी छात्र को गुड से मेरिटन के बारे में सामगरी दी गई थी इससे कोई फर्क नहीं पढ़ता कि छात्र मदद करने के लिए रुखा एनिस और मददगार होने के इरादे से मदरसा में पढ़ रहे थे लेकिन उस पल में चिंता या प्रभावशाली भाशन देने की इच्छा ने हस्तक शेप किया। जैसा कि बेनेडिक्टिन भिक्षू लारेंस फ्रीमैन ने अपनी पुस्तक एस्पेक्ट्स ओफ लव में कहा है, दिन में आप जो कुछ भी करते हैं, धोने से लेकर नाश्ता करने, बैठके करने, काम करने के लिए गाड़ी चलाने, टेलीविजन देखने या पढ़ने के ब पुश्पूर्वक करते हैं, अपने इरादों को जीओ, बेशक केवल इरादे रखना ही काफी नहीं है, हमें उन बीजों को उगाने में मदद करने के लिए कारवाई करनी होगी, मैं इच्छाधारी, प्रकट में विश्वास नहीं करता, यह विचार कि यदि आप केवल वि गोद में आ जाएगा, नहीं हम किसी से यह उम्मीद कर सकते हैं, कि कोई हमें धूनदे, पता चले कि हम कितने अदभुत हैं, और हमें दुनिया में अपना स्थान दें, कोई भी हमारे लिए हमारे जीवन का निर्मान करने वाला नहीं है, मार्टिन लूथर किंग जूनियर जो लोग शान्ती से प्यार करते हैं, उन्हें युद्ध से प्यार करने वालों की तरह ही प्रभावी धंग से संगठित होना सीखना चाहिए, जब लोग मार्ग दर्शन के लिए मेरे पास आते हैं, तो मैं लगातार सुनता हूँ, काश, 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 काश मेरा साथी अधिक चौकस होता, काश मेरे पास वही काम होता लेकिन मैं और पैसा कमाता, काश मेरा रिष्टा और गंभीर होता, हम कभी नहीं कहते, काश मैं और अधिक संगठित और केंद्रित होता और इसे पाने के लिए कड़ी मिहनत कर पाता, हम यह नहीं कहते कि हम जो चाहते हैं, उसे पाने के लिए वास्तव में क्या करना होगा? मैं चाहता हूँ, मैं कुछ अलग नहीं करना चाहता, के लिए कोड है. पिकासो के बारे में एक अपोक्रिफल कहानी है, जो पूरी तरह से दर्शाती है, कि हम उपलब्धी के पीछे के काम और द्रिर्टा को पहचानने में कैसे विफल होते हैं? जैसे ही कहानी आगे बढ़ती है, एक महिला पिकासो को एक बाजार में देखती है, वह उसके पास जाती है, और कहती है, क्या आप मेरे लिए कुछ बनाना चाहेंगे? जरूर, वह कहता है, और 30 सेकंड बाद उसे एक उलेखनी ये सुन्दर छोटा स्किट सम पता है, वह 30 हजार डॉलर होगा, वे कहते हैं, लेकिन मिस्टर पिकासो, महिला कहती है, आप मुझसे इतना शुल्ट कैसे ले सकते हैं? इस ड्राइंग में आपको केवल 30 सेकंड लगे, मैडम, पिकासो कहते हैं, मुझे 30 साल लग गए, किसी भी कलात्मक कारे के बारे में भी यही सठ है, या वास्तव में कोई भी काम जो अच्छी तरह से किया गया हो, इसके पीछे का प्रयास अद्रिश है, मेरे आश्रम के साधू जो सभी शास्त्रों को आसानी से पढ़ लेते थे, उन्हें याद करने में वर्षों लग जाते थे, मुझे अपना लक्षे बनाने से पहले उस निवेश पर विचार करने की जरूरत थी, जिस जीवन की उसे आवशेक्ता थी, कभी कभी यह किसी ऐसे व्यक्ती के साथ बातचीत शुरू करने का एक उपयोगी तरीका है, जिससे आप अभी-भी मिले हैं, लेकिन जीवन तब अधिक सार्थक होता है, जब हम अपनी उपलब्धियों के बजाए अपने इरादों से खुद को परिभाशित करते हैं, यदि आप वास्तव में अपनी नौकरी से खुद को परिभाशित करते हैं, तो जब आप अपनी नौकरी खो देते हैं, तो क्या होता है? यदि आप खुद को एक एतलीट के रूप में परिभाशित करते हैं, तो एक चोट आपके करियर को समाप्त कर देती है, आप नहीं जानते की आप कौन है? नौकरी छूटने से हमारी पहचान नश्ट नहीं होनी चाहिए, लेकिन अक्सर ऐसा होता है. इसके बजाए, अगर हम जान बूज कर जीते हैं, तो हम उद्देशे और अर्थ की भावना को बनाए रखते हैं, जो कि हम जो हासिल करते हैं, उससे नहीं बलकि हम कौन है? यदि आपका इरादा लोगों की मदद करना है, तो आपको दयालू, खुले दिल और अभीनव बनकर, लोगों की ताकत को पहचान कर, उनकी कमजोरियों का समर्थन करके, सुनना, उन्हें बढ़ने में मदद करना, उन्हें आपसे जो चाहिए उसे पढ़ना, और जब यह ब उदार, उपस्थित, मिहनती और संगठित होना है, यदि आपका इरादा अपने जुनून को जीने का है, तो शायद आपको प्रतिबद्ध, उरजावान और सच्चा होना चाहिए, ध्यान देर की पहले अध्याय में हमने बाहरी शोर को साफ किया था ताकि हम अपने मूलिय आपके समर्थन का इरादा परिवार का मतलब है, कि आप परिवार को महत्व देते हैं, ऐसा नहीं है, रोकेट साइंस, लेकिन इन शब्दों को इधर उधर फेंक दिया जाता है और परस पर उप्योग किया जाता है, इसलिए यह जानने में मदद करता है, कि वे कैसे जुड और ओवरलैप करते हैं, अपने इरादे को जीने का मतलब है कि यह आपके विवहार में प्रवेश कर जाए, उदाहरन के लिए यदि आपका लक्षे अपने रिष्टे को बेहतर बनाना है, तो आप तारीखों की योजना बना सकते हैं, अपने साथी को उभार दे सकते हैं और उनके लिए बेहतर दिखने के लिए बाल कटवा सकते हैं, आपका बटवा पतला होगा, आपके बाल बेहतर दिख सकते हैं, और आपके रिष्टे में सुधार हो भी सकता है, और नहीं भी, लेकिन देखिए क्या होता है, अगर आप अपने इरादे को जीने के लिए आंतरिक बदलाव करते हैं अपने रिष्टे को बेहतर बनाने के लिए आप शान्थ, अधिक समझधार और अधिक जिग्यासु बनने की कोशिश करते हैं आप अभी भी जिम जा सकते हैं और बाल कटवा सकते हैं यदि आपके द्वारा किये गए परिवर्तन आंतरिक हैं तो आप अपने बारे में बेहतर महसूस करेंगे और आप एक बेहतर इंसान होंगे यदि आपके रिष्टे में सुधार नहीं होता है तब भी आप इसके लिए बेहतर रहेंगे काम करो एक बार जब आप यह जान लें कि आवशेकता के पीछे का कारण क्या है तो आवशेकता के पीछे के कारे पर विचार करें अच्छा घर और फैंसी कार पाने में क्या लगेगा क्या आप उस काम में रुची रखते हैं क्या आप इसे करने को तैयार हैं यदि आप जलदिया कभी भी सफल नहीं होते हैं, तो क्या कारे स्वय आपको त्रिप्ती का एहसास दिलाएगा। जिस साधु ने मुझे से पूछा था कि मैं पूरे शास्त्र को दिल से क्यों सीखना चाहता हूँ, वह नहीं चाहता था कि मैं अनभिक्षों की महाशक्तियों स मंत्रमुग्ध हो जाऊं और उन शक्तियों को विर्थता से खोजूं। वह जानना चाहता था कि क्या मुझे काम में दिल चस्पी है, जिस जीवन में मैं रहूंगा, वह व्यक्ती जो मैं होगा, जिसका अर्थ मुझे शास्त्रों को सीखने की प्रक्रिया में मिलेगा। ध् विक्षों के अनुसार हम प्रक्ती नहीं करते क्योंकि हमें यह नहीं पता कि हम कितना कर सकते हैं। हमने जो काम शुरू किया है, उसमें हमारी दिल चस्पी खत्म हो जाती है और हम बिना कोशिश किये भी अच्छा बनना चाहते हैं। यदि आप गहराई से परवाह नहीं कर कि आप चाहते थे उसे प्राप्त कर सकते हैं, किसी की शर्तों से सफल हो सकते हैं, केवल यह पता लगाने के लिए कि आप अभी भी खोया और डिस्कनेक्ट महसूस कर रहे हैं। लेकिन अगर आप दिन प्रतिदिन की प्रक्रिया से प्यार करते हैं, तो आप इसे गहराई, प्रामानिक्ता और प्रभाव डालने की इच्छा के साथ करते हैं। आप दोनों तरह से समान रूप से सफल हो सकते हैं, लेकिन यदि आप इरादे से प्रेरित हैं, तो आपको खुशी महसूस होगी। इसे आज माई अपने टूडू में टूबी को जोडें। अपनी जिन्हें आप चेक या पूरा कर सकते हैं, लेकिन यह अभ्यास एक अनुसमारक है, कि इरादे से अपने लक्षियों को प्राप्त करने का मतलब उन लक्षियों को पूरा करना है, जो उन लक्षियों को चलाते हैं। उदाहरन वन मान ले कि मेरा लक्षे आर्थिक रूप से म मुझे क्या करना चाहिए योजना तितिया मेरे साथी के लिए अच्छी चीजे करे मेरी उपस्थिती में मुझे क्या होना चाहिए अधिक शान्त अधिक समझ मेरे साथी के दिन और भावनाओं के बारे में अधिक जिग्यासू और अगर आपके पास एक स्पष्ट और आत्म विश्वासी समझ है कि आपने प्रतेक कदम क्यों उठाया तो आप अधिक लचीले हैं अस्फल्ता का मतलब यह नहीं है कि आप बेकार हैं इसका मतलब है कि आपको सार्थक लक्षियों को प्राप्ट करने के लिए दूसरे मार्ग की तलाश करनी चाहिए आप जो करते हैं उसके मूले में विश्वास करने से संतुष्टी मिलती है रोल मॉडल्स अपने इरादे को पूरा करने के लिए आवशे कारे पर शोध करने का सबसे अच्छा तरीका रोल मॉडल्स की तलाश करना है यदि आप अमीर बनना चाहते हैं तो अध्यान करें बिना पीछा किये जिन अमीर लोगों की आप प्रशंसा करते हैं वे क्या कर रहे हैं और क्या कर रहे हैं इस बारे में किताबे पढ़ें कि वे जहां हैं वहां कैसे पहुंचे विशेश रूप से इस बात पर ध्यान दे कि उन्होंने आपके स्तर पर क्या किया ताकि वे अभी जहां हैं वहां पहुंच सकें आप एक उद्धेमी के कार्याले का दोरा कर सकते हैं या एक प्रवासी के एवोकैडो खेत में जा सकते हैं और यह तै कर सकते हैं कि आप क्या चाहते हैं लेकिन यह आपको वहां पहुँचने की यातरा के बारे में कुछ नहीं बताता है एक अभिनेता होने के नाते स्क्रीन पर और पत्रिकाओं में प्रदर्शित होने के बारे में नहीं है यह एक द्रिश एको साथ बार करने के लिए धैरे और रचनात मक्ता रखने के बारे में है जब तक की निर्देशक के पास वह नहीं है जो वह चाहता है सादू होना ध्यान में बैठने वाले की प्रशंसा करना नहीं है यह उसी समय जाग रहा है जब भिक्षु अपनी जीवन शैली जी रहा है अपने द्वारा प्रदर्शित गुनों का अनुकरन कर रहा है एक सप्ताह के लिए काम पर किसी को छाया दे और आपको उनके सामने आने वाली चुनोतियों का कुछ अंदाजा हो जाएगा और क्या वे चुनोतिया हैं जिनका आप सामना करना चाहते हैं काम करने वाले लोगों की आपकी टिपपणियों में यह याद रखने योग्य है कि एक ही इरादे को प्राप्त करने के लिए कई रास्ते हो सकते हैं उदाहरं के लिए हो सकता है कि दो लोग एक इरादे के रूप में प्रित्वी की मदद कर रहे हूं गैरलाब कारी A.R.T.H.J.U.S.T.I.C.E. के साथ काम करते हुए कोई भी इसे कानून के माध्यम से कर सकता है, दूसरा इसे फैशन के माध्यम से कर सकता था, जैसे स्टेला मेकार्टनी, जिसने शाकाहारी चम्डे को लोकप्रिय बनाने में मदद की है, अगले अध्याय में हम उस पद्धती और खोजमें दोहन के बारे में बात करेंगे जो आपको सबसे अच्छी लगती है, लेकिन यह उदाहरन दिखाता है, कि यदि आप इरादे से आगे बढ़ते हैं, तो आप अपने लक्षे तक पहुँचने के विकल्प खोलते हैं। और जैसा कि हमने दुनिया भर में नौकायन के उदाहरन के साथ देखा, दो समान कृतियों के पीछे बहुत अलग इरादे हो सकते हैं। उपहारों के लिए सराहा जाता है। जो वास्तव में फर्प करना चाहता था वह खुश और गर्व और अर्थ की भावना महसूस करता है। इनाम पूरी तरह से अलग है। यह कहा जाना चाहिए कि कोई भी इरादा पूरी तरह से शुद्ध नहीं होता है। मेरे धर्मार्थ कारे लोगों की मदद करने के लिए 88 प्रतिशत और मेरे बारे में अच्छा महसूस करने के लिए 8 प्रतिशत और मेरे अन्यधर्मार्थ मित्रों के साथ मस्ती करने के लिए 4 प्रतिशत हो सकते हैं। बादल या बहुआयामी इरादों में आंतरिक रूप से कुछ भी गलत नहीं है हमें बस यह याद रखने की जरूरत है कि वे जितने कम शुद्ध हैं उतनी ही कम संभावना है कि वे हमें खुश करें भले ही वे हमें सफल बनाएं जब लोगों को वह मिल जाता है जो वे चाहते हैं लेकिन बिल्कुल भी खुश नहीं होते हैं ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उन्होंने इसे गलत इरादे से किया है बढ़ने के लिए जाने देना व्यापक इरादे अक्सर अन्य लोगों की मदद और समर्थन करने के प्रयासों को आगे बढ़ाते हैं ओवर टाइम काम कर रहे मातापिता अपने परिवारों के लिए मिजपर खाना रखने के लिए स्वेयन सेवक खुद को एक कारण के लिए समर्पित कर रहे हैं कारे करता जो अपने ग्राहकों की सेवा करने के लिए प्रेरित होते हैं हम इन इरादों को उन लोगों से महसूस करते हैं जिनका हम सामना करते हैं चाहे वहनाई हो जो वास्तव में एक ऐसी शैली खोजना चाहता है जो आपको सूट करे या डॉक्टर जो आपके जीवन के बारे में पूछने के लिए समय लेता है उदार इरादे लोगों से निकलते हैं और यह एक खूबसूरत बात है बार-बार हम देखते हैं कि यदि हम बाहरी परिणाम के लिए ऐसा कर रहे हैं तो हम खुश नहीं होंगे सही इरादे से सेवा करने के लिए हम हर दिन अर्थ और उद्देशे महसूस कर सकते हैं जानबूज कर जीने का अर्थ है बाहरी लक्षियों से पीछे हटना सफलता की बाहरी परिभाशाओं को छोड़ना और अपने भीतर देखना इस इरादे का समर्थन करने के लिए श्वासप्रश्वास के साथ ध्यान अभ्यास विक्सित करना एक स्वाभाविक तरीका है जैसा कि आप अपने आपको उन विचारों और विचारों से शुद्ध करते हैं जो आप कौन है और आप क्या चाहते हैं इसका कोई मतलब नहीं है मैं आपको अपने समय में अपनी गती से जीने के लिए एक अनुसमारक के रूप में श्वासप्रश्वास का उपयोग करने की सलाह देता हूँ बृदवर्क आपको यह समझने में मदद करता है की आपका तरीका अनोखा है और जैसा होना चाहिए वैसा ही है ध्यान सांस लेना सांस लेने की शारीरिक प्रकृती आपके सिर से ध्यान भटकाने में मदद करती है श्वास प्रश्वास शांत है लेकिन यह हमेशा आसान नहीं होता है वास्तव में यह जो चुनोतिया लाता है वे प्रक्रिया का हिस्सा है मैं सूखे गोबर के फर्श पर बैठा हूँ जो आश्चरेजनक रूप से ठंडा है यह असहज नहीं है लेकिन यह आरामदायक नहीं है मेरी तखनों में चोट लगी है मैं अपनी पीट सीधी नहीं रख सकता भगवान मुझे इस से नफरत है यह बहुत मुश्किल है 20 मिनट हो गए हैं और मैंने अभी भी अपना दिमाग साफ नहीं किया है मैं अपनी सांसों में जागरूकता लाने वाला हूँ लेकिन मैं लंदन में वापस दोस्तों के बारे में सोच रहा हूँ मैं अपने निक्ततम साधू की ओर देखता हूँ वह इतना सीधा बैठा है वह इस ध्यान की बात कर रहा है अपनी सांस खोजे नेता कह रहा है मैं सांस लेता हूँ यह धीमा, सुन्दर, शान्त है अरे रुको, ओह ठीक है मैं अपनी सांस के प्रती जागरूख हो रहा हूँ सास अंदर लेना सास छोड़ना ओह मैं वहा हूँ ठीक है, यह अच्छा है यह दिल्चस्प है ठीक है, यह काम करता है रुको, मेरी पीट पर खुजली है श्वास अंदर लेना श्वास छोड़ना शांद आश्रम की मेरी पहली यात्रा दो सप्ताह लंबी थी और मैंने इस एहर सुबह गोरांगदास के साथ दो घंटे तक ध्यान करते हुए बिताया इतनी देर तक बैठे रहना अकसर बहुत ज्यादा लंबा, असहज और थका देने वाला और कभी-कभी उबाऊ होता है क्या बुरा है? अवांचित विचार और भावनाय मेरे सिर में बहने लगी मुझे चिंता थीक की मैं ठीक से नहीं बैठ रहा हूँ और भिक्षू मेरा नयाय करेंगे मेरी हताशा में मेरा अहंकार बोला मैं सबसे अच्छा ध्यानी बनना चाहता था आश्रम में सबसे चतुर व्यक्ती जिसने प्रभाव डाला ये साधुसदिश विचार नहीं थे ध्यान निश्चित रूप से उस तरह से काम नहीं कर रहा था जैसा मैंने सोचा था यह मुझे एक बुरे इंसान में बदल रहा था मैं स्तब्ध था और खुल कर कहूं तो अपने अंदर की सारी अनसुल जी नकारातमत्ता को देख कर निराश हो गया था ध्यान केवल मुझे अहंकार करोध, वासना, दर्द दिखा रहा था ऐसी चीजें जो मुझे अपने बारे में पसंद नहीं थी क्या यह कोई समस्या थी या यह बात थी मैंने अपने शिक्षकों से पूछा कि क्या मैं कुछ गलत कर रहा हूं उनमें से एक ने मुझे बताया कि भिक्षु हर साल पुरी में गुंडिचा मंदिर की सावधानी पूर्वक सफाई करते थे हर कोने की जाच करते थे और जब उन्होंने ऐसा किया तो उन्होंने अपने दिल की सफाई की कलपना की उन्होंने कहा कि जब तक वे समाप्त होते तब तक मंदिर फिर से गंदा हो रहा था वह उन्होंने समझाया ध्यान की भावना है यह काम था और यह कभी नहीं किया गया था ध्यान मुझे बुरा इंसान नहीं बना रहा था मुझे एक समान रूप से अपरी वास्तविक्ता का सामना करना पड़ा उस सभी शांती और शांत में यह मेरे अंदर पहले से ही जो कुछ था उसे बढ़ा रहा था मेरे मन के अधेरे कमरे में ध्यान ने बत्तिया बुझा दी थी आपको वह स्थान प्राप्त करने में जहां आप होना चाहते हैं ध्यान आपको वह दिखा सकता है, जो आप नहीं देखना चाहते हैं। बहुत से लोग ध्यान से भागते हैं, क्योंकि उन्हें यह कठिन और अपरी लगता है। ध्यान में बुद्ध कहते हैं, जैसे एक मचली जोकी हुई और रेत पर छोड़ी गई तडपती हुई तडपती है, ध्यान में प्रशिक्षित होने वाला मन चारों और काम पता है। लेकिन ध्यान की बात यह जांचना है, कि क्या इसे चुनोती पूर्ण बनाता है। दिन में 15 मिनट के लिए अपनी आखे बंद करने के अलावा और भी बहुत कुछ है। यह अपने आपको प्रतिबिम्बित करने और मूल ल्यांकन करने के लिए स्थान देने का अभ्यास है। अब तक मैंने कई सुन्दर ध्यान कर लिये हैं। मैं हसा हूँ, मैं रोया हूँ और जितना मैं जानता था उससे कहीं अधिक मेरे दिल ने महसूस किया है। शान्द, तैरता हुआ, शान्द आनंद अंततह आता है। अंत्र, यह प्रक्रिया परिणामों की तरह ही आनंद में होती है। शरीर और मन के लिए संस, जैसा कि आपने शायद देखा है, आपकी संसे आपकी भावनाओं के साथ बदलती हैं। जब हम ध्यान के इंद्रित कर रहे होते हैं, तो हम अपनी संस रोकते हैं, और जब हम घबराए या चिंतित होते हैं, तो हम उतली संस लेते हैं। लेकिन ये प्रतिक्रियाय मददगार होने के बजाए सहज होती हैं, जिसका अर्थ है, कि अपनी संस रोक कर रखने से वास्तव में आपकी एक आगरता में मदद नहीं मिलती हैं, और उतली सास लेने से वास्तव में चिंता के लक्षन बदतर हो जाते हैं। दूसरी और, नियंतरित श्वास, अपने आपको स्थिर करने का एक तातकालिक तरीका है, एक पोर्टेबल उपकरन जिसका उप्योग आप अपनी उर्जा को मक्खी पर स्थानांतरित करने के लिए कर सकते हैं। सहसराबदियों से, योगियों ने उपचार को प्रोच साहित करने, उर्जा बढ़ाने और वर्थमान क्षन पर ध्यान के इंद्रित करने जैसी चीजों को करने के लिए श्वास तकनीक, जिसे प्रानायाम कहा जाता है, का अभ्यास किया है। रिगविद में श्वास को स्वयम से परेचेतना के मार्ग के रूप में वर्णित किया गया है। लेने की दिमागीपन को आत्म ज्यान प्राप्त करने के तरीके के रूप में वर्णित किया गया है। जब आप अपनी संस के साथ संग्रेखित करते हैं, तो आप हर भावना के माध्यम से अपने आपको संग्रेखित करना सीखते हैं, अपने आपको शांत करना, केंदृत करना और तनाव मुक्त करना। दिन में एक या दो बार मैं सुझाव देता हूँ कि संस लेने के लिए अलग समय निर्धारित करें इसके अतिरिक्त, श्वास-प्रश्वास अपने आपको शान्त करने का इतना प्रभावी तरीका है कि मैं इसका उपयोग करता हूँ और दूसरों को इसका उपयोग करने का सुझाव देता हूँ दिन भर में जब आपको संस की कमी महसूस होती है या आप अपनी संस रोक रहे होते हैं ध्यान करने के लिए आपको आराम की जगह में रहने की आवशेक्ता नहीं है हाला कि यह स्पष्ट रूप से सहायक और उप्यूक्त है जब आप ध्यान के लिए नए होते हैं आप इसे कहीं भी कर सकते हैं, बात्रूम में किसी पार्टी में, हवाई जहाज पर चड़ते समय, या प्रस्तुती देने से ठीक पहले या अजनबियों से मिलने से पहले, इसे आजमाई, सांस का काम. यहाँ शक्तिशाली सास लेने के पैटर्ण है, जिनका मैं हर दिन उप्योग करता हूँ. उनका उप्योग आवशेक तानुसार या तो ध्यान के इंद्रित करने या शान्ती बढ़ाने के लिए किया जा सकता है. श्वासप्रश्वास की तैयारी शान्त और स्फूर्ति दायक सास लेने के व्यायामों के लिए जिनका मैं नीचे वर्णन कर रहा हूँ. निमनलिखित चर्णों के साथ अपना अभ्यास शुरू करें. वन एक आरामदायक स्थिती खोजें, कुर्सी पर बैठना, गद्धी के सहारे सीधा बैठना, या लेटना. टू अपनी आंखे बंद करें. थ्री. अपनी नजर नीचे करें. हाँ, आप इसे अपनी आंखे बंद करके कर सकते हैं. फूर. इस स्थिती में खुद को सहज बना 5. अपने कंदों को पीछे की ओर ले जाएं. 6. अपनी जागरूकता लाएं. शांत संतुलन आराम शांती शांती. जब भी आपका मन भटकता है, बस धीरे से और धीरे से उसे वापस ले आएं. शांत संतुलन आराम शांती शांती. सीवन अब अपने प्राकृतिक श्वास पैटर्न से अवगत हो जाएं, अपनी सांसों पर बल या दबाव नडालें, बस अपने प्राकृतिक श्वास पैटर्न के बारे में जागरूख हो जाएं, आश्रम में हमें डाया फ्रामिक श्वास का उप्योग करना सिखाया गया था, ऐसा करने के लिए एक हाथ अपने पैट फैलता है, अपनी चाती के विपरीद, जब आप सास छोड़ते हैं, तो अपने पेट के अनुबंध को महसूस करें, इसे अपनी गती से जारी रखें, अपने समय पर जब आप श्वास लें, तो महसूस करें कि आप सकारात्मक उत्थानशील उर्जा ले रहे हैं, और सास छोड़ते हुए इसे वापस बीच में लाएं, नाइन सांस अंदर लेते हुए अपने दाहिने कान को अपने दाहिने कंधे तक नीचे करें, और सांस छोड़ते हुए इसे वापस बीच में लाएं, तेन वास्तव में श्वास को बिना किसी हटबड़ी या बल के अपनी गती से अपनी नाक के माध्यम से चार की गिंती के लिए सास लें, चार की गिंती के लिए रुकें, मुह से चार की गिंती के लिए सास छोडें, इसे कुल दस संसों तक करें, उर्जा के लिए संस लें और ध्यान के इंद्रित करें, कपाल भाती, उप्रोक्त श्वास प करने के बाद ऐसा करें चार की गिंती के लिए अपनी नाक के माध्यम से सास ले फिर अपनी नाक के माध्यम से एक सेकंड से भी कम समय के लिए शक्तिशाली सास छोड़ें आप एक तरह महसूस करेंगे आपके फेफडों में इंजन पंपिंग का फोर की गिंती के लिए अपनी आप के माध्यम से फिर से सांस लें इसे कुल दस सांसों तक करें नींद के लिए सांस लें फोर सेकंड के लिए सांस लें फोर सेकंड से अधिक समय तक सांस छोड़ें ऐसा तब तक करें जब तक आप सो रहे हों या उसके करीब हों भाग दो बढ़ना पंज, प्रयोजन, बिच्छू की प्रकृति, जब आप अपने धर्म की रक्षा करते हैं, तो आपका धर्म आपकी रक्षा करता है, मनुस्मृति 8, 15, बाहर से एक भिक्षू होने के नाते ऐसा लगता है, कि यह मूल रूप से जाने देने के बारे में है, गंजापन, वस्त्र विकर्शनों को दूर करना, वास्तव में तपस्या एक लक्षे से कम एक लक्षे था, क्योंकि यह एक अंत का साधन था, जाने से हमारे दिमाग खुल गए, हमने अपने दिन सेवा में बिताए, जिसे हमारे दिमाग का विस्तार करने के लिए भी डिजाइन किया गया था, इ कि जहाँ भी और जहाँ भी इसकी आवशेक्ता थी, वहां मदद करने के लिए कहा गया था. अपनी इच्छा और लची लेपन का अनुभव करने और जोर देने के लिए, हमने भूमिकाय चुन्ने और विशेशगे बनने के बजाए विभिन कारियों और गतिविधियों के माध्यम से घुमाया, खाना बनाना, सफाई करना, बागवानी करना, गायों की देख भाल करना, ध्यान करना, अधेयन करना, प्रार्थना करना, पढ़ाना आदी. मुझे सभी गतिविधियों को वास्तव में समान रूप से देखने के लिए कुछ काम करना पड़ा गायों के बाद सफाई करने की तुलना में मैंने अधेयन करना ज्यादा पसंद किया लेकिन हमें समाज को शरीर के अंगों के रूप में देखने के लिए कहा गया था कोई एक अंग दूसरे से ज्यादा महत्व पूर्ण नहीं था उन सभी ने संगीत कारेकरम में काम किया और शरीर को उन सभी की जरूरत थी इस समान सहस्तित्व के बावजूद यह सपश्ट हो गया कि हमें से प्रतेक के बीच स्वाभाविक समानताएं थी एक को जानवरों की देखभाल करने के लिए आकरशित किया जा सकता है मुझे नहीं, दूसरे को खाना पकाने में मज़ा आ सकता है फिर से, मैं नहीं, मैं खाने पीने का आदमी हूँ दूसरे को बागवानी से बहुत संतुष्टी मिल सकती है हमने इतनी व्यापक गतिविधिया की की हाला की हमने अपने विशेश जुनून को शामिल नहीं किया हम देख सकते थे और सोच सकते थे कि वे कहा है हम नए कोशल के साथ प्रयोग कर सकते हैं उनका अध्ययन करें, देखें कि उनमें सुधार करने से हमें कैसा महसूस हुआ हमें क्या पसंद आया क्या स्वाभाविक और संतोष जनक लगा क्यों? अगर कुछ, जैसे गायों के बाद सफाई करना, मुझे असहज करता है तो मैंने खुद को दूर करने के बजाए उन भावनाओं को समझने के लिए प्रेरित किया जो मेरी परेशानी की जड़ में थी मैंने जल्दी से कुछ सबसे संसारिक कामों के लिए अपनी घ्रेना को अहंकार के मुद्दे के रूप में पहचाना मैंने सोचा कि जब मैं सीख रहा था तो वे समय की बर्बादी कर रहे थे एक बार जब मैंने इसे अपने आप में स्वीकार कर लिया तो मैं यह पता लगा सकता था कि क्या सफाई के पास मुझे देने के लिए कुछ है या नहीं क्या मैं जाडू से सीख सकता हूँ आलू लगाते समय संस्कृत श्लोक का अभ्यास करें अपने काम के दोरान मैंने देखा कि हर जगह और कोने में जाने के लिए M.O.P. हेड को पूरी तरह से लचीला होना चाहिए हर काम जाडू जैसी मजबूत चीज से नहीं होता मेरे भिक्षू के मन में उसमें एक सार्थक सबक था अधेयन और विकास के हर कोने तक पहुचने के लिए हमें लचीलेपन की आवशेकता है जब आलू लगाने की बात आई तो मैंने पाया कि इसकी ले ने मुझे पद्धे याद करने में मदद की जब की छंद आलू में उत्साह लेकर आया आश्रम के स्वनिहित ब्रहमांद में अपनी ताकत और कमजोरियों की खोज करने से हमें से प्रतेक को अपने धर्म की ओर ले जाने में मदद मिली धर्म, कई संस्कृत शब्दों की तरह एक भी अंग्रेजी शब्द द्वारा परिभाशित नहीं किया जा सकता है हालांकि कुछ कहने के लिए आपकी बुलाहट करीब आती है धर्म की मेरी परिभाशा आज हमारे जीवन में इसे व्यावहारिक बनाने का एक प्रयास है मैं धर्म को वर्न और सेवा के संयोजन के रूप में देखता हूँ वर्न, जटिल अर्थ वाला एक शब्द भी को जुनून और कौशल के रूप में सोचें सेवा दुनिया की जरूरतों को समझ रही है और निस्वार्थ भाव से दूसरों की सेवा कर रही है जब आपकी प्राकृतिक प्रतिभाय और जुनून आपका वर्न, ब्रहमान, सेवा की जरूरत से जुड़ते हैं और आपका उद्देशे बन जाते हैं तो आप अपने धर्म में रह रहे होते हैं जब आप अपना समय और उर्जा अपने धर्म में व्यतीत करते हैं तो आपको अपनी सर्वोत्तम क्षमताओं का उप्योग करने और कुछ ऐसा करने का संतोश मिलता है जो दुनिया के लिए मायने रखता है अपने धर्म में रहना पूर्णता का एक निश्चित मार्ग है इस पुस्तक के पहले भाग में हमने जागरूख होने और उन प्रभावों और विकर्षनों को दूर करने के बारे में बात की जो हमें एक पूर्ण जीवन से विचलित करते हैं अब हम अपने मार्गदर्शक मूलियों और गहरे इरादों के इर्दगिर्द अपने जीवन का पुनर निर्मान करेंगे यह व्रिद्धी धर्म से शुरू होती है दो साधू नदी में अपने पैर धो रहे थे तभी उनमें से एक को लगा की एक बिच्चू पानी में दूब रहा है उसने तुरंट उसे उठाया और बैंक पर रख दिया हालांकि वह तेज था बिच्चू ने उसका हाथ काट दिया उसने फिर से शुरू किया अपने पैर धो रहा है दूसरे साधू ने कहा अरे देखो वह मूर्ख बिच्चू ठीक पीछे गिर पड़ा पहला साधू जुक गया उसने फिर से बिच्चू को बचाया और फिर से डंक मार गया दूसरे साधू ने उससे पूछा भाई जब आप जानते हैं कि बिच्चू का स्वभाव डंक मारना है तो आप उसे क्यों बचाते हैं क्योंकि साधू ने उत्तर दिया इसे बचाना मेरा स्वभाव है साधू नमरता का अनुकरन कर रहा है वह अपने स्वयम के दर्द को बिच्चू के जीवन से अधिक मिहत्व नहीं देता है लेकिन यहां अधिक प्रासंगिक सबक यह है कि इस भिच्चू के स्वभाव के लिए बचाना इतना आवशेक है कि वह ही से करने के लिए मजबूर और संतुष्ट है यह जानते हुए भिच्चू उसे डंक मार देगा साधू को अपने धर्म में इतना विश्वास है कि वह ही से पूरा करने के लिए कष्ट सहने को तयार है धर्म की खोज यह आश्रम में मेरी पहली गर्मी है मैंने बाथरूम पके हुए आलू की सबजी कटी हुई गोभी साफ की है मैंने अपने कपडे हाथ से धोए है जो कोई आसान काम नहीं है हमारे कपडों में बेडशीट जितनी सामगरी होती है और भोजन या घास के दागों को साफ करने के लिए दिन के क्रोस्फिट कसरत के रूप में योग्य होता एक दिन जब एक वरिष्ट भिक्षू मेरे पास आता है तो मैं एक अति उत्साही प्रशिक्षू के उत्साह के साथ बर्तन साफ कर रहा हूँ हम चाहते हैं कि आप इस सप्ताह एक कक्षा का नेत्रित्व करें वे कहते हैं विशेगीता का यह श्लोक है महापुरुष जो भी कर्म करते हैं उनके पदचिन्हों पर आम आदमी चलते हैं और अनुक्रणिय कृत्यों से वह जो भी मानक स्थापित करता है उसका पालन सारी दुनिया करती है मैं इसे करने के लिए सहमत हूँ और जैसे ही मैं स्क्रबिंग पर लोटता हूँ मैं सोचता हूँ कि मैं क्या कहूंगा मैं शास्त्र के मूल सार को समझता हूँ हम उदाहरन के द्वारा पढ़ाते हैं यह मेरी समझ में आता है कि आप कौन हैं जो आप कहते हैं लेकिन आप कैसे विवहार करते हैं, और यह मुझे अक्सर असीसी के सेंट फ्रांसिस को दिये गए एक उधरन की याद दिलाता है, हर समय सुस्माचार का प्रचार करें, जब आवशेक हो, शब्दों का प्रयोग करें, मेरे जैसे कई अनभिक्षों ने पांच वर्ष की आयू में आश्रम में प्रवेश नहीं किया, वे मुखेधारा के स्कूलों में गए हैं, उनकी गर्लफरिंड और बॉयफरिंड थे, टीवी और फिल्में देखते थे, उन्हें कविता के अर्थ को समझने में परेशानी नहीं होगी, लेकिन मैं यह जानने के लिए उतसाहित हूँ कि मैं इसे आश्रम के बाहर उनके अनुद्वों के लिए ताजा और प्रासंगिक कैसे बना सकता हूँ, हमारी लाइब्रेरी के पुराने हो रहे कंप्यूटरों में बहुत धीमा इंटरनेट कनेक्शन है, मैं भारत में हूँ, बीच में कहीं नहीं हूँ, और ऐसा लगता है कि हर छवी को डाउनलोड होने में एक घंटा लगता है, एक कॉलेज के पुस्तकाले के तेज कंप्यूटरों पर शोध करने के बाद मुझे प्रतीक्षा दर्दनाक लगती है, लेकिन मैं जानता हूँ कि रसोई में मेरे साथी भिक्षु धैरे पूर्वक पानी के उबलने क का इंतजार कर रहे हैं, जैसा कि वे कर रहे हैं, मैं प्रक्रिया का सम्मान करने की कोशिश करता हूँ, अपने शोध के दोरान, मैं संचार के मनोविग्यान पर मोहित हो गया, मुझे अलबर्त महरबियन द्वारा किये गए अधेनों से पता चलता है, कि हमारे संचार का 55 प् अस्तविक शब्ध हैं जो हम बोलते हैं। के लिए जुड़ता है। हमारी कक्षा एक मध्यम आकार के कमरे में एकत्रित होती है। मैं एक उची गद्धीदार सीट पर अपनी जगह लेता हूँ और छात्र मेरे सामने तकिये पर बैठते हैं। मैं अपने श्रेष्ट आसन के अतिरिक्त स्वयम को उनसे ऊपर किसी भी रूप में नहीं देखता। हम भिक्षु पहले ही सीख चुके हैं कि हर कोई हमेशा एक साथ छात्र और शिक्षक होता है। जब मैं अपना भाशन देना समाप्त करता हूँ तो मैं इस बात से प्रसन होता हूँ कि यह कैसे चला गया। मुझे विचारों को साज़ा करने में उतना ही आनंद आया जितना मुझे उन पर शोध करने में आया। लोग मुझे धन्यवाद देते हैं, मुझे बताते हैं कि उन्होंने उदाहरणों की सराहना की और मैंने प्राचीन कविता को कैसे प्रासंगिक बना दिया। एक या दो मुझे से पूछते हैं, कि मैंने कैसे तैयारी की, उन्होंने देखा कि मैंने इसमें कितना काम किया है, जैसे जैसे मैं अपनी संतुष्टी और उनकी प्रशंसा की चमक में धूबता जा रहा हूं, मुझे अपने धर्म का एहसास होने लगा है, अधेयन करना, ग्या धर्म इस प्राकृतिक जुकाव का उप्योग कर रहा है, जिन चीजों में आप अच्छे हैं, दूसरों की सेवा करने के लिए अपने थ्राइव मोड का उप्योग कर रहे हैं, जब प्रक्रिया मनभावन हो और आपका निश्पादन कुशल हो तो आपको जोश का अनुभव करना चाहिए, और दूसरों की प्रतिक्रिया होनी चाहिए, सकारात्मक यह दर्शात्ता है कि आपके जुनून का एक उद्देश है, यह धर्म का जादू सूत्र है, जुनून प्लस विशेश गेता प्लस उप्योगिता धर्म, अगर हम केवल तभी उत्साहित होते हैं, जब लोग हमारे काम के बारे में अच्छी बाते कहते हैं, तो यह इस बात का संकित है, कि हम खुद काम के बारे में भावुक नहीं हैं, और अगर हम अपने हितों और कोशल को शामिल करते हैं, लेकिन कोई भी उनकी प्रतिक्रिया नहीं देता है, तो हमारा जुनून वेर्थ है, यदि दोनों में से कोई एक तुकडा गायब है तो हम अपने धर्म को नहीं जी रहे हैं जब लोग इस बारे में कलपना करते हैं कि वे क्या करना चाहते हैं और वे कौन बनना चाहते हैं तो वे अक्सर यह जानने के लिए पूरी तरह से जांच नहीं करते हैं कि यह उनके धर्म के अनुकूल है या नहीं। लोग सोचते हैं कि वे वित्त में रहना चाहते हैं क्योंकि वे जानते हैं कि यह आकरशक है या वे डॉक्टर बनना चाहते हैं क्योंकि यह सम्मानित और सम्मानजनक है लेकिन वे इस विचार के बिना आगे बढ़ते हैं कि क्या वे पेशे उनके अनुकूल हैं यदि वे प्र हो रहे होते हैं तो हम में से कुछ लोग दो जूट सुनते हैं पहला है आप कभी भी कुछ भी नहीं करेंगे दूसरा है आप कुछ भी हो सकते हैं जो आप बनना चाहते हैं सच तो यह है आप कुछ भी नहीं हो सकते जो आप चाहते हैं लेकिन आप वह सब कुछ हो सकते हैं जो एक सादू एक यात्री है लेकिन यात्रा अंदर की ओर है जो हमें हमारे सबसे प्रामानिक आत्म विश्वासी शक्तिशाली आत्म के करीब लाती है अपने जुनून और उद्देशे को खोजने के लिए वास्तविक वर्षदर प्रोवेन सप्रकार की खोज शुरू करने की कोई आवशेक्ता नहीं है जैसे कि यह किसी दूर की भूमी में दफन एक खजाना है जो खोजे जाने की प्रतीक्षा कर रहा है आपका धर्म पहले से ही आपके साथ है यह हमेशा आपके साथ रहा है यह आपके अस्तित्व में बुना हुआ है यदि हम अपने मन को खुला और जिग्यासु रखते हैं तो हमारे धर्म स्वयम की घोशना करते हैं फिर भी हमारे धर्म को उजागर करने में वर्षों लग सक आज की दुनिया में हमारी सबसे बड़ी चुनोतियों में से एक है अभी बड़ा प्रदर्शन करने का दबाव। अगर हमें अपनी बुलाहट नहीं मिली है और हम अपने बिस्वा दशा में अपने क्षेतरों में शीर्ष पर पहुंच गए हैं तो हम असफल हो गए हैं। यह सारा दबाव लोगों पर जल्दी हासिल करने के लिए डालना न केवल तनावपूर्ण है बलकि यह वास्तव में सफलता में बाधा बन सकता है। फोर्बस पत्रिका के प्रकाशक रिच कारलगार्ड के अनुसार उनकी पुस्तक लेट ब्लूमर्स में हम में से अधिकांश ने अपनी प्रगती को इतनी जल्दी नहीं मारा है लेकिन अकादमिक परीक्षन पर समाज का ध्यान सही कॉलेजों में प्रवेश करना और एक एप विक्सित करना और बेचना है आपकी डिगरी प्राप्त करने से पहले लाखों यदि आप अपनी बहु मिलियन डॉलर की कमपनी चलाने के लिए बाहर नहीं जाते हैं न केवल उन लोगों में चिंता और अवसाद के उच्चस्तर का कारण बन रहा है जिन्होंने 24 साल की उम् की हासिल करने वाले प्रदर्शन के उस स्तर को बनाए रखने के लिए जबरदस्त दबाव महसूस करते हैं लेकिन जैसा की कारलगार्ड बताते हैं बहुत सारे कालपनिक रूप से सफल लोग हैं जिन्होंने जीवन में बाद में अपनी प्रक्ति की धब्रूस्ट आई टोन मौरिसन का पहला उपन्यास तब तक प्रकाशित नहीं हुआ जब तक वह 29 वर्ष की नहीं हो गई और कॉलेज में 10 साल के कारेकाल और्सकी प्रशिक्षक के रूप में काम करने में समय बिताने के बाद डायटरिच माटसिटज ब्लोकबस्टर एनरजी ड्रिंक कंपनी रेड अपने धर्म की खोज कर लेते हैं तो उसका अनुसरन करें दूसरे लोगों का धर्म भगवद गीता कहती है कि कि किसी दूसरे के धर्म को पूरी तरह से करने की तुलना में अपने धर्म को अपूर्ण रूप से करना बेहतर है या जैसा कि स्टीव जोब्स ने अपने 2005 के स् इसलिए इसे किसी और का जीवन जीने में बर्बाद न करें। काफी सफल रहा और उसने बहुत सारा पैसा कमाया, कोई फर्क नहीं पड़ा, यह उसका धर्म नहीं था। हालांकि अगासी ने अपनी ओनकोर्ट सफलता को अपने सचे जुनून में बदल दिया है, इतके की सेवा करने के बजाए वह अब दूसरों की सेवा कर रहा है। अपने मूल नेवादा में बच्चों के लिए अन्व बुनियादी सेवाए प्रदान करने के साथ, आंध्रे अगासी फाउंडेशन जोखिम वाले युवाओं के लिए के 12 कॉलेज प्रारंभिक स्कूल चलाता है। हमारा समाज हमारी ताकत बनाने के बजाए हमारी कमजोरियों को मजबूत करने के लिए स्थापित किया गया है। स्कूल में यदि आपको तीन एस और डी मिलते हैं, तो आपके आसपास के सभी वयस्क उस डी पर केंद्रित होते हैं। स्कूल में हमारे ग्रेड, मान की कृत परीक्षनों पर स्कूर, प्रदर्शन समीक्षा, यहां तक कि हमारे आत्म सुधार के प्रयास भी हमारी अपर्याप्तता को उजागर करते हैं, और हमसे आगरह करते हैं, उन्हें सुधारने के लिए। लेकिन क्या होगा अगर हम उन कमजोरियों को अपनी अस्फलताओं के रूप में नहीं बलकि किसी और के धर्म के रूप में सोचें। जो मैं नहीं कर सकता वह किसी और का उपहर और जिम्मेदारी है। मेरी सीमाय अन्य लोगों के उपहरों के लिए जगह बनाती हैं। अपनी कमजोरियों पर ध्यान केंद्रित करने के बजाए हम अपनी ताकत में जुक जाते हैं और उन्हें अपने जीवन में केंद्रिय बनाने के तरीकों की तलाश करते हैं। यहां दो महत्वपूर्ण चेतावनियां दी गई हैं। पहला अपने धर्म का पालन करने का मतलब यह नहीं है कि आपको मुफ्तपास मिल जाएगा। जब कौशल की बात आती है तो आपको अपनी ताकत पर भरोसा करना चाहिए। लेकिन अगर आपकी कमजोरियां सहानुभूती, करुना, दया और उदारता जैसे भावनात्मक गुन हैं, तो आपको उन्हें विक्सित करना कभी बंद नहीं करना चाहिए। यदि आप दयालू नहीं हैं, तो तकनीकी जादूगर होने का कोई मतलब नहीं है। सिर्फ इसलिए कि आपको शल हैं, आपको जटका नहीं लगता। दूसरा, स्कूल में खराब ग्रेड का मतलब यह नहीं है, कि आप इस विशे को पूरी तरह से छोड़ दें। हमें इस बात का ध्यान रखना होगा कि अनुभवहींता को कमजोरी से भ्रमित्न करें। हम मेंसे कुछ लोग अपने धर्म से बाहर रहते हैं, क्योंकि हमने यह नहीं सोचा है, कि यह क्या है। विकलपों को अस्वीकार करने से पहले व्यापक रूप से प्रयोग करना महत्वपूर्ण है, और इस प्रयोग का अधिकांश भाग स्कूल में और अन जगहों पर किया जाता है, जब हम छोटे होते हैं। मेरा अपना धर्म कुछ ऐसे अनुभवों से उभरा जो मुझे बेहद अप्री लगे। मेरे अजीब शरीर के लिए कुछ नहीं किया। जैसे ही मैं स्टेज पर गया, बच्चे हंसने लगे। मैं अपने जीवन के लिए एक दुन नहीं रख सकता, और जब मैंने लिपेंतरित संस्कृत में एक प्रार्थना गाना शुरू किया, तो उन्होंने इसे खो दिया। मैं दो मिनट भी नहीं गया था, और पांच सो बच्चे और सभी शिक्षक मुझ पर हस रहे थे। मैं गीत के बोल भूल गया और मेरे सामने शीट को नीचे देखा, लेकिन मैं अपने आसों के माध्यम से शब्दों को नहीं पढ़ सका। मेरी शिक्षिका को मंच पर बाहर आना पड़ा, अपना हाथ मेरे चारों ओर रखना पड़ा, और मुझे दूर ले जाना पड़ा क्योंकि हर कोई हनसता रहा। यह मार्मिक था। उसी क्षन से मुझे मंच से नफरत हो गई। फिर, जब मैं 14 वर्ष का था, मेरे माता पिता ने मुझे स्कूल के बाद के एक सारवजनिक भाशन नाटक कारेकरम में भाग लेने के लिए मजबूर किया। तीन घंटे, सप्ताह में तीन बार, चार साल तक मुझे मंच पर खड़े होने का कौशल दिया, लेकिन मेरे पास बात करने के लिए कुछ भी नहीं था और मुझे इसमें कोई मज़ा नहीं आया। मैं शर्मीला था और अब भी हूँ, लेकिन उस सारवजनिक बोलने के पाठेकरम ने मेरे जीवन को बदल दिया क्योंकि एक बार जब वह कौशल मेरे धर्म से जुड़ा, तो मैं उसके साथ भागा। आशर्म में मेरी पहली गर्मी समाप्त होने के बाद, मैं अभी तक एक पूर्ण कालिक भिक्षु नहीं था। मैं कॉलेज लोट आया और फिर से अध्यापन में हाथ आजमाने का फैसला किया। मैंने Think Out Loud नामक एक एक स्ट्रा करिकुलर क्लब की स्थापना की, जहां हर हफ़ते लोग मुझे दार्शनिक, आध्यात्मिक और या वैग्यानिक विशे पर बोलते हुए सुनने के लिए आते थे, और फिर हम इस पर चर्चा करते थे। पहली बैठक का विशे, भौतिक समस्याई, आध्यात्मिक समाधान था। फिर मैं आगे बढ़ा, मैंने अपनी पूरी उर्जा के साथ खाली कमरे में अपनी बात रखी, क्योंकि मुझे लगा की विशे इसके लायक है। और लगभग दस लोग आए। अस्तविक कारे करने के बजाए ततकाल सुधार की तलाश कर रहे हैं। भिक्षु दर्शन को हमारे दैनिक जीवन से जोडने के लिए मुझे हमेशा मजा किया और समकालीन उदाहरनों से चित्र बनाना पसंद है। Think Out Loud ने कॉलेज के अगले तीन वर्षों के लिए हर हफ़ते बस यही किया। जब तक मैंने सनातक किया, तब तक क्लब एक सो लोगों तक बढ़ गया था और सापताहिक तीन घंटे की कारेशाला बन गई थी। हम सभी के अंदर एक विशेश प्रतिभाहे, लेकिन यह उस रास्ते पर नहीं हो सकता है, जो सीधे हमारे सामने खुलता है। कोई द्रिश ये मार्ग नहीं हो सकता है। मेरा धर्म उन जोब ट्रैक्स में से एक में नहीं था जो मेरे स्कूल में आम थे, बलकि उस क्लब में थे जिसे मैंने आश्रम में एक मौका असाइन्मेंट के बाद स्थापित किया था, जो मेरे धर्म की और इशारा करता था। हमारे धर्म छिपे नहीं हैं, लेकिन कभी कभी हमें उन्हें पहचानने के लिए धैरे पूर्वक काम करने की आवशेक्ता होती है। जैसा किशोध करता एंडर्स एरिक्सन और रोबर्ट पूल ने अपनी पुस्तक पीक में रिखांकित किया है, महारत के लिए जानबूज कर अभ्यास की आवशेक्ता होती है, और इसके बहुत सारे। लेकिन अगर आप इसे प्यार करते हैं, तो आप इसे करते हैं। पिकासो ने कला के अनरूपों के साथ प्रयोग किया लेकिन पेंटिंग को अपने फोकस के रूप में रखा। माइकल जॉर्डन ने बेसबॉल में एक कारे किया, लेकिन बास्केट बॉल वह था जहां वह वास्तव में संपन्न हुआ। अपनी ताकत के शेत्र में सबसे कठिन खेले और आप अपने जीवन में गहराई, अर्थ और संतुष्टी प्राप्त करेंगे। अपने जुनून के साथ संग्रेखित करें। अपने धर्म का अनावरण करने के लिए, हमें अपने जुनून की पहचान करनी होगी, जिन गतिविधियों से हम दोनों प्यार करते हैं, और स्वाभाविक रूप से अच्छा करने के लिए इच्छुक हैं। क्षमता के चतुर्भुज को देखने वाले किसी भी व्यक्ति के लिए यह स्पष्ट है, कि हमें चतुर्भुज दो में उपरी दाहिनी और जितना संभव हो उतना समय बिताना चाहिए, ऐसी चीजें करना जो हम दोनों अच्छे हैं, और प्यार करते हैं। लेकिन जीवन हमेशा उस तरह से नहीं चलता है। वास्तव में, हम में से बहुत से लोग त्वाडरेंट वन में अपना करियर बिताते हुए पाते हैं, उन चीजों पर काम करना जो हम अच्छे हैं, लेकिन प्यार मत करो। जब हमारे पास खाली समय होता है, तो हम त्वाडरेंट 4 में अपने शौक और पाठेतर गतिविधियों को शामिल करने की आशा करते हैं, भले ही हमारे पास इतना समय नहो कि हम उन पर उतना अच्छा बन सकें जितना हम चाहेंगी। हर कोई इस बात से सहमत हो सकता है कि हम त्वाडरेंट 3 में जितना हो सके कम से कम समय बिताना चाहते हैं, ऐसे काम करना जो हमें पसंद नहीं हैं और जो अच्छे नहीं हैं, वहां घूमना बहुत निराशाजनक है। तो सवाल यह है, हम अपना अधिक समय वाडरेंट 2 की ओर कैसे बढ़ा सकते हैं, उन चीजों को करना जो हम अच्छे हैं और प्यार करते हैं। आप देखेंगे कि मैं संख्यात्मक क्रम में चतुर्थांशों की चर्चा नहीं करता। ऐसा इसलिए है, क्योंकि चतुर्थांश एक और चार दोनों ही हम जो चाहते हैं, उसका आधा प्रदान करते हैं, इसलिए पहले उन पर चर्चा करना समझ में आता है। चतुर्थांश एक अच्छा है, लेकिन प्यार मत करो। यहां से Quadrant 2 तक पहुँचना कहा से आसान है। कहो कि आपको अपनी नौकरी से प्यार नहीं है। हम में से अधिकांश लोग उस नौकरी में छलांग नहीं लगा सकते जिसे हम प्यार करते हैं, जो चमतकारिक रूप से एक उदार वेतन के साथ हाती है। हमारे पास पहले से मौजूद नौकरीयों के भीतर Quadrant 2 की ओर बढ़ने के लिए नए तरीके खोजने के लिए एक अधिक व्यावहारिक द्रिश्टी कों है। आप अपने धर्म को जहां हैं, वहां लाने के लिए आप क्या कर सकते हैं। जब मैंने पहली बार आश्रम छोड़ा, तो मैंने एक वैश्विक प्रबंधन परामर्श फर्म, एक सेंचर में परामर्श की नौकरी ली। हम लगातार संख्याओं, डेटा और वित्तिय विवरणों के साथ काम कर रहे थे, और यह जल्दी ही सपष्ट हो गया कि मेरी स्थिती में उतकरिश्टता प्राप्त करने के लिए एक सेल के लिए एक प्रतिभा आवश्यक थी। लेकिन एक सेल मेरे बस की बात नहीं थी। अपने प्रयासों के बावजूद मैं खुद को इस से बेहतर होने के लिए मजबूर नहीं कर सका। मुझे बस कोई दिलचस्पी नहीं थी। जहां तक जैसा कि मैं चिंतित था, यह गाय के स्टालों को तोड़ने से भी बदतर था इसलिए जब मैंने अपना सरवश्रेष्ट करना जारी रखा, तो मैंने सोचा कि मैं कैसे प्रदर्शित कर सकता हूँ कि मैं किस में अच्छा था। मेरा जुनून ग्यान और जीवन के लिए ध्यान और दिमागीपन जैसे उपकरन थे, इसलिए मैंने अपने कारे समूह को ए के लिए कमपनी व्यापी ग्रीश मकालीन कारेकरम में मुझे दिमागीपन और ध्यान के बारे में बात करने के लिए कहा। मैं इंग्लेंड की राष्ट्रिये रगभी टीम के घरेलू स्टेडियम त्विकेने स्टेडियम में एक हजार लोगों के सामने बोलूंगा। जब म मैं स्टेडियम पहुंचा तो मुझे पता चला कि पोडियम पर मेरी बारी सीओ और रगभी के दिगगज विल ग्रीनवूड के शब्दों के बीच में थी। मैं दर्शकों के बीच बैठकर लाइन अप सुन रहा था, बक्वास सोच रहा था, हर कोई मुझ पर हंसने वाला ह मैं इसके लिए क्यों राजी हुआ? अन्य सभी वक्ता अपने अपने क्षेत्रों में शीर्ष पर थे और इतने मुखर थे। मैंने जो कहने की योजना बनाई थी और उसे कैसे वित्रित किया जाए, इस बारे में मेरे मन में दूसरे विचार आने लगे। कोशिश करने के बजाए अपना धर्म पूरी तरह से करूंगा। मैं उपर गया, अपना काम किया और बाद में प्रतिक्रिया बेहतर नहीं हो सकती थी। इसे आयोजित करने वाले निदेशक ने कहा, मैंने सलाहकारों और विशलेशकों के दर्शकों को कभी इतना शांत नही सुना है कि आप एक पिन ड्रॉक्ट सुन सकते हैं। बाद में उसने मुझे यूके में पूरी कमपनी में माइंदफुलनेस सिखाने के लिए आमंतरित किया। यह मेरे लिए एक टिपिंग पॉइंट था। मैंने देखा कि मैंने अपने जीवन के केवल तीन साल कुछ अजीब भिक्षु केवल दर्शन सीखने में नहीं बिताए थे जो आश्रम के बाहर अपरासंगिक थे। मैं अपने सभी कौशल ले सकता था और उन्हें अभ्यास में ला सकता था। मैं वास्तव में आधुनिक दुनिया में अपने धर्म को पूरा कर सका। पर्यावरन की वकालत की दिशा में महत्व पूर्ण उर्जा का निर्देशन करते हैं क्योंकि यह उनके धर्म का हिस्सा है। एक कॉर्पोरेट सहायक डिजाइन कारे करने के लिए स्वेच्छा से काम कर सकता है, एक बार्टेंडर सामाने ग्यान प्रतियोगिता चला सकता है मैंने एक वकील के साथ काम किया जिसका असली जुनून ध ग्रेट ब्रिटिश बेक ओफ पर बेकर बनना था। वह लक्षे उसे अवास्तविक लगा, इसलिए उसने अपने सहयोगियों के एक समूह को शो के प्रती जुनूनी बना दिया, और उन्होंने बेकिंग शुरू कि सोमवार, जहां हर सोमवार को उनकी टीम में कोई न कोई उनके द्वारा बनाई गई चीज लाता था। उसने अभी भी उतनी ही मेहनत की और उस काम में अच्छा प्रदर्शन किया जो उसे थोड़ा थकाउ लगा, लेकिन वाटर कूलर में अपने जुनून को लाने से उसकी टीम मजबूत हुई और उसने पूरे दिन और अधिक उरजावान महसूस किया। यदि आपके दो बच्चे हैं और एक बंधक है और आप अपनी नौकरी नहीं छोड़ सकते हैं, तो वकील की तरह करें और अपने धर्म की उरजा को कार्यस्थल में लाने का एक तरीका खोज या इसे अपने जीवन के अन्य पहलों में लाने के तरीकों की तलाश करें, आपके शोक, घर और दोस्ती, इसके अलावा विचार करें कि आपको अपनी ताकत से प्यार क्यों नहीं है, क्या आप उनसे प्यार करने की वज़ह ढून सकते हैं, मैं अक्सर कॉर्पोरेट नौक प्यारियों में काम करने वाले लोगों से मिलता हूं जिनके पास अच्छा काम करने के लिए आवशेक सभी कौशल होते हैं, लेकिन वे काम को विर्थ पाते हैं, किसी अनुभव में अर्थ जोडने का सबसे अच्छा तरीका यह देखना है, कि यह भविशे में आपकी कैसे स इसकी मुझे एक दिन स्केट की दुकान खोलने की आवशेक्ता होगी, तो आप इसके लिए एक जुनून पैदा कर सकते हैं, कुछ ऐसा जो शायद आपकी पहली पसंद नहों, जुनून की भावना को सीखने और विकास के अनुभव से जोड़ें, येल स्कूल आफ मैनेजमेंट के मनोवेग्यानिक एमी रजेस निविसकी और उनके सहयोगियों ने अस्पताल के सफाई करमचारियों का अधेयन किया ताकि यह समझ सकें कि उन्होंने अपने काम का अनुभव कैसे किया, एक दल ने काम को विशेश रूप से संतोश जनक नह और जब उन्होंने अपने द्वारा किये गए कारियों की व्याख्या की, तो यह मूल रूप से कार्मिक मैनुवल से नौकरी के विवरन की तरह लग रहा था। तो दल के बीच भेद का कारण सपश्थ होने लगा। दूसरे दल ने न केवल सामान्य हिरासत के कामों के बारे में बात की, बलकि यह भी देखा कि कौन से मरीज विशेश रूप से दुखी थे या कम आगंतुक थे और बातचीत शुरू करने या उन पर अधिक बार जांच करने के लिए एक बिंदू बना रहे थे। वे उन घटनाओं से संबंधित हैं, जहां वे बुजूर्ग आगंतुकों को पारकिंग संग्रचना के माध्यम से ले गए ताकि वे खोन जाएं, भले ही संग्रक्षक तकनीकी रूप से इसके लिए निकाल दिये गए हों। एक महिला ने कहा कि वह समयसमे पर अलग-अलग कमरों की दीवारों पर तस्वीरें लगाती रहती है। जब उनसे पूछा गया कि क्या यह उनकी नौकरी का हिस्सा है, तो उन्होंने जवाब दिया, यह मेरी नौकरी का हिस्सा नहीं है। लेकिन वह मेरा हिस्सा है। इस अधेयन और उसके बाद के शोध से, WRZ, SNI, EWS के आई और उनके सहयोगियों ने नौकरी क्राफ्टिंग, वाक्यांश का वर्नन करने के लिए, करमचारी अपनी नौकरीयों को फिर से डिजाइन करने के लिए क्या करते हैं, जो काम, नौकरी की संतुष्टी, लचीलापन औ जुडाव को बढ़ावा देते हैं, शोध करताओं के अनुसार, हम अपने कारियों, रिष्टों या यहां तक कि हम जो कुछ भी करते हैं, उसे कैसे देखते हैं, जैसे संग्रक्षक खुद को चिकितसक और राजदूद के रूप में सोचते हैं, को फिर से तयार कर सकते हैं जिस इरादे से हम अपने काम को करते हैं, उसका उस अर्थ और हमारे व्यक्तिगत उद्देशे पर बहुत प्रभाव पढ़ता है अब अर्थ खोजना सीखें, और यह जीवन भर आपकी सेवा करेगा चतुर्थांश चार, अच्छा नहीं, लेकिन प्यार जब हमारे जुनून आकरशक नहीं होते हैं, तो हम उन्हें प्रात्मिक्ता देते हैं तब हम निराश महसूस करते हैं, कि हम किसी गतिविधी से प्यार करते हैं लेकिन इसे अच्छी तरह से या पूरी तरह से आनंद लेने के लिए परियाप्त नहीं कर सकते हैं कोशल में सुधार का सबसे पक्का मार्ग हमेशा समय होता है क्या आप कोचिंग का उप्योग कर सकते हैं, पाठे करम ले सकते हैं, या आप जो पसंद करते हैं, उसमें सुधार करने के लिए प्रशिक्षन प्राप्त कर सकते हैं असंभव, आप कहते हैं, अगर मेरे पास ऐसा करने का समय होता, तो मेरा विश्वास करो, मैं करूगा हम अगले अध्याय में बात करेंगे कि गयर मौजूद समय कैसे खोजा जाए, लेकिन अभी के लिए मैं यह कहूंगा, सभी के पास समय है हम यात्रा करते हैं, या हम खाना बनाते हैं, या हम टीवी देखते हैं, हमारे पास तीन घंटे नहीं हो सकते हैं, लेकिन हमारे पास पॉडकास्ट सुनने या यूट्यूब वीडियो से एक नई तकनीक सीखने के लिए 10 मिनट हैं, आप 10 मिनट में बहुत कुछ कर सकते हैं, मैंने पहली बार वीडियो बनाना शुरू किया, तो मैंने अपनी कॉर्पोरेट नौकरी से घर आने के बाद उन पर काम किया। दिन में पांच घंटे, सप्ताह में पांच दिन, मैंने पांच मिनट के वीडियो समपादित करने पर ध्यान के इंद्रित किया। लंबे समय तक निवेश पर लाब दैनिये था, लेकिन मैं अपने कौशल का अधिक्तम लाब उठाने की कोशिश करने से पहले खुद को लिखने के लिए तयार नहीं था। उसके बाद के वर्षों में मैंने लोगों को अजीब और ग्रीब चीजों से कमाई करते देखा है। स्वीकार करो उसे। दुनिया में फुटबॉल की बहुत जरूरत है, लेकिन मुझे फुटबॉल खेलने की कोई जरूरत नहीं है। फिर भी एक सेंचर में मैंने जो फुटबॉल मैच आयोजित किये, वे मेरे सप्ताह का मुख्य आकरशन थे। यदि यह आपका धर्म नही है, तब भी यह आपको आनंद दे सकता है। चतुर्थांश तीन, अच्छा नहीं, प्यार मत करो। इस आत्मा चूसने वाले चतुर्थांश से बाहर निकलने के लिए आप जो कुछ भी कर सकते हैं, वह करें। आपके पास हमेशा अपरिये काम होंगे, लेकिन वे आपके ज जेब घीली करो, दिमाग बचाओ। और याद रखें, सिर्फ इसलिए कि आपको यह पसंद नहीं है, इसका मतलब यह नहीं है, कि कोई भी इसे पसंद नहीं करता है। क्या आप किसी मित्र या सहकर्मी के साथ व्यापार कर सकते हैं, जहां आप एक दूसरे के कम से कम पसंद दीदा कारे करते हैं। यदि आप घर का काम नहीं कर सकते हैं, तो आश्रम में मैंने जो सबक सीखा है, उसे याद रखें प्रतेक कारे एक आवशेक अंग है। कोई भी दूसरों से कम महत्व पूर्ण नहीं है, और हमें से कोई भी काम करने के लिए बहुत महत्व पूर्ण नहीं है। यदि आपको लगता है कि आप किसी चीज के लिए बहुत अच्छे हैं, तो आप सबसे खराब अहंकारी आवेगों के आगे जुक जाते हैं, और आप उस काम को करने वाले किसी भी व्यक्ती का अवमूलेन करते हैं। जब आप अपने धर्म से संतुष्ट होते है तो आप इर्शिया या अहंकार के बिना दूसरों की सराह ना कर सकते हैं, जो दूसरे कोशल में अच्छे हैं। मेरे मन में उन लोगों के लिए बहुत सम्मान है जो एकसेल कर सकते हैं, मैं इसे खुद नहीं करना चाहता। जब मैं कई अन्य करियर में डॉक्तरों या सैनिक या लोगों से मिलता हूँ, तो मुझे लगता है यह असाधारन है, यह आश्चरेजनक है, लेकिन यह मैं नहीं हूँ। इसे आजमाई अपने संभावित चतुर्थांश की पहचान करें। हो सकता है कि आप इस अभ्यास को अपने दिमाग में कर रहे हों, जैसा कि आप पोटेंशियल के बारे में पढ़ते हैं। बहरहाल, मैं चाहता हूँ कि आप यह स्वीकार करने की कवायद से गुजरें कि आप आज अपने धर्म के कितने करीब हैं। क्या आपको अपनी नौकरी पसंद है। क्या आपको आपके काम से प्यार है। क्या आप अपने काम में अच्छे हैं। क्या अन्य लोगों को आपके काम की जरूरत है और उसकी सराहना करते हैं। क्या आपका सबसे बड़ा कौशल या जुनून आपके काम से बाहर है। यह क्या है। क्या आप इसे अपना काम करने का सपना देखते हैं। क्या आपको लगता है कि यह एक प्राप क्या आपको लगता है कि ऐसे तरीके हो सकते हैं जिनसे आप अपने जुनून को अपने काम मेला सकते हैं। तो हम भिक्षु के रूप में समस्या की जांच करते हैं, आपके द्वारा विक्सित विशिष्ट कोशल और विशिष्ट गतिविधियों को देखने के बजाए जिनहें आप पसंद करते हैं, हम उनसे परे उनकी जड़ों को देखते हैं। भगवद गीता हमें चार व्यक्तित्व प्रकारों में विभाजित करके धर्म पर विचार करती हैं, इसे वर्न कहते हैं। चार वर्न हैं, और आपके वर्न को जानने से आप अपने स्वभाव और क्षमता को बता सकते हैं। अपेक शाकरित हाल के इतिहास में, उन्नीसवी शताबदी के दोरान, जब ब्रिटिश नेताओं ने भारतिय समाज पर अपनी कठोर वर्ग व्यवस्था लागू की, वर्न जाती व्यवस्था के आधार के रूप में उभरे। हाला की जातिया, नौकरी की श्रेनियों का एक पदा नुकरम, वर्नों पर आधारित थी, यह पाठ की गलत व्याख्या है। व्यक्तित्व प्रकार एक समुदाय में एक साथ काम करने के लिए होते हैं, जैसे शरीर के अंगस भी आवशेक और दूसरों से श्रेश्थ कोई नहीं, वर्न जन्म से निर्धारित नहीं होते, वे हमारे वास्तविक स्वरूप और जुकाव को समझने में हमारी मदद करने क लिए हैं, आप केवल इसलिए रचनात्मक नहीं हैं, क्योंकि आपके माताप पिता हैं, कोई एक वर्न दूसरे से श्रेश्थ नहीं है, हम सभी अलग अलग तरह के काम, मस्ती, प्यार और सेवा चाहते हैं, कोई पदानुकरम या अलगाव नहीं है, यदि दो लोग दोनों अपने सर्वोत्तम धर्म में कारे कर रहे हैं, दूसरों की सेवा के लिए जी रहे हैं, तो कोई भी दूसरे से बेहतर नहीं है, क्या एक कैंसर शोध करता फाइरमैन से बेहतर है, इसे आजमाए, वैदिक व्यक्तित्व परीक्षन, यह सरल परीक्षन आपके व्यक्तित्व पूर्ण निर्धारन नहीं है, लेकिन यह आपके धर्म की खोज में मदद करेगा। वैदिक व्यक्तित्व परीक्षन के लिए परिशिष्ट देखें। वारांसी, चारवर्ण मार गदर्शक, नेता, निर्माता और निर्माता हैं। ये लेबल सीधे विशिष्ट नौक्रियों या गतिविधियों से नहीं जुड़े हैं। जरूर, कुछ गतिविधिया हमें आनंद देती हैं, क्योंकि वे हमारे धर्म को पूरा करती हैं, लेकिन हमारे धर्म में जीने के कई अलग अलग तरीके हैं। एक गाइड, जैसा कि आप प्रिष्ट वनवन्टू पर देखेंगे, सीखने के लिए बाध्य है, और ग्यान बाटें, आप शिक्षक या लेखक हो सकते हैं। एक नेता प्रभावित करना और प्रदान करना पसंद करता है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है, कि आपको CEO या लेफ्टिनेंट बनना होगा, आप स्कूल के प्रिंसिपल या दुकान प्रबंधक हो सकते हैं। एक क्रियेटर चीजों को घटित करना पसंद करता है, यह किसी स्टार्ट अप पर या किसी पढ़ोस एसोसियेशन में हो सकता है। एक निर्माता चीजों को मूर्त रूप से बनते देखना पसंद करता है, वे एक कोडर या नर्स हो सकते हैं। गुनों को याद रखें, तमस, रजस और सत्व अग्यानता, आविग और अच्छाई। प्रतेक वर्ण के लिए मैं वर्णन करता हूँ कि प्रतेक गुन विधा में उनका व्यवहार कैसा दिखता है। हम अग्यानता को त्याग कर, अपने जुनून में काम करते हुए और अच्छाई में सेवा करके सत्व की ओर प्रयास करते हैं। जितना अधिक समय हम सत्व में व्यतीत करते हैं, हम उतने ही अधिक प्रभावशाली और पूर्ण होते जाते हैं। रचनाकारों, मूल रूप से व्यापारी, व्यवसाई आज, विपनक, विक्रेता, मनोरंजन करने वाले, निर्माता, उद्यमी, सीओ कोशल, विचार मन्थन, नेट्वर्किंग, नवाचार, चीजों को घटित करें खुद को और दूसरों को किसी भी चीज के लिए मना सकते हैं, विक्री, बातचीत, अनुने में अत्यधिक धन, आनंद और सफलता से प्रेरित, व्यापार, वानिजे और बैंकिंग में बहुत मेहनती और द्रेर निश्चेई एक सेल हमेशा आगे कड़ी मेहनत करो, कड़ी मेहनत करो, अज्यान की विधा, भ्रश्ट हो जाओ और बिना किसी मूले के चीजें बेचो जूट बोलना, धोखा देना, कुछ बेचने के लिए चोरी करना विफलता से पीटा गया अधिक काम के कारण जल गया, उदास, मूडी, आविग की विधा स्थिति संचालित गतिशील, करिश्माई, और लुभावना हसलर, लक्षे उन्मुक, अथक, अच्छाई का तरीका अधिक अच्छे के लिए पैसे का उप्योग करें ऐसे उत्पाद और विचार बनाएं जो पैसा कमाते हैं, लेकिन दूसरों की सेवा भी करते हैं, दूसरों के लिए रोजगार और अवसर प्रदान करते हैं निर्माताओं, मूल रूप से, कलाकार, संगीतकार, रचनाकार, लेखकाज, सामाजिक कारे करता, चिकितसत, डॉक्टर, नर्स, सी ओ, मानव के प्रमुक, संसाधन, कलाकार, संगीतकार, इंजीनियर, कोडर्स, बढ़ही, रसोया कौशल, आविशकार, समर्थन, कार्यान वे असफल्ता से निराश, अटका हुआ और अयोगे महसूस करना चिंतित, आविग की विधा, नए विचारों के साथ एक सपलोर करें और प्रयोग करें, एक ही समय में बहुत सी चीजों को टटोले, विशेश गेता और देखभाल पर ध्यान न दें, पैसे और परिणामों पर अधिक ध्यान दें. अच्छाई का तरीका निर्माता क्रियेटर्स को विस्तार, गुन्वक्ता, कृत गेता और संतोष पर ध्यान के इंद्रित करते हैं, निर्माता निर्माताओं को बड़ा सोचने, अधिक लक्षे उन्मुख बनने में मदद करते हैं. गाइड मूल रूप से और आज, शिक्षक, मार्गदर्शक, गुरु, प्रशिक्षक, संग्रक्षक कोशल, सीखना, अधियन करना, ग्यान साज़ा करना और ग्यान. एक कुछ और एक संग्रक्षक, चाहे वे कोई भी भूमिका निभाते हों, अपने जीवन में लोगों में सर्वश्रेष्ट लाना चाहते हैं, प्रसिद्धी, शक्ती, धन. सुरक्षा से अधिक ग्यान और ग्यान को महत्व देते हैं, जैसे कि प्रतिबिम्बित करने और सीखने के लिए स्थान और समय होना लोगों को खोजने में मदद करना चाहते हैं, अर्थ, पूर्ती और उद्देशे अकेले काम करना पसंद करते हैं, अपने खाली समय में जहस करना, चर्चा करना, अज्ञान की विधा, वे जो उपदेश देते हैं, उसका अभ्यास न करें, उदाहरन के लिए नेत्रित्व न करें कार्यानवेयन के साथ संघर्ष, आविग की विधा, दूसरों के तरकों पर ब्यहस करने और नश्ट करने के लिए प्यार शक्ति और शक्ति के लिए ग्यान का प्रयोग करें बौधिक रूप से जिग्यासू। अच्छाई का तरीका लोगों को अपना उद्देशे खोजने में मदद करने के लिए ग्यान का उप्योग करें और अधिक देने के लिए खुद को बेहतर बनाने की ख्युआहिश रखें ग्यान केवल उनका उप्योग करने के लिए नहीं है बलकि यह कि वे यहां सेवा करने के लिए हैं नेताओं, मूल रूप से, राजा, योध्धा आज, सेने, नयाय, कानून प्रवर्तन, राजनीती कौशल, शासन करना, प्रेरना देना, दूसरों को शामिल करना, लोगों, आंदोलनों, समुहों और परिवारों के प्राकृतिक नेता साहस, शक्ती और द्रेल संकल्प द्वारा निर्देशित उच्चनैतिक्ता और मूलियों के नेत्रित्व में कम विशेशाधिकार प्राप्त लोगों की रक्षा करें और उन्हें दुनिया भर में लागू करने की कोशिश करें लोगों के विकास के लिए संग्रचनाय और रूपरेखा प्रदान करें एक मिशन के लिए संगठन, फोकस और समर्पन में महान टीमों में काम करना अज्यान की विधा भरष्टाचार और पाखंद के कारण बदलाव को छोड़ दे एक नकारात्मक, नि अर्थ नहीं, अपनी प्रतिभा का उप्योग स्वयम की सेवा के लिए करें, मानवता की नहीं अपने लिए अल्पकालिक लक्षियों पर ध्यान दें, अच्छाई का तरीका, उच्च नैतिकता, नैतिकता और मूलियों के लिए लड़ें लोगों को एक साथ काम करने के ये दीर घकालिक लक्षे बनाएं, कनेक्शन गाइड और लीडर एक दूसरे के पूरक हैं, गाइड लीडर्स को ग्यान देते हैं, लीडर्स गाइड्स को स्ट्रिक्चर देते हैं, वरनों का उद्देशे आपको स्वयम को समझने में मदद करना है, ताकि आप अपने सबसे मजबूत कोशल और जुकाव पर ध्यान के इंद्रित कर सकें, आत्म जागरूकता आपको अधिक ध्यान देती है, जब मैं अपनी मार्गदर्शक प्रवरित्तियों को देखता हूं, तो मुझे यह समझ में आता है, कि जब मैं रन्नीती पर ध्यान के इंद्रित करता हूं, तो मैं सफल होता हूं, क्रियेटर्स और मेकर्स कार्यानवेन में बेहतर हैं, इसलिए मैंने खुद को ऐसे लोगों से गेर लिया है, जो इसमें मेरी मदद कर सकते हैं, एक संगीत कार एक निर्माता हो सकता है, जो सुरक्षा से प्रेरित होता है, सफल होने के लिए उन्हें प्रण नीतिकारों से गिरे रहने की आवश्यक्ता हो सकती है, अपनी ताकत में निवेश करें और अपने आपको ऐसे लोगों से गेरें जो कमियों को भर सकें, जब आप अपने वर्न, अपने जुनून और कौशल को जानते हैं, और आप उसके साथ सेवा करते हैं, तो यह आपका धर्म बन जाता है, इसे आजमाई सर्वश्रेष्ट आत्म व्यायाम परिलक्षित होता है, वन उन लोगों का समूह चुने जो आपको अच्छी तरह से जानते हैं, जिन लोगों के साथ आपने काम किया है, परिवार और दोस्तों का एक विविद मिश्रन, कम से कम ती बीस और भी बेहतर हैं, टू, उनसे उस पल को लिखने के लिए कहें जब आप अपने सर्वश्रेष्ट प्रदर्शन में थे, उन्हें विशिष्ट होने के लिए कहें, थ्री पैटर्न और सामानने विश्यों की तलाश करें, फूर, फीडबैक को एकत्रित करते हुए अपन एक प्रोफाइल लिखें जैसे कि वह आपके बारे में नहीं था, फाइव, इस बारे में सोचें कि आप अपने सर्वोत्तम कोशल को कैसे क्रिया में बदल सकते हैं, आप उन कोशलों का उप्योग कैसे कर सकते हैं, इस सब्ताहान, अलग-अलग परिस्थितियों में या करता है, लेकिन कुंदली की तरह यह आपको यह नहीं बता सकता कि कल क्या होने वाला है, अन्वेशन और प्रयोग के माध्यम से वास्तविक दुनिया में इन वर्णों का परिक्षन करना आपके ऊपर है, यदि आपका वर्ण नेता है, तो काम पर या अपने बच्चे के जन तो हमारी जागरूकता के स्तर के बारे में सोचें, हम तुरंत एक से इंस चेक करते हैं और तै करते हैं कि क्या हमें यह पसंद है, और अगर ऐसा करने के लिए कहा जाए तो हमें इसे एक से दस के पैमाने पर रेटिंग करने में कोई परेशानी नहीं होगी, इसके अलावा, अगले दिन इसके बारे में हमारी अलग अलग भावनाए हो सकती हैं, रविवार की रात जब मेरे पास मेरी पसंदीदा चोकलेट ब्राउनी संडे होती है, तो मैं इसके बारे में बहुत खुश महसूस करता हूँ, लेकिन सोमवार की सुबह तक मुझे नहीं लगता कि यह म हम उस भोजन को अपने नियमित आहार का हिस्सा बनाना चाहते हैं, हम सभी इसे भोजन के साथ करते हैं, हम इसे तब करते हैं, जब हम मुवी थियेटर, क्या आपको यह पसंद आया, और हम में से कुछ इसे येल्प पर करते हैं, लेकिन हम अपना समय कैसे व्यतीत करते हैं, इसके साथ अपनी अनुकूलता और स्वाद को मापने के लिए नहीं सोचते हैं जब हमें यह पहचानने की आदत हो जाती है कि हमें क्या सशक्त बनाता है तो हमें खुद की बेहतर समझ होती है और हम जीवन में क्या चाहते हैं ठीक यही हम अपने वर्ण के बारे में अपनी समझ को परिश्कृत करने के लिए करने जा रहे हैं जब आप अपने वर्ण की खोज कर रहे हों तो पूछने वाला पहला और सबसे महत्व पूर्ण प्रश्न है क्या मैंने इस प्रक्रिया का आनंद लिया इसे आज माई एक गतिविधी पत्रिका रखें कुछ दिनों के दोरान आपके द्वारा की जाने वाली प्रतेक गतिविधी पर ध्यान दें मिलना, कुत्ते को तहलाना, दोस्त के साथ लंच करना, इमेल लिखना, खाना बनाना, एक सरसाइज करना, सोशल मीडिया पर समय बिताना प्रतेक गतिविधी के लिए, धर्म के लिए मूलभूत दो प्रश्नों का उत्तर दें क्या मैंने इस प्रक्रिया का आनंद लिया, क्या अन्य लोगों ने परिणाम का आनंद लिया, कोई भी सवाल सही या गलत नहीं है यह आपकी जागरूकता बढ़ाने के लिए एक अवलोकन अभ्यास है अपने अनुभव के विरुद्ध अपने वर्ण के विवरण का परेक्षन करें ताकि यह पता चल सके कि आपको इसके बारे में क्या अच्छा लगा कहने के बजाए, मुझे तस्वीरें लेना पसंद है, इसकी जड़ खोजें क्या आप परिवारों को क्रिस्मस कार्ड बनाने में मदद करना पसंद करते हैं, जो उन्हें बनाता है गर्व गाइड, क्या आप परिवर्तन को बढ़ावा देने के लिए मानविये संघर्शों या अनिसार्थक स्थितियों का दस्तावेजी करन करना पसंद करते हैं पुस्तक की तरह कोई गतिविधी या विचार अभ्यास पूरा किया, तो हमने खुद से प्रशन पूछा, मुझे इसमें क्या पसंद आया, क्या मैं इसमें अच्छा हूँ, क्या मैं इसके बारे में पढ़ना चाहता हूँ, इसके बारे में जानना चाहता हूँ, और इसे करने में अपना काफी समय व्यतीत करना चाहता हूँ क्या मुझे सुधार करने के लिए प्रेरित किया गया है मुझे किस बात ने सहज या असहज महसूस कराया अगर मैं असहज था तो क्या यह सकारात्मक तरीके से था एक चुनोती जिसने मुझे विक्सित किया या एक नकारात्मक तरीका यह जागरूकता हमें इस बारे में अधिक सूक्ष्म द्रिष्टि कोंग प्रदान करती है कि हम कहा फलते फूलते है हमें एक और केवल एक रास्ते पर भेजने के बजाए वह जागरूकता हमें नए तरीकों से खोलती है जिस से हम अपने जुनून का उप्योग कर सकते हैं अपने धर्म को गले लगाओ हमारे सिर हमें यह समझाने की कोशिश कर सकते हैं कि हमने केवल सबसे अच्छा विकल्प चुना है लेकिन हमारा असली स्वभाव हमारा जुनून और उद्देश हमारे दिमाग में नहीं है यह हमारे दिल में है वास्तव में हमारे सिर अक्सर हमारे जुनून के रास्ते में आ जाते हैं यहाँ कुछ बहाने हैं, जिनका उप्योग हम अपने दिमाग को बंद करने के लिए करते हैं। मैं अपना खुद का व्यवसाय शुरू करने के लिए बहुत बूढ़ा हूँ। यह बदलाव करना मेरे लिए गैर जिम मेदार होगा। मैं ऐसा करने का जोखिम नहीं उठा सकता मुझे पहले से यह पता है। मैंने हमेशा इसे इस तरह से किया है। यह तरीका मेरे काम नहीं आएगा। मेरे पास समय नहीं है। पिछली माननेताई, जूठी या आत्मधोखा हमारी प्रक्ती को अवरुद्ध करने के लिए चुपके से आती हैं। दर हमें नई चीजों को आजमाने से रोकता है। हमारे अहंकार नई जानकारी सीखने और खुद को विकास के लिए खोलने के रास्ते में आते हैं। इस पर और अधिक अध्याय आठ में और किसी के पास कभी भी बदलाव के लिए समय नहीं है। लेकिन चमतकार तब होता है जब आप अपने धर्म क को अपनाते हैं। बड़े होकर जोसेफ कैमपबेल के पास ऐसे करियर का कोई मोडल नहीं था जो उनके विविध हितों के अनुकूल हो। अध्यायन करते समय उनकी रुचियों का विस्तार जंग और फ्रायर के सिध्धानतों को शामिल करने के लिए हुआ और उन्होंने आधुनिक कला में रुची विकसित की। वापस कोलंबिया में कैमपबेल ने अपने शोध प्रबंध सलाहकारों से कहा कि वह कला और अध्यान में विचारों के साथ पवित्र कंगी बनाने वाले की रेती के बारे में प्राचीन कहानियों को मिलाना चाहता है। लेकिन यह ध्रहीरो विद एथाउजेंड फेसे समे था कि उन्होंने सबसे पहले अपने जब्रदस्त विचारों पर चर्चा की जिसे उन्होंने नायक की यात्रा कहा एक अवधारना जिसने कैमपबेल को पौरानिक कथाओं और मानव मानस पर सबसे प्रमुख अधिकारिय अपने धर्म का पालन करने वाले व्यक्ति के रूप में इसमें कोई आश्चरे की बात नहीं है कि जोसेफ कैमपबेल सलाह का मूल स्रोत है अपने आनंद का पालन करें। उन्होंने लिखा अब मैं आनंद के इस विचार पर आया क्यों की संस्कृत में जो दुनिया की महान आध्यात्मिक भाषा है तीन शब्द हैं जो कगार का प्रतिनिधित्व करते हैं पार्गमन के सागर में कूदने का स्थान स, चित, आनंद, स, शब्द का अर्थ है होना, चित, का अर्थ है चेतना, आनंद, का अर्थ है आनंद या उत्साह, मैंने सोचा, मुझे नहीं पता कि मेरी चेतना उत्साह है या नहीं, मुझे नहीं पता कि मैं अपने होने के बारे में जो जानता हूँ वह मेरा सही अस्तित्व है या नहीं, लेकिन मुझे पता है कि मेरा उत्साह कहा है तो मुझे मेघारोहन के लिए रुपने दो और यह मुझे मेरी चेतना और मेरे अस्तित्व दोनों में लाएगा मुझे लगता है कि यह काम कर गया यदि आप अपने आनंद का अनुसरन करते हैं तो उन्होंने कहा आपके लिए दरवाजे खुलेंगे जो किसी और के लिए नहीं खुलेंगे सुरक्षात्मक प्रवरित्तिया हमें पीछे खीन चती हैं या हमें व्यावहारिक निरनेयों की ओर ले जाती हैं कैमपबेल ने 38 वर्षों तक साहित्ते पढ़ाया था लेकिन हम उन्हें अतीत में देख सकते हैं और अपने धर्म का पालन कर सकते हैं यदि हम जानते हैं कि क्या देखना है धर्म शरीर का है अपने मन की सुनने के बजाए हमें इस बात पर ध्यान देना चाहिए कि कोई विचार या गतिविधी हमारे शरीर में कैसा महसूस करती है सबसे पहले जब आप किसी प्रक्रिया में स्वयम की कलपना करते हैं तो क्या आपको आनंद का अनुभव होता है क्या इसका विचार आपको आकरशित करता है फिर जब आप वास्तव में गतिविधी करते हैं तो आपका शरीर कैसे प्रतिक्रिया करता है जब आप अपने तत्व में होते हैं तो आप इसे महसूस कर सकते हैं वन जीविद कुछ लोगों के लिए उनके धर्म में होने का मतलब है कि वे एक शांत, आत्म विश्वास से भरी संतुष्टी महसूस करते हैं दूसरों के लिए खुशी और उत्साह का रोमांग है किसी भी मामले में आप अपने चहरे पर मुस्कान के साथ जीविद जुड़ा हुआ महसूस करते हैं एक रोशनी आती है तू प्रवाह धर्म में एक स्वाभाविक गती होती है आपको ऐसा लगता है कि आप अपनी गली में हैं एक प्रतिरोधी सर्फ के माध्यम से संघर्ष करने के बजाए वर्तमान के साथ तैर रहे हैं जब आप वास्तव में संघरेखित होते हैं तो प्रवाह की भावना होती है आप अपने स्वयम के सिर से बाहर आते हैं और समय का ट्रेक्ट खो देते हैं त्री आराम आपके धर्म में आप अकेले या जगह से बाहर महसूस नहीं करते हैं कोई फर्क नहीं पढ़ता कि कौन आता है या जाता है या आप शारीरिक रूप से कहा हैं जहां आप सही महसूस करते हैं भले ही वह जगह जहां आप सही महसूस करते हैं दुनिया की यात्रा कर रही है मुझे खत्रे की भावना पसंद नहीं है लेकिन मेरा एक दोस्त है जो तेजकारों और जेट्स की सिव प्यार करता है खत्रा, सबसे खराब स्थिती, हम दोनों के लिए समान है, लेकिन उसके लिए यह ही इसके लायक है, या खत्रा खुद एक खुशी है मंच पर, मैं अपने तत्व में हूँ, लेकिन कोई और बंद हो जाएगा फोर संगती, यदि आपके पास छुट्टी पर स्नौर्कलिंग का एक अच्छा समय है, तो इसका मतलब स्नौर्कलिंग नहीं है, या उस मामले के लिए छुट्टी पर होना आपका धर्म है अपने धर्म में रहना दोहराता है, वास्तव में जितना अधिक आप इसे करते हैं, यह बेहतर होता जाता है लेकिन एक एकल घटना इस बात का सुराग है, कि आपको कौन सी उर्जा पसंद है, आप कब और कैसे जीवित महसूस करते हैं 5. सकारात्मक्ता और वरिद्धी जब हम अपनी ताकत के बारे में जानते हैं, तो हम अधिक आश्वस्त होते हैं, हम दूसरों की क्षमताओं को अधिक महत्व देते हैं, और हम कम प्रतिसपर्धी महसूस करते हैं दूसरों से अपनी तुलना करने की प्रवृत्ती भले ही पूरी तरह से दूर नहो लेकिन यह सिकुर जाती है क्योंकि आप केवल अपनी विशेश गेता के शेत्र के लोगों से अपनी तुलना करते हैं अस्वीकृती और आलोचना हमले की तरह नहीं लगती वे ऐसी जानकारी की तरह महसूस करते हैं जिसे हम स्वीकार या अस्वीकार कर सकते हैं यह इस बात पर निर्भर करता है कि क्या वे हमें आगे बढ़ने में मदद करते हैं धर्म आपकी जिम्मेदारी है एक बार जब आपको अपने धर्म का बोध हो जाता है तो यह आपके उपर है कि आप अपना जीवन स्थापित करें ताकि आप इसे जी सकें हम हमेशा ऐसी जगह या स्थिती में नहीं रहेंगे जहां दूसरे हमारे धर्म को पहचाने और इसे पूरा करने में हमारी मदद करने के लिए पीछे की ओर जुकें जैसा कि हम सभी के पास है एक या दूसरे समय में अनुभवी बॉस हमेशा अपने कर्मचारियों की क्षमता का दोहन नहीं करते है यदि आप यह सोचकर इस अध्याय को पढ़ रहे हैं कि मेरे प्रबंधक को धर्म को समझने की आवशेकता है तो वह मुझे पदोन नती देगी आप बात चूप गए हैं हम कभी भी एक रमनिय दुनिया में नहीं रहेंगे जहां हर कोई लगातार अपने धर्म में रहता है कभी-कभी अपने मालिकों को फोन करने और पूछने के लिए रुपता है कि क्या वे वास्तव में पूर्ण है अपने धर्म को प्रदर्शित करना और उसकी रक्षा करना हमारा दायत्व है मनुस्मृती कहती है कि धर्म उसकी रक्षा करता है जो उसकी रक्षा करता है धर्म आपको स्थिर्ता और शान्ती प्रदान करता है जब हमारे पास यह जानने का आत्म विश्वास होता है कि हम कहां कामयाब हो रहे हैं तो हमें इसे प्रदर्शित करने के अवसर मिलते हैं यह feedback loop बनाता है जब आप अपने धर्म की रक्षा करते हैं तो आप लगातार उस स्थान पर रहने का प्रयास करते हैं जहां आप फलते फूलते हैं जब आप फलते फूलते हैं तो लोग नोटिस करते हैं और आपको ऐसे पुरसकार मिलते हैं जो आपको अपने धर्म में बने रहने में मदद करते हैं आपका धर्म आपके आनंद और आपके उद्देशे की भावना की रक्षा करता है और आपको बढ़ने में मदद करता है अपने धर्म का विस्तार करें एक व्यक्ती जो अपने धर्म को नहीं जी रहा है वह पानी से बाहर मचली की तरह है आप मचली को दुनिया की सारी दौलत दे सकते हैं लेकिन वह तब तक मर जाएगी जब तक कि वह पानी में वापस न आ जाए एक बार जब आप अपने धर्म की खोज कर लेते हैं तो अपने जीवन के हर पहलू में उस भूमिका को निभाने का प्रयास करें कारेक शेत्र में अपने जुनून का पालन करें एक ही कोशल सेट का उप्योग करके सामुदाइक मुद्दों को उठाएं अपने परिवार के साथ खेल में, रिष्टों में, दोस्तों के साथ बाहर के दिनों में अपने धर्म में रहें अगर मेरा धर्म एक नेता बनना है तो शायद मैं वही हूँ जो परिवार की छुट्टियों की योजना बना रहा होगा मैं उस भूमिका में अर्थ महसूस करूँगा लेकिन अगर मैं एक नेता हूँ और मैं वह भूमिका नहीं निभा रहा हूँ तो मैं तुछ और निराश महसूस करूँगा शायद आप सोच रहे हैं जै अपने धर्म पर तिके रहने का कोई मतलब नहीं है हर कोई जानता है कि आपको खुद को आगे बढ़ाना चाहिए कुछ नया करो अपने कमफर्ट जोन से बाहर उद्यम करें यद्यपी आपका धर्म आपकी प्राकृतिक अवस्था है लेकिन इसकी सीमा आपके आराम शेत्र से आगे है उदाहरन के लिए यदि आपका धर्म एक वक्ता होना है तो आप अपने प्रभाव के आकार को बढ़ाते हुए दस के दर्शकों से एक सो के दर्शकों तक जा सकते है यदि आप छात्रों से बात करते हैं तो आप सीईओ से बात करना शुरू कर सकते है अपने धर्म का विस्तार करना भी महत्वपूर्ण है मैं दुनिया में सबसे ज़्यादा बाहर जाने वाला व्यक्ती नहीं हूँ लेकिन मैं कारेक्रमों और बैठकों में जाता हूँ क्योंकि मुझे पता है कि लोगों से जुड़ने से मेरा उद्देश पूरा होता है अपने धर्म के खिलाफ जाना रोलर स्केटिंग जैसा है आप संतुलन से बाहर, थोड़ा नियंतरन से बाहर और बाद में थके हुए महसूस करते हैं लेकिन जितना अधिक आप अपने आपको समझते हैं, आपके पैर उतने ही मजबूत होते हैं आप एक उच्च उद्देशे के लिए होशपूर्वक एक नई दिशा में स्केट कर सकते हैं अपने धर्म को समझना यह जानने की कुंजी है, कि इसे कब और कैसे पीछे छोड़ना है हमारे धर्म हमारे साथ विक्सित होते हैं एक ब्रिटिश प्रवासी, एमा स्लेड, हांग कांग में रहती थी जहां उसने एक अरब डॉलर से अधिक के वैश्विक बैंक प्रबंधन खातों के लिए एक निवेशक के रूप में काम किया मैं इसे प्यार करता था, स्लेड कहते हैं यह तेज था, यह रोमांचक था मैंने नाश्टे के लिए बैलेंस शीट खाली फिर सितंबर 1997 में, स्लेड इंडोनेशिया के जकारता में एक व्यापारिक यात्रा पर था जब एक हथियारबंध व्यक्ती ने उसके सीने में बंदूक तान दी उसे लूट लिया और उसके होटल के कमरे में उसे बंधक बना लिया वह कहती है, कि जैसे ही वह फर्ष पर लेट गई, उसने मानव जीवन का मूले सीखा सवभाग्य से, स्लेड को शारीरिक रूप से नुकसान पहुंचाने से पहले पुलिस पहुंची बाद में, जब पुलिस अधिकारियों ने उसे खून के छींटे से गिरी होटल की दीवार के खिलाफ गिरे हुए व्यक्ती की तस्वीर दिखाई तो स्लेड उसके लिए उदासी और करुना महसूस करने के लिए चौंक गया वह भावना उसके साथ अटकी रही और उसे उसके वास्तविक उद्देशे के प्रशन का पीछा करने के लिए प्रेरित किया स्लेड ने अपनी नौकरी छोड़ दी और योग और मन की प्रकृती की खोज शुरू कर दी 2011 में उसने भूटान की यात्रा की जहां उसकी मुलाकात एक साध्यों से हुई जिसने उस पर एक अमिट छाप छोड़ी वहां रही 2012 में वह एक बौधनन बन गई और स्लेड जिसे अब पेमाडेकी के नाम से भी जाना जाता है को लगा कि उसे आखिरकार शान्ती मिल गई है फिर भी उस पर हमला करने वाले व्यक्ती के लिए वह करुना की भावना महसूस कर रही थी और स्लेड ने महसूस किया कि उसे अपनी करुना को क्रियानवित करने के लिए कुछ करने की आवशेकता है इसलिए 2015 में उन्होंने UK स्थित एक चैरिटी की स्थापना की जिसका नाम Opening Your Heart to Bhutan है जो पूर्वी भूटान के ग्रामीन क्षेतरों में लोगों की बुनियादी जरूरतों को पूरा करना चाहता है हाला कि उन्होंने एक नन बनने में पूरनता पाई लेकिन एक गुफा में बैठना और जीवन भर ध्यान करना उनका धर्म नहीं था वह अब अपने वित्तिय कौशल को इस तरह से तैनात करती है जो खुद को और दूसरों को अधिक समरिद रूप से सेवा प्रदान करता है सलेड कहते हैं पुराने कौशल मुझे अब एक बहुत ही सार्थक और सुखी जीवन लाने में बहुत उपयोगी रहे है सलेड अपने अनुभव की तुलना कमल के फूल से करती है जो कीचड में शुरू होता है और फिर प्रकाश की तलाश में पानी के माध्यम से उपर की ओर बढ़ता है बौग्ध धर्म में कमल इस विचार का प्रतिनिधित्व करता है की जीवन की चुनोतियों का कीचड और कीचड हमारे विकास के लिए उपजाओ जमीन प्रदान कर सकता है जैसे जैसे कमल बढ़ता है यह पानी के माध्यम से उपर उठता है और अंततह खिलता है बुद्ध कहते हैं जैसे लाल, नीला या सफेद कमल पानी में पैदा हुआ, पानी में उगता है, पानी से उपर उठता है, पानी से बिना धके खड़ा रहता है उसी प्रकार मैं संसार में जन्मा, जगत में पलाब्धा और संसार पर विजय पाकर संसार से बेदाग रहता हूँ जकारता मेरी मिट्टी थी, स्लेड अपने टेड़ा एक स्ट्रॉक में कहते हैं लेकिन यह मेरे भविश्य के विकास का बीज भी था धर्म के पूरे समीकरन को याद रखें धर्म सिर्फ जुनून और कोशल नहीं है धर्म दूसरों की सेवा में जुनून है आपका जुनून आपके लिए है आपका उद्देशे दूसरों के लिए है आपका जुनून एक उद्देशे बन जाता है जब आप इसका इस्तेमाल दूसरों की सेवा के लिए करते हैं आपके धर्म को दुनिया में एक जरूरत भरनी है जैसा कि मैंने कहा है भिक्षूओं का मानना है कि उच्च उद्देशे होने पर आपको कुछ भी करने के लिए तयार रहना चाहिए और भिक्षू इसे पूरी तरह से जीते हैं लेकिन यदि आप एक भिक्षू नहीं है तो इसे देखने का तरीका यह है कि आप जिस आनंद का अनुभव करते हैं अपने जुनून को करने में यह बराबर होना चाहिए कि दूसरे इसकी कितनी सराहना करते हैं अगर दूसरों को नहीं लगता कि आप प्रभावशाली हैं तो आपका जुनून एक शौक है जो आपके जीवन में समरिद्धी ला सकता है इसका मतलब यह नहीं है कि आपके धर्म से बाहर की हर गतिविधी समय की बरबादी है हम सभी के लिए जीवन में ऐसी गतिविधिया होती हैं जो सक्षमता निर्मान होती हैं और गतिविधिया जो चरित्र निर्मान होती हैं जब मुझे पहली बार भाशन देने के लिए कहा गया तो मैंने अपने धर्म में क्षमता का निर्मान किया लेकिन जब मुझे कच्रा बाहर निकालने के लिए कहा गया तो इसने मेरे चरित्र का निर्मान किया चरित्र की परवाह किये बिना अपनी क्षमता का निर्मान करना संकीर नतावादी है और कौशल पर काम किये बिना चरित्र का निर्मान करना प्रभाव से रहित है हमें अपनी आत्मा और एक उच्च उद्देशे की सेवा के लिए दोनों पर काम करने की आवश्यक्ता है अपने उद्देशे को जानना और उसे पूरा करना आसान और अधिक फल्दाई होता है जब आप हर दिन अपने समय और उर्जा का बुद्धी मानी से उप्योग करते हैं अगले अध्याय में हम इस बारे में बात करेंगे कि अपने दिन की सबसे अच्छी शुरुआत कैसे करें और वहां से कैसे आगे बढ़ें छह दिन चर्या स्थान में उर्जा है समय में स्मृती है हर दिन सोचो जैसे तुम जागते हो आज मैं जीवित रहने के लिए भागयशाली हूँ मेरे पास एक अनमूल मानव जीवन है मैं इसे बरबाद नहीं करने जा रहा हूँ दलाई लामा हम में से बार रहें शायद अधिक फर्ष पर सो रहे हैं प्रतेक एक पतले योग प्रकार के पैड पर एक साधारन चादर से ढखा हुआ है कमरे की दीवारे पैकड गाय के गोबर से बनी हैं जो खुरदूरे प्लास्टर की तरह महसूस होती हैं और जगह को एक अपरिय मिट्टी की गंद देती हैं अधूरे पत्थर के फर्ष चिकने होते हैं लेकिन मेमोरी फोम से बहुत दूर होते हैं इस इमारत में कोई तैयार खिड किया नहीं हैं हम एक आंतरिक कमरे में हैं जो हमें बारिश के मौसम में सूखा रखता है और इसमें वेंटिलेशन के लिए बहुत सारे दरवाजे हैं हाला कि मैं यहां हर रात सोता हूँ लेकिन कोई विशेश स्थान नहीं है जिसे मैं मेरा मानता हूँ हम यहां स्वामित्व से दूर हैं कोई संपत्ती नहीं कोई भौतिक अनुलगनक नहीं अभी कमरा एक गुफा की तरह अधेरा है लेकिन बाहर पक्षियों के तेवर से हमारे शरीर को पता है कि सुबह के फोर बजे हैं जागने का समय हम आधे घंटे में सामूहिक प्रार्थना करने वाले हैं एक शब्द बोले बिना हम लौकर रूम में चले जाते हैं हम में से कुछ नहाते हैं, हम में से कुछ अपने वस्त्रखी इंचते हैं हम चार साम प्रदाइक सिंख में से एक पर अपने दात ब्रश करने के लिए कतार में प्रतीक्षा करते हैं बाहरी दुनिया से कोई भी हमारी गतिविधी का गवाह नहीं है लेकिन अगर वे होते तो वे आराम से आराम करने वाले लोगों का एक समूह देखते जो सभी इस शुरुआती घंटे में उठने के लिए पूरी तरह से संतुष्ट दिखाई देते हैं यह हमेशा इतना आसान नहीं था हर सुबह मेरा दिमाग थोड़ी देर और बंद रहने के लिए बेताब एक अलग बहाना सोचता था कि मुझे क्यों सोना चाहिए लेकिन मैंने खुद को इस नई दिन चर्या को अपनाने के लिए प्रेरित किया क्योंकि मैं इस प्रक्रिया के लिए प्रतिबद था तथे यह है कि यह कठिन था यात्रा का एक महत्व पूर्ण हिस्सा था आखिरकार मैंने सफलता पूर्वक जल्दी उठने की एक अचूद तरकीब सीखी मुझे पहले सोना पड़ा वह यह था मैंने अपना पूरा जीवन प्रतिक दिन की सीमाओं को आगे बढ़ाते हुए कल का त्याग करते हुए बिताया क्योंकि मैं आज को याद नहीं करना चाहता था लेकिन एक बार जब मैंने आखिरकार इसे जाने दिया और पहले सोना शुरू कर दिया तो चार बजे जागना आसान और आसान हो गया और जैसे जैसे यह आसान होता गया मैंने पाया कि मैं इसे अपने शरीर और उसके आसपास की प्राकृतिक दुनिया के अलावा किसी और की मदद के बिना कर सकता था यह मेरे लिए एक रहस्योद घाटन अनुभव था मेरी सुबह का सम्मन मेरी मा के चिलाने के रूप में आया जै जागू नीचे से बाद के वर्षों में एक अलार्म घडी ने वही धन्यवाधीन कारे किया मेरे जीवन का हर दिन अचानक जटकेदार घुसपैट के साथ शुरू हुआ था अब हालांकि मैं पक्षियों की आवाज हवा में पेडों की सरसराहट पानी की एक धारा के लिए जाग रहा था मैं प्रकृती की आवाज से जाग उठा अंत में मुझे इसकी कीमत समझ में आई जल्दी जागने का मतलब हमें यातना देना नहीं था यह शांती और शांती के साथ दिन की शुरूआत करना था पक्षी एक घंटा बहते पानी की आवाज और हमारी सुबह की दिन चर्या कभी अलग नहीं होती आश्रम की सुबह की सादगी और संग्रचना ने हमें निर्नेयों और भिन्नता की तनावपूर्ण जटिलता से बचाया हमारे दिनों की शुरूआत तो बस एक मानसिक स्नान की तरह थी इसने हमें पिछले दिनों की चुनोतियों से मुक्त कर दिया हमें लालच को उदारता में बदलने के लिए कुरूद को करुणा में हानी को प्रेम में बदलने के लिए स्थान और उर्जा प्रदान की अंत में इसने हमें संकल्प दिया दिन में पूरा करने के उद्देशे की भावना आश्रम में हमारे जीवन के हर विवरण को उस आदत या अनुष्ठान को सुविधाजनक बनाने के लिए डिजाइन किया गया था जिसका हम अभ्यास करने की कोशिश कर रहे थे उदाहरन के लिए हमारे वस्त्र जब हम उठे तो हमें कभी यह नहीं सोचना पड़ा कि क्या पहनना है स्टीव जिवब्स, बराक ओबामा और एरियाना हफिंगटन की तरह जिनमें से सभी अपनी मूल वर्दी के लिए जाने जाते हैं भिक्षू अपने कपड़ों को सरल बनाते हैं ताकि दिन के लिए ड्रेसिंग पर उर्जा और समय बर्बाद न करें हम सब के पास दो प्रकार के वस्त्र थे एक पहनने के लिए और एक धोने के लिए इसी तरह फैशन सुबह जल्दी उठने को दिन को सही भावना से लौंच करने के लिए डिजाइन किया गया था यह एक अधर्मी घड़ी थी फिर भी यह आध्यात्मिक रूप से ग्यानवर्धक थी मैं इतनी जल्दी कभी नहीं उठूंगा आप सोच रहे होंगे मैं दिन की शुरूआत करने का इससे बुरा तरीका नहीं सोच सकता मैं उस परिप्रेक्षे को समझता हूँ क्योंकि मैं ऐसा ही महसूस करता था लेकिन आईए देखें कि वर्तमान में अधिकांश लोग अपने दिन की शुरूआत कैसे करते हैं नींद के शोध करताओं का कहना है कि हम में से 85 प्रतिशत लोगों को काम के लिए जागने के लिए अलार्म घड़ी की आवशेक्ता होती है जब हम अपने शरीर के तैयार होने से पहले जागते हैं तो हार्मोन मेलाटोनिन जो नींद को नियंतरित करने में मदद करता है आमतोर पर अभी भी काम पर होता है जो एक कारण है कि हम स्नूज बटन को टटोलते हैं दुर्भाग्य से हमारा उत्पादकता संचालित समाज हमें इस तरह जीने के लिए प्रोथ साहित करता है मारिया पोपोवा एक लेखी का जो ब्रेन पिकिंग सके क्योरेटर के रूप में सबसे अच्छी तरह से जानी जाती है लिखती हैं, हम कम नींद लेने की अपनी क्षमता को किसी प्रकार के समान के बैज के रूप में पहनते हैं जो हमारे काम की नैतिकता को मानने करता है लेकिन यह स्वाभिमान और प्रात्मिकताओं की गंभीर विफलता है फिर, एक बार जब हम बहुत कम नींद के बाद जाग जाते हैं तो हम मेंसे लगभग एक चौथाई कुछ और करते हैं जो हमें दिन के दूसरे गलत चरण में शुरू होता है हम जागने के एक मिनट के भीतर अपने सेल फोन तक पहुंच जाते हैं हम मेंसे आधे से अधिक दस मिनट के भीतर संदेशों की जांच कर रहे हैं अधिकांश लोग हर सुबह मिनटों में जानकारी के पहाडों को संसाधित करने के लिए ठंड से बाहर जाते हैं केवल छह कारे हैं जो दो सेकंड के भीतर शून से साथ मील प्रती घंटे की रफ्तार पकड सकती हैं अधिकांश कारों की तरह मनुशे मानसिक या शारीरिक रूप से उस तरह के अचानक संक्रमन के लिए नहीं बने हैं और आखिरी चीज जो आपको करने की जरूरत है जब आप अभी अभी उठे हैं तो सीधे तोर पर तरास्दी और दर्द के कारण समाचारों की सुर्खियों में या उनके आवागमन पर गतिरोध के बारे में बताने वाले दोस्तों के सौजन्य से ठोकर खाना है अपने फोन को सुबह सबसे पहले देखना ऐसा है जैसे आप स्नान करने, अपने दात ब्रश करने, अपने बालों को ठीक करने से पहले एक सो गपशप अजनबियों को अपने शैनकक्ष में आमंतरित करते हैं अलार्म घड़ी और आपके फोन के अंदर की दुनिया के बीच आप तुरंत तनाव, दबाव, चिंता से अभिभूत हो जाते हैं क्या आप वास्तव में खुद से उस अवस्था से उभरने और सुख्द, उत्पादक दिन की उम्मीद करते हैं आश्रम में हमने प्रतेक सुबह की शुरुवात उस दिन की भावना में की, जिसकी हमने योजना बनाई थी और हमने उस विचारविमर्श को बनाए रखने और पूरे दिन ध्यान के इंद्रित करने के लिए खुद को प्रशिक्षित किया निश्चित रूप से यह सब ठीक और अच्छा है, यदि आपके दैनिक कारेक्रम में प्रार्थना, ध्यान, अध्येयन, सेवा और कारे शामिल हैं, लेकिन बाहरी दुनिया अधिक जटिल है सुबह जल्दी उठना यहां मेरी पहली सिफारिश है, आप अभी की तुलना में एक घंटे पहले जागें बिल्कुल नहीं तुम कहो मैं अभी की तुलना में पहले क्यों जागना चाहूंगा मुझे वैसे ही पर्याप्त नींद नहीं आती है इसके अलावा, ये लेकिन मेरी बात सुनो हम में से कोई भी थके हुए काम पर नहीं जाना चाहता और फिर दिन के अंध तक यह महसूस करना चाहता है कि हम और अधिक कर सकते थे सुबह की उर्जा और मनोदशा दिन भर चलती है इसलिए जीवन को और अधिक सार्थक बनाना वहीं से शुरू होता है हमें काम पर, या कक्षा में, या कसरत के लिए या बच्चों को स्कूल जाने के लिए शटल करने से ठीक पहले जागने की आदत है हम अपने आपको स्नान करने, नाश्टा करने, पैक अप करने आदी के लिए परियाप्त समय देते हैं लेकिन बस परियाप्त समय होने का अर्थ है, परियाप्त समय नहीं होना तुम देर से दोड़ो आप नाश्टा छोड़ दें आप बिस्तर को कच्चा छोड़ दें आप अपने शौवर का आनंद लेने के लिए समय नहीं निकाल सकते हैं अपने दानतों को ठीक से ब्रश कर सकते हैं अपना नाश्ता खत्म कर सकते हैं या सब कुछ दूर रख सकते हैं ताकि आप एक साफ घर लोट सकें आप उद्देशे और देखभाल के साथ चीजे नहीं कर सकते हैं यदि आपको उनके माध्यम से गती करना है जब आप उच्च दबाव और उच्च तनाव के साथ सुबह की शुरुआत करते हैं तो आप बातचीत, मीटिंग, अपोइंटमेंट के माध्यम से अपने शरीर कोशेश दिन के लिए उस मोड में संचालित करने के लिए प्रोग्रामिंग कर रहे होते हैं जल्दी उठने से दिन अधिक उतपादक बनता है सफल व्यवसाई पहले से ही इस पर हैं एपपिल के CEO टिम कुक अपने दिन की शुरुआत 3, 45 बजे करते हैं रिचर्ड ब्रैंसन 5, 45 बजे उठते हैं मिशेल ओबामा 4, 30 बजे उठती हैं लेकिन यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि जहां बहुत से उच्च प्रभाव वाले लोग जल्दी उठते हैं वहीं शीर्ष अधिकारियों के बीच नींद को पुने प्राप्त करने के लिए एक आंदोलन भी होता है अमेजैन के CEO जेफ बेजोस ने हर रात 8 घंटे की नींद को प्रात्मिक्ता देते हुए कहा कि कम नींद आपको उत्पादन के लिए अधिक समय दे सकती है लेकिन गुनवत्ता को नुकसान होगा इसलिए यदि आप जल्दी उठने वाले हैं तो आपको एक घंटे में मुड़ना होगा जिससे आपको पूरी रात आराम मिल सके यदि आपके बच्चे हैं या रात की नौकरी है तो जीवन और अधिक जटिल हो जाता है इसलिए यदि ये या अन्य परिस्थितिया एक घंटे पहले जागने के विचार को अथाह बनाती हैं तो निराशान करें प्रबंधनिय वेतन वृद्धी के साथ शुरू करें इसे नीचे देखें और ध्यान दे कि मैंने आपके उठने के लिए कोई विशेश समय नहीं बताया है मैं सुबह चार बजे के लिए नहीं कह रहा हूँ घंटा जल्दी होना भी जरूरी नहीं है लक्षे आपको इरादे से आगे बढ़ने और चीजों को पूरी तरह से करने के लिए परियाप्त समय देना है वह आत्मा दिन भर चलेगी दिन की शुरूआत में एक समय कुशन बनाएं या आप शेश दिन इसे खोजने में व्यतीत करेंगे मैं गारंटी देता हूँ कि आपको दिन के बीच में वह अतिरिक्ट समय कभी नहीं मिलेगा इसे अपनी सुबह की नींद से चुराएं और रात को उस नींद को वापस खुद को दे दें देखें कि क्या बदलता है इसे आज माई जल्दी उठने में आसानी करें इस सप्ताह सिर्फ 15 मिनट पहले उठें आपको शायद अलार्म का उपयोग करना होगा लेकिन इसे कोमल बनाए जब आप पहली बार जागते हैं तो कम रोशनी का प्रयोग करें शान्त संगीत पर रखो कम से कम उन बोनस 15 मिनट के लिए अपना फोन नए उठाएं अपने दिमाग को इस समय आने वाले दिन के लिए टोन सेट करने दें इसके एक सप्ताह के बाद अपने जागने के समय को एक और 15 मिनट पीछे कर दें अब आपके पास आधा घंटा है जो की आपका है आप इसे कैसे खर्च करना चुनेंगे आप अधिक समय तक स्नान कर सकते हैं अपनी चाय की चुस्की लें टहल कर आओ ध्यान करो दर्वाजे से बाहर निकलने से पहले अपने आपको साफ करने में एक पल बिताएं रात में टीवी और फोन बंद कर दे और जब भी आपको पहली बार थकान महसूस हो तो बिस्तर पर सो जाएं मिला समय एक बार जब आप सुबह में जगह बना लेते हैं तो यह आपका अकेला होता है कोई और नियंतरित नहीं करता कि आप इसका उपयोग कैसे करते हैं यह देखते हुए कि हमारा कितना समय हमारे दायतव, नौकरी, परिवार, आदी द्वारा नियंतरित होता है यह खाली समय सबसे महान उपहारों में से एक है जो हम खुद को दे सकते हैं आप अपनी सामाने दिन चर्या के बारे में जा सकते हैं, लेकिन अधिक समय द्वारा बनाए गए स्थान और अवकाश को महसूस करें हो सकता है कि आपके पास रास्ते में कौफी को हतियाने के बजाए अपनी खुद की कौफी बनाने का समय हो आप नाश्ते पर बातचीत कर सकते हैं, अखबार पढ़ सकते हैं, या व्यायाम करने के लिए अपने नए समय का उप्योग कर सकते हैं यदि आपके पास ध्यान है, तो आप कृत गेता द्रिश ये अभ्यास के साथ दिन की शुरूआत कर सकते हैं हो सकता है, जैसा की स्वास्थे विशेशगे सिफारिश करने के शौकीन है, आप अपनी सुबह की सैर के लिए काम से आगे पार्ट करेंगे जब आप जगह बनाते हैं, तो आप महसूस करेंगे कि यह आपके लिए सबसे ज्यादा कमी है, अपने लिए समय इसे आज माई, एक नई सुबह की दिन चर्या, हर सुबह के लिए कुछ समय निकालें कृत गेता, हर दिन किसी न किसी जगह या किसी चीज के प्रती आभार व्यक्त करें इसमें इसे सोचना, इसे लिखना और इसे साज़ा करना शामिल है अध्याय नौ देखें अंतरद्रिष्टी अखबार या किताब पढ़कर या पॉड़कास्ट सुनकर अंतरद्रिष्टी प्राप्त करें ध्यान 15 मिनट अकेले बिताई, सांस ले, कलपना करें या ध्वनी के साथ भाग तीन के अंत में ध्वनी ध्यान के बारे में अधिक जानकारी व्यायाम हम भिक्षों ने यूग किया, लेकिन आप कुछ बुनियादी स्ट्रेच या कसरत कर सकते हैं कृत गेता अंतरद्रिष्टी ध्यान व्यायाम समय अपनी सुबह को समय देने का एक नया तरीका शाम की दिन चर्या आश्रम में मैंने सीखा कि सुबह शाम से परिभाशित होती है हमारे लिए प्रतेक सुबह को एक नई शुरुआत के रूप में मानना स्वाभाविक है लेकिन सच्चाई यह है कि हमारे दिन अपने आप में घूमते हैं आप अपना अलार्म सुबह सेट नहीं करते आप इसे राध पहले सेट करते हैं यह इस प्रकार है कि यदि आप इरादे से सुबह उठना चाहते हैं तो आपको उस गती को स्वस्त आराम दायक शाम की दिन चर्या स्थापित करके शुरू करने की आवशेक्ता है और इसलिए हमने सुबह को जो ध्यान दिया है, वह पूरे दिन का विस्तार और परिभाशित करना शुरू कर देता है आपके पास एक घंटा पहले जागने का कोई रास्ता नहीं है, लेकिन आप कितनी बार टीवी पर स्विच करते हैं, एक शो या किसी अन्वे पर व्यवस्थित होते हैं, और पिछली आधी रात तक देखते रहते हैं आप टीवी देखते हैं, क्योंकि आप अनेंडिंग कर रहे हैं, आप कुछ और करने के लिए बहुत थके हुए हैं, लेकिन पहले सोने का समय आपको बेहतर मूर में डाल सकता है मानव विकास हार्मोन, HGH, एक बड़ी बात है यह वृद्धी, कोशिका की मरम्मत और चयाप्चे में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, और इसके बिना हम जल्द ही मर भी सकते हैं जब हम सोते हैं, तो हमारे शरीर में 75 प्रतिशत HGH निकलता है, और शोध से पता चलता है, कि HGH के हमारे उच्चतम विसफोट आमत और पर तेन बजे के बीच आते हैं और आधी रात, इसलिए यदि आप उन घंटों के दोरान जाग रहे हैं, तो आप अपने आपको HGH के साथ धोखा दे रहे हैं यदि आपकी कोई नोकरी है, जो आधी रात से पहले चली जाती है, या छोटे बच्चे जो आपको जगाते हैं, तो बेर जीज़क मुझे अंदेखा करें, लेकिन अपने दिन की मांग से पहले जागना अच्छी नींद की कीमत पर नहीं होना चाहिए यदि आप उस दस से आधी रात को वास्तविक आराम करने में बिताते हैं, तो सुबह के उन घंटों को खोजना इतना कठिन नहीं होगा आश्रम में हम शाम को पढ़ने प्रने में बिताते थे और आठ से दस बजे के बीच सोने चले जाते थे हम अंधेरे में सोए थे, कमरे में कोई उपकरण नहीं था हम टी-शर्ट और शॉर्ट समे सोते थे, कभी हमारे कपडों में नहीं, जो जागने के दिन की उर्जा लेकर चलते थे सुबह दिन की टोन सेट करती है, लेकिन एक सुनियोजित शाम आपको सुबह के लिए तैयार करती है CNBC के मिक इट पर एक साक्षातकार में, इंस्टाग्राम शार्क टैंक स्टार केविन ओलेरी ने कहा जो वह अगली सुबह करना चाहते हैं, उसका संकित ले और सोने से पहले उन पहली चीजों का पता लगा ले जिनहें आप कल हासिल करना चाहते हैं यह जानकर कि आप सबसे पहले क्या कर रहे हैं, आपकी सुबह आसान हो जाएगी जब यह सिर्फ गर्म हो रहा हो तो आपको अपने दिमाग को धक्का या मजबूर नहीं करना पड़ेगा और बोनस, यदि आप जानते हैं कि आप उन्हें संभालने जा रहे हैं, तो वे कारे आपको रात में नहीं रखेंगे इसके बाद एक भिक्षू के वस्त्र का अपना संसकरन खोजें, एक वर्दी जिसे आप सुबह पहनेंगे मेरे पास अब कपडों का एक बड़ा चैन है, और मेरी पतनी की राहत के लिए उनमें से कोई भी नारंगी वस्त्र नहीं है लेकिन मैं अलग-अलग रंगों के कपडों के समान सेट का पक्ष लेता हूँ बाद सुबह से चुनोतियों को दूर करने की है जैसा कि वे प्रतीत हो सकते हैं, यदि आप अपनी सुबह यह तय करने में बिता रहे हैं कि क्या खाना है, क्या पहनना है, और कौन से कारियों को पहले निप्टाना है तो संचित विकल्प चीजों को अनावशेक रूप से जटिल बनाते हैं 40 साल के अनुभव के साथ, पूर्व अमेरिकी राष्ट्रिय टीम जिमनास्टिक कोच क्रिस्टोफर सोमर अपने एथलीटों को उनके द्वारा किये जाने वाले निरनेयों की संख्या को सीमित करने के लिए कहते हैं क्योंकि प्रतेक निरने उनके रास्ते से भटकने का एक अवसर है यदि आप अपनी सुबह तुच निरने लेने में बिताते हैं, तो आप उस उर्जा को बर्बाद कर देंगे पैटर्न में विवस्थित करें और रात पहले निरने लें और आप सुबह की शुरुआत करेंगे और पूरे दिन के इंद्रित निरने लेने में सक्षम होंगे अंत में विचार करें कि सोने से पहले आपके अंतिम विचार क्या है क्या यह स्क्रीन दुन्धली हो रही है बेहतर होगा कि मैं अपना फोन बंध कर दू या मैं अपनी माँ को पी बर्थडे विश करना भूल गया खराब उर्जा के साथ जागने के लिए खुद को प्रोग्राम न करें हर रात जब मैं सो रहा होता हूँ तो मैं अपने आप से कहता हूँ मैं तनाव मुक्त, उर्जावान और केंद्रित हूँ मैं शान्द, उत्साही और उत्पादक हूँ जब मैं इसे कागज पर रखता हूँ तो इसमें योग रोबोट वाइब होता है लेकिन यह मेरे लिए काम करता है मैं उर्जा और द्रिर विश्वास के साथ जागने के लिए अपने दिमाग की प्रोग्रामिंग कर रहा हूँ रात में आप जिस भावना के साथ सोते हैं वह सबसे अधिक संभावना है कि आप सुबह उठेंगे पत पर एक पत्थर इस सारी तैयारी का लक्षे पूरे दिन में इरादतन लाना है जिस क्षन आप अपना घर छोडेंगे आपकी नौकरी चाहे जो भी हो और अधिक गुमावदार होंगे आपको उर्जा की आवशेक्ता होगी और आप पूरी सुबह ध्यान के इंद्रित करेंगे भिक्षों के पास केवल सुबह की दिन चर्या और रात की दिन चर्या नहीं होती है हम दिन के हर पल समय और स्थान की दिन चर्या का उप्योग करते हैं बिहन जो अंचितिस्टर बेने डिक्टिनन जिसका मैंने पहले ही उलेक किया है कहती हैं शहरों और उपनगरों में रहने वाले लोग अपने जीने के तरीके के बारे में चुनाव कर सकते हैं हालांकि उनमें से अधिकांश इसे नहीं देखते हैं क्योंकि उन्हें चालू रहने की शर्थ है हर समय चलते हैं एक पल के लिए कलपना की जीए की अमेरिका कैसा दिखेगा कलपना की जीए की हमारे पास कितनी शान्ती होगी अगर आम लोगों के पास क्लोईस्टर जीवन के दैनिक कारेकरम के बराबर कुछ होता यह प्रार्थना, काम और मनोरंजन के लिए निर्धारित समय प्रदान करता है दिन चर्या हमें जड़ देती है मैं अपने दिन के अन्य 22 घंटे ध्यान में बिताता हूं जैसे की 22 घंटे मेरे ध्यान को प्रभावित करते है दोनों के बीच संबंध सहजीवी है इसे आजमाई, कल के लिए विजूालाईजेशन जिस तरह एक आविशकारक को किसी विचार को बनाने से पहले उसकी कलपना करनी होती है उसी तरह हम उस जीवन की कलपना कर सकते हैं जो हम चाहते हैं यह कलपना करके शुरू करें कि हम अपनी सुबह कैसे चाहते हैं अपने मन को शांत करने के लिए श्वासप्रश्वास करने के बाद मैं चाहता हूँ कि आप स्वयम को अपने सर्वश्रेश्ट स्व के रूप में देखें कल्पना की जिए कि आप सुबह उठकर स्वस्थ, आराम से और उर जावान है कल्पना की जिए कि सूरज की रोशनी खिडकियों से आ रही है आप उठते हैं और जैसे ही आपके पैर जमीन को चूते हैं आप एक और दिन के लिए कृत गेता की भावना महसूस करते हैं वास्तव में उस कृत गेता को महसूस करें और फिर अपने मन में कहें मैं आज के लिए आभारी हूँ मैं आज के लिए उतसाहित हूँ मैं आज के लिए खुश हूँ अपने आपको अपने दात ब्रश करते हुए अपना समय लेते हुए हर दात को ब्रश करने के लिए सावधान करते हुए देखें फिर जैसे ही आप शौवर में जाते हैं अपने आप को शांद, संतुलन, सहजता, स्थिर्ता महसूस करते हुए देखें जब आप शौवर से बाहर आते हैं क्योंकि आपने वही चुना है जो आप एक रात पहले पहनने वाले थे तो कपडे पहनने की कोई समस्या नहीं है अब अपने आपको अपने इरादे निर्धारित करते हुए देखें आज मेरा इरादा ध्यान के इंद्रित करने का है मेरा इरादा आज अनुशासित रहने का है मेरा इरादा आज सेवा करने का है पूरी सुबह को फिर से ये था संभव वास्तविक रूप से देखें आप कुछ व्यायाम, कुछ ध्यान जोड सकते हैं इस पर विश्वास करो इसे महसूस करें इसे अपने जीवन में स्वागत करें ताजा महसूस कर रहा है, उत्साहित महसूस कर रहा है अब अपने आपको उस दिन को अपने सर्वश्रेष्ट स्व के रूप में जारी रखने की कलपना करें खुद को दूसरों को प्रेरित करते हुए, दूसरों का मार्गदर्शन करते हुए, दूसरों के साथ साज़ा करते हुए, दूसरों की बात सुनते हुए, दूसरों से सीखते हुए, दूसरों के लिए खुला, उनकी प्रतिक्रिया और उनके विचारों को देखें अपने आपको इस गतिशील वातावरन में देखें, अपना सर्वश्रेष्ट दे और अपना सर्वश्रेष्ट प्राप्त करें दिन के अंत में अपने आपको घर आने की कलपना करें आप थके हुए हैं, लेकिन आप खुश हैं आप बैठना और आराम करना चाहते हैं, लेकिन आपके पास जो कुछ भी है, उसके लिए आप आभारी हैं, नौकरी, जीवन, परिवार, दोस्त, घर आपके पास इतने से ज्यादा लोग हैं, शाम को खुद को देखे, बजाए, अपने फोन पर होने या कोई शो देखने के लिए, आप उस समय को सार्थक रूप से विताने के लिए नए विचारों के साथ आते हैं, जब आप अपने आपको एक अच्छे समय पर बिस्तर पर जा आराम महसूस करते हुए उठूंगा, शुक्रिया, फिर अपने आपको पूरे शरीर में स्कैन करते हुए देखे और पूरे दिन आपकी मदद करने के लिए अपने शरीर के प्रतेक भाग को धन्यवाद दें, जब आप तयार हों, अपने समय में, अपनी गती से, धीरे धीर और धीरे से अपनी आखे खोलें, नोड, जीवन आपकी योजनाओं को खराब कर देता है, जैसा कि आप इसकी कलपना करते हैं, कल नहीं जाने वाला है, विजूलाइजेशन आपके जीवन को नहीं बदलता है, लेकिन यह आपके देखने के तरीके को बदल देता है, आपने जिस आदर्श की कलपना की थी उस पर लोटकर आप अपने जीवन का निर्मान कर सकते हैं जब भी आपको लगता है कि आपका जीवन संग्रेखन से बाहर है तो आप इसे विजुलाइजेशन के साथ साकार करते हैं आश्रम में हम दिन में कम से कम एक बार उसी रास्ते पर 30 मिनट की सैर करते थे हर दिन भिक्षु ने हमें कुछ अलग करने के लिए अपनी आखें खुली रखने के लिए कहा कुछ ऐसा जो हमने इस सैर पर पहले कभी नहीं देखा था जो हमने कल लिया था और एक दिन पहले और उससे एक दिन पहले हमारे परिचित सैर पर हर दिन कुछ नया देखना उस सैर पर अपना ध्यान के इंद्रित रखने के लिए प्रतेक दिन चर्या में ताजगी देखने के लिए जागरूख होने के लिए एक अनुसमा रख था किसी चीज को देखना उसके नोटिस करने के समान नहीं है UCLI के शोध करताओं ने मनोविज्यान विभाग में संकाय कर्मचारियों और छात्रों से पूछा कि क्या उन्हें निक्टतम अगनिशामक का स्थान पता है केवल 24 प्रतिशत ही याद कर सकते हैं कि निक्टतम कहां था हालां कि 92 प्रतिशत प्रतिभागियों के लिए एक अगनिशामक यंत्र सर्वेक्षन को भरने से कुछ ही फीट की दूरी पर था जो आम तोर पर उनका अपना कार्याले या एक कक्षा थी जहां वे अकसर जाते थे एक प्रोफेसर को इस बात का अहसास नहीं था कि 25 साल से जिस कार्याले में वह रहता था उससे कुछ ही इंच की दूरी पर एक अगनिशामक यंत्र था वास्तव में हमारे आसपास जो कुछ भी है उसे देखकर हमारा दिमाग ओटो पाइलट में शिफ्ट होने से बच जाता है आश्रम में हमें दैनिक सेर पर ऐसा करने के लिए प्रशिक्षित किया गया था मैं अब सेखडों दिनों से यह सेर कर रहा हूँ यह गर्म है लेकिन मेरे वस्त्र में अप्रिय नहीं है जंगल पत्तेदार और ठंडा है गंदगी का रास्ता पैरों के नीचे सुखदायक लगता है आज एक वरिष्ठ भिक्षु ने हमें एक नए पत्थर की तलाश करने के लिए कहा है जिस पर हमने पहले कभी ध्यान नहीं दिया मैं थोड़ा निराश हूँ पिछले एक हफ़ते से हमें हर दिन एक नए फूल की तलाश करने के लिए कहा गया है और कल मैंने आज के लिए एक अतिरिक्त फूल तयार किया एक छोटा नीला फूल जो उसकी एक बूंद को समेटे हुए था जो मुझे ऐसा लग रहा था जैसे कि यह था मेरी योजना में लेकिन नहीं हमारे नेता किसी तरह मुझ पर है और चीजों को बदल दिया है और इसलिए शिकार जारी है साधू समझते हैं कि दिन चर्या आपके मन को मुक्त कर देती है लेकिन उस स्वतंत्रता के लिए सबसे बड़ा खत्रा एक रस्ता है लोग अपनी खराब यादों के बारे में शिकायत करते हैं लेकिन मैंने यह कहते सुना है कि हमें प्रतिधारन की समस्या नहीं है हमें ध्यान की समस्या है नए की खोज करके आप अपने मस्तिष्ट को ध्यान देने के लिए याद दिला रहे हैं और यह पहचानने के लिए इसे फिर से जोड रहे हैं, कि हर चीज में कुछ न कुछ सीखना है। जीवन उतना निश्चित नहीं है, जितना हम मानते हैं। मैं दिन चर्या स्थापित करने और नवीनता की तलाश करने के लिए दोनों की वकालत कैसे कर सकता हूं। क्या ये विरोधा भासी नहीं हैं? लेकिन यह ठीक वही कर रहा है, जो खोज के लिए जगह बनाता है। दिवंगत कोबे ब्रायंट इस पर थे। बास्केट बॉल के दिगगज ने अपना रचनात्मक पक्ष दिखाना शुरू कर दिया था, किताबे और एक वेडियो श्रिंग खला विक्सित करना शुरू कर दिया था। जैसा कि ब्रायंट ने मुझे अपने पॉड़कास्ट अउन परपस पर बताया था, उनके काम के लिए एक रूटीन का होना महत्वपूर्ण है। बहुत बार रचनात्मक ता संग्रचना से आती है। जब आपके पास वे पैरामीटर और संग्रचना हो, तो उसके भीतर आप रचनात्मक हो सकते हैं। यदि आपके पास संग्रचना नहीं है, तो आप केवल लक्षहीन चीजें कर रहे हैं। नियम और दिन चर्या हमारे संग्यानात्मत बोज को कम करते हैं, इसलिए हमारे पास रचनात्मत्ता के लिए बैंदविड्थ है, संग्रचना सहजता को बढ़ाती है, और खोज दिन चर्या को फेर से मजबूत करती है यह द्रिष्टिकों छोटी छोटी बातों में प्रसन्नता की ओर ले जाता है हम जीवन की बड़ी घटनाओं का अनुमान लगाते हैं चुट्टियां, पदोननती, जन्मदिन पार्टियां हम अपनी उम्मीदों पर खरा उत्रने के लिए इन आयोजनों पर दबाव डालते हैं लेकिन अगर हम छोटी खुशियों की तलाश करते हैं तो हमें उनके कैलेंडर पर आने का इंतजार करने की जरूरत नहीं है इसके बजाए अगर हम उन्हें खोजने के लिए समय निकालें तो वे हर दिन हमारा इंतजार करते हैं और मैंने इसे पाया है यहाँ एक जिग्यासु नारंगीवाई पत्थर जो कल से कहीं से प्रतीत होता है मैं इसे अपनी हथेली में गुमाता हूँ पत्थर ढूढ़ना हमारी खोज प्रक्रिया का अंत नहीं है हम इसे गहराई से देखते हैं रंग आकार का वर्नन करते हैं इसे समझने और इसकी सराहना करने के लिए इसमें डूब जाते हैं फिर हम यह सुनिश्चित करने के लिए फिर से इसका वर्णन कर सकते हैं, कि हमने इसे पूरी तरह से अनुभव किया है। यह कोई व्यायाम नहीं है, यह वास्तविक है। एक गहरा अनुभव। मैं इसे रास्ते के किनारे पर लोटने से पहले मुस्कुराता हूँ, आधा छिपा हुआ, लेकिन वहां किसी और को खोजने के लिए। उसी पुराने रास्ते पर चलना और एक नया पत्थर खोजना अपने दिमाग को खोलना है। अपने पेह चबाए और अपना भोजन पिए। भिक्षु प्रशिक्षन केवल नय को खोजने के बारे में नहीं था। यह जागरूकता के साथ परिचित चीजों को करने के बारे में था। एक दोफर एक वरिष्थ भिक्षु ने हमसे कहा आज हम मौन भोजन करेंगे। अपने पेह चबाना और अपना खाना पीना याद रखें। इसका क्या मतलब है। मैंने पूछ लिया। भिक्षु ने कहा हम अपना भोजन ठीक से खाने के लिए समय नहीं निकालते हैं। कि बजाय प्रतेक घूंट ऐसे लें जैसे कि यह स्वाद के लिए एक निवाला हो। इसे आजमाए, वही पुराना, वही नया। अपनी दिन चर्या में कुछ नया खोजें जो आपके पास पहले से है। आप अपने आवागमन पर क्या जासूसी कर सकते हैं, जो आपने पहल कभी नहीं देखा है। किसी ऐसे व्यक्ति के साथ बातचीत शुरू करने का प्रयास करें जिसे आप नियमित रूप से देखते हैं, लेकिन कभी सगाई नहीं की है। हर दिन एक नए व्यक्ति के साथ ऐसा करें और देखें कि आपका जीवन कैसे बदलता है। यदि कोई जाना फिर से कैसे खोज सकते हैं। जब आप व्यायाम करते हैं, तो क्या आप उस मार्ग को देख सकते हैं, जिसे आप चलाते हैं, या जिम की ले को अलग तरह से महसूस करते हैं। क्या आप देखते हैं, कि वही महिला हर दिन अपने कुत्ते को तहलाती है। क्या आप सिरह लाग कर उसका अभिवादन कर सकते हैं। जब आप भोजन की खरीदारी करते हैं, तो क्या आप सही सेव चुनने के लिए समय निकाल सकते हैं, या सबसे असामान्य सेव? क्या आप खजांची के साथ व्यक्तिगत आदान प्रदान कर सकते हैं? अपने भौतिक स्थान में, आप चीजों को नए सिरे से कैसे देख सकते हैं? हमारे घरों और हमारे कारेक्षेतर के चारों और ऐसे लेख हैं, जिन्हें हमने इसलिए रखा हैं, क्योंकि वे हमें प्रसंद करते हैं, फोटो, नेक-नेक, कला वस्तुएं, अपने को गौर से देखू, क्या ये उस बात का प्रतिबिम्भ हैं, जो आपको खुशी देती हैं? क्या ऐसे अन्य पसंदीदा हैं, जो स्पोटलाइट में एक मोड के लायक हैं, और अपने परिचित परिवेश में कुछ नवीनता को इंजेक्ट करते हैं? फूलदान में फूल जोडे या परिचित वस्तों में नई चमक और उद्देशे खोजने के लिए अपने फरनीचर को पुनरवेवस्थित करें. इनकमिंग मेल के लिए बस एक नया स्थान चुनना इसे अवेवस्था से एक संगठित जीवन के हिस्से में बदल सकता है. हम चीजों को बदलकर घर की पहचान जगा सकते हैं. जब आपका सा आथी घर आए तो संगीत बजाए, यदि ऐसा कुछ आप आमतोर पर नहीं करते हैं. या इसके विपरीद, यदि आप घर आने पर आमतोर पर संगीत या पॉडकास्ट डालते हैं, तो इसके बजाए मौन का प्रयास करें. फल का एक अजीब सा टुकडा दुकान से घर ले आ लाइट बल्ब को नरम या स्पष्ट प्रकाश में बदलें, गद्दी को पलतें, बिस्तर के गलह, पक्ष पर सोएं. रोजमर्रा की सराहना करने में इतना बदलाव भी शामिल नहीं है, जितना रोजमर्रा की गतिविधियों में मूले रूढ़ना. अपनी पुस्तक at home in the world में भिक्षु थिच नहताहान लिखते हैं, मेरे दिमाग में यह विचार की वेंजन करना अपरी है, केवल तभी हो सकता है, जब आप उन्हें नहीं कर रहे हों. अगर मैं खुशी से बर्तन धोने में असमर्थ हूँ, अगर मैं उन्हें जल्दी से खत्म करना चाहता हूँ ताकि मैं जा सकूँ और मिठाई या एक कप चाय पी सकूँ, मैं अपनी मिठाई या अपनी चाय का आनंद लेने में भी उतना ही असमर्थ रहूंगा, जब मैं अ आप वित्र के बीच कोई सीमा नहीं है, इसे आजमाई मुंडाने को रूपांतरित करें, यहां तक कि व्यंजन करने के रूप में कोटीडियन के रूप में एक कारे भी बदल सकता है, यदि आप इसे करते हैं, अपने आप को सिंप के सामने रहने दें, एक ही कारे के लिए प्रतिबद्ध, संगीत बजाने के बजाए, अपनी सभी इंद्रियों को व्यंजनों पर केंद्रित करें, उनकी सत्हों को गंदी से साफ करते हुए देखें, डिश सोब को सूंगें, गर्म पानी की भाप को महसूस करें, देखें कि सिंप को भरे से खाली होते देखना कितन संतोष जनक है, एक जेन कोण है, जो कहता है, ग्यान से पहले लकडी काट लो, पानी ले जाओ, ग्यान प्राप्ती के बाद लकडी काटो, जल ले जाओ, हम चाहे कितना भी बढ़ जाए, हम कभी भी दैनिक कारियों और दिन चर्या से मुक्त नहीं होते हैं, लेकिन हमने एक सामाने, परिचित पल लेने और इसकी सराहना करने के नए तरीके खोजने के बारे में बात की है, उस उपस्थिती को दूसरे स्तर पर ले जाने के लिए, हम इन पलों को एक साथ जोडने की कोशिश करते हैं, ताकि हम कुछ खास वोक या डिश्वाशिंग पलड को विशेश बनाने के लिए नहीं चुन रहे हैं, हम हर पल, हर पल के बारे में अपनी जागरूकता बढ़ा रहे हैं, हम सभी पल में होने के विचार से परिचित हैं, यह देखना कठिन नहीं है, कि यदि आप एक दोड़ दोड़ रहे हैं, То आप वापस नहीं जा पा कि आप माइल टू में कितनी तेजी से दोड़े। आपके सफल होने का एक मात्र अवसर उस क्षण में है। क्या तुम एक कारे बैठक में हैं या दोस्तों के साथ रात का खाना खा रहे हैं। आपकी बातचीत आपके द्वारा चुने गए शब्द आपके पास कभी भी उस तर हैं, वहीं हो सकते हैं। पाचवीर शताबदी के महान संस्कृत लेखक कालिदास ने लिखा है, कल एक सपना है, कल केवल एक द्रिष्टी है। लेकिन आज अच्छी तरह जिया हुआ हर कल को खुशी का सपना और हर आने वाले कल को आशा का एक सपना बना देता है। हम सभी इस बात से सहमत हो सकते हैं, कि वर्तमान में रहना समझ में आता है, लेकिन सच्चाई यह है, कि हम केवल चुनिंदा उपस्थिती रखने के इच्छुक हैं। हम निश्चित समय पर उपस्थित होने के लिए तैयार हैं, किसी पसंदीदा शोया योग कक्षा के दोरान, या यहां तक कि उस संसारिक कारे के दोरान जिसे हमने उपर उठाने के लिए चुना है, लेकिन हम तब भी विचलित होना चाहते हैं, जब हम विचलित होना चुनत हम समुद्रतट की छुट्टी पर जाने का सपना देखने के लिए काम पर समय बिताते हैं, लेकिन फिर समुद्रतट पर लंबे समय से प्रतीक्षित पे हाथ में है, हम यह जानकर नाराज हैं, कि हम काम के बारे में सोचना बंद नहीं कर सकते भिक्षु सीखते हैं, कि ये दो परिद्रिशे जुड़े हुए हैं, काम पर एक वांचित व्याकुलता चुट्टी पर अवांचित व्याकुलता में बदल जाती है, दो भर के भोजन में व्याकुलता दो भर में खून बह रहा है हम अपने दिमाग को उस जगह के लिए प्रशिक्षित कर रहे हैं, जहां हम शारीरिक रूप से नहीं है यदि आप अपने आपको दिवास्वपन की अनुमती देते हैं, तो आप हमेशा विचलित रहेंगे उपस्थित होना ही वास्तव में सम्रिद्ध और पूर्ण जीवन जीने का एक मात्र तरीका है स्थान में उर जाहे एक सामानने दिन के दोरान उपस्थित रहने के मूले को देखना आसान है और यदि आप नियमित रूप से प्रदान किये जाने वाले लाभों को समझते हैं और उनकी सराहना करते हैं, तो वास्तव में उपस्थित होना आसान है दिन्चर्या केवल कारियों के बारे में नहीं है, वे उन स्थानों के बारे में भी हैं, जहां वे क्रियाएं होती हैं एक कारण है कि लोग पुस्तकालियों में बेहतर अधेयन करते हैं और कारियालियों में बेहतर काम करते हैं नियू योर्क शहर अपनी उधम और हलचल प्रदान करता है जबकि एलय आपको शांत महसूस कराता है प्रतेक वातावरण सबसे बड़े शहर से लेकर एक कमरे के सबसे छोटे कोने तक की अपनी विशेश उर्जा होती है प्रतेक स्थान एक अलग एहसास देता है और आपका धर्म विशिष्ट वातावरण में पनपता है या लड़ खडाता है हम लगातार गतिविधियों और वातावरण की एक श्रिंखला का अनुभव कर रहे हैं लेकिन हम यह सोचने के लिए रुखते नहीं हैं कि हमें कौन सा सबसे ज़्यादा आकरशित करता है क्या आप विश्ट वातावरण में या एकांत में फलते फूलते हैं क्या आपको आरामदायक नुपकड या जगह की सुरक्षा पसंद है पुस्तकाले क्या आप उत्तेजक कलाकरिती और संगीत से गिरे रहना पसंद करते हैं या क्या सरलता आपको ध्यान के इंद्रित करने में मदद करती है क्या आप दूसरों के विचारों को उचालना या नौकरी पूरा करने के बाद प्रतिक्रिया प्राप्त करना पसंद करते हैं क्या आप परिचित या द्रिशियों में बदलाव पसंद करते हैं या आत्म जाग्रूकता आपके धर्म की सेवा करती है इसका मतलब यह है कि जब आप नौकरी के लिए इंटरव्यू में कदम रखते हैं तो आपको इस बात की बेहतर समझ होती है कि आप इस नौकरी में कैसा प्रदर्शन करेंगे और क्या यह एक अच्छा मैठ है इसका मतलब है कि जब आप किसी तिथी की योजना बनाते हैं तो आप एक ऐसी जगह चुन सकते हैं जहां आप सबसे अधिक आराम दायक हों जब आप अपने कोशल सेट के भीतर अलग-अलग करियर की कलपना करते हैं तो आप जानते हैं कि आपकी समवेद नशीलता के लिए कौन सा सबसे उप्यूक्त है इसे आजमाई पर्यावरन जैगरूकता हर उस माहौल के लिए जहां आप इस सब्ताह समय बिताते हैं अपने आप से निम्नलिखित प्रशन पूछें हो सके तो अनुभव के ठीक बाद उनसे पूछें फिर सब्ताह के अंत में अंतरिक्ष की प्रमुख विशेश्टाएं क्या थी? चुप या जोर से? चोटे या बड़े? जीवन्त या सादा? एक सक्री स्थान के केंद्र में या हटाया गया? अन्य लोगों के करीब या अलग थलग? मुझे इस स्थान में कैसा लगा? उतपादक? आराम से? विचलिद? क्या मैं जिस गतिविधी को कर रहा था वह उस स्थान के साथ अच्छी तरह से फिट थी जहां मैं इसे कर रहा था? मैं जो करने के लिए तयार था, क्या उसके लिए मैं सबसे अच्छी मान सिकता में था? यदि नहीं, तो क्या कोई और जगह है, जहां मैं अपने काम को पूरा करने में अधिक सहज महसूस करता हूँ योजना बनाई जितना अधिक आपके व्यक्तिगत स्थान एकल, स्पष्ट उद्देशियों के लिए समर्पित होंगे, उतना ही बेहतर वे आपकी सेवा करेंगे, न केवल आपके धर्म की पूर्ती में बल्कि आपके मनोद्शा और उत्पाद कता में जिस तरह हम भिक्षों के सोने के कमरे को सोने के अलावा और कुछ नहीं के लिए बनाया गया था, उसी तरह आश्रम का हर स्थान एक ही गतिविधी के लिए समर्पित था हम जहां सोते थे वहां न तो पढ़ते थे और नहीं ध्यान करते थे, हमने रिफेक्टरी में काम नहीं किया एक आश्रम के बाहर की दुनिया में नेटफलिक्स देखना और या अपने शैनकक्ष में खाना उस जगह की उर्जा को भ्रमित करना है अगर आप उन उर्जाओं को अपने शैनकक्ष में लाते हैं, तो वहां सोना मुश्किल हो जाता है यहां तक कि सबसे छोटे अपार्टमेंट में भी आप अलग-अलग गतिविधियों के लिए रिक्ट स्थान समर्पित कर सकते हैं हर घर में खाने की जगह होनी चाहिए एक पवित्र स्थान जो आपको शान्त महसूस करने में मदद करता है और एक ऐसा स्थान जो आपके क्रोधित होने पर सुकून का अनुभव करता है रिक्त स्थान बनाए जो आपको वह उर्जा प्रदान करें जो आपके इरादे से मिल खाती हो एक शैनकक्ष में कुछ विकर्षन, शान्त रंग, नरम प्रकाश व्यवस्था होनी चाहिए आदर्श रूप से इसमें आपका कार्यक्षेत्र नहीं होना चाहिए इस बीच एक कार्यक्षेत्र अच्छी तरह से जलाया जाना चाहिए अवेवस्थित और कार्यात्मक कला के साथ जो आपको प्रेरित करता है जब आप पहचानते हैं कि आप कहा फलते फूलते हैं तो उन अवसरों का विस्तार करने पर ध्यान के इंद्रित करें यदि आप अपने खाली समय में नाइट कलब की उर्जा से आकरशित होते हैं तो क्या आप ऐसे करियर में बेहतर करेंगे जो समान रूप से जीवन्त हो यदि आप एक रौक संगीत कार हैं लेकिन आप शान्त रहते हैं तो हो सकता है कि आपको प्रदर्शन करने के बजाए संगीत की रचना करनी चाहिए यदि आपके पास घर से काम करने वाला सही काम है लेकिन आप एक कार्याले की गतिविधी को पसंद करते हैं तो अपने काम को एक कैफे या साजह कारेक शेत्र में स्थानान तरित करने के लिए देखें बिंदु इस बारे में जागरूख होना है कि आप कहां कामयाब होते हैं आप कहां सर्वश्रेश्ट हैं और यह पता लगाने के लिए कि उस स्थान पर अधिकतर समय कैसे व्यतीत करें। बेशक, हम सभी ऐसी गतिविधियों को करने के लिए बाध्य हैं, जो हमें ऐसे वातावरण में पसंद नहीं हैं, जो आदर्श नहीं हैं, विशेश रूप से काम, और हम सभी ने उन नकारात्मक उरजाओं का अनुभव किया हैं, जो इन गतिविधियों से उत्पन्न होती हैं उननत जागरूकता के साथ, हम समझते हैं, कि किस चीज ने हमें अधीर, तनावगरस्त, या थका हुआ बना दिया है, और हमारे धर्म में रहने के लिए दिशानिर देश विक्सित करते हैं, सही वातावरण में, सही उर्जा के साथ, कैसा दिखेगा यह दीर्ग कालिक लक्षे होना चाहिए साउंड डिजाइन योर लाइफ आपका स्थान और आपकी इंद्रिया एक दूसरे से बात करती हैं यह सबसे स्पष्ठ है, जब हम उन ध्वनियों के बारे में सोचते हैं, जिनका हम हर दिन सामना करते हैं भिक्षु जीवन में हम जो ध्वनि सुनते हैं, उसका सीधा संबंध हम जो कर रहे हैं, उससे संबंधित है हम पक्षियों और हवाओं के लिए जागते हैं जब हम ध्यान में जाते हैं, तो हम नाम जब सुनते हैं कोई दर्दनाक शोर नहीं है लेकिन आदुनिक दुनिया जोर से हो रही है प्लेन होवेल ओवरहेड, कुत्ते भौंकते हैं, कराहते हैं हम पूरे दिन बेकाबू शोर के अधीन हैं हमें लगता है कि हम दैनिक जीवन के शोर गुल को नजर अंदाज कर रहे हैं लेकिन यह सब हमारे संग्यानात्मक भार को बढ़ाता है जब हम होशपूरवक इसे नहीं सुनते हैं, तब भी मस्तिश्क द्वनी की प्रक्रिया करता है घर पर हम मेंसे कई लोग चुपी साध लेते हैं, इसलिए हम मौन और शोर के चरम पर रहते हैं अपने जीवन में शोर को कम करने के बजाए, ध्वनी इसे डिजाइन करें दुनिया में सबसे अच्छा अलार्म टोन चुन कर शुरू करें दिन की शुरुआत्थ एक ऐसे गाने से करें जो आपको खुश करें